Hey guys, बहुत आसीफ खालीद और आप देख रहे हैं Believe For You, ये है DaVinci Resolve का Complete Video Editing Course DaVinci Resolve एक बहुत ही powerful advanced video editing software है और best part ये है कि ये software बिलकुल free है किसी भी तरह का watermark जो है इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा और आप इसी official website से जो है वो download कर सकते हैं Actually DaVinci Resolve के दो version आते हैं एक DaVinci Resolve Simple 17 जैसे अभी version चलना है तो DaVinci Resolve 17 और एक जो है studio version आता है जो की paid होता है तो अगर आपका बहुत जादा advanced work है तो आप DaVinci Resolve studio जो है वो use कर सकते हैं वैसे ये जो software है DaVinci Resolve ये black magic design का जो है वो software है black magic design के और भी बहुत सारे products आते हैं जैसे कि advanced cameras आते हैं और audio, video, color, gradings के जो है काफी सारे panels आते हैं basics से लेकर के सभी advanced tool को जो है वो हम लोग explore करेंगे और इस course को मैंने काफी अच्छी से design किया है topic wise आपको chapters मिल जाएंगे तो आप directly जो है किसी भी दूसरे topic के ओपर किसी भी दूसरी chapter के ओपर जो है वो jump करना चाहते हैं तो आप easily jump कर पाएंगे मैं आपको suggest करूँगा कि आप please इस वीडियो को download ना करें क्योंकि indirectly आप मेरी मेहनत के ओपर जो है वो जोरदार तमाचा लगाते हैं अगर आप इस वीडियो को download करते हैं तो मैंने आप इस chapter wise जो है इस course को design किया है तो आप एक chapter आज देखिए एक कल देखिए इस तरीके से आपको जितने दिन में complete करना है उतने दिन में complete कीजिए लेकिन please आप इसे download मत कीजिए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अपनी website believe4u.com के बारे में बताना चाहूंगा जहांपे आपको premium courses काफी affordable price में बिल जाएंगी वो भी exercise file के साथ lifetime access, whatsapp support और साथी certificate भी जो है वो आपको भी लेका एक्स्ट्रा 25% discount के लिए आप हमारा coupon code sub25 जो है वो यूज कर सकते हैं जो क ये especially YouTube subscribers के लिए है तो इससे आपको जो है extra 25% discount मैं जाएगा खैर चलिए बढ़ते हैं हम लोग course की तरफ अगर आप इस चैनल के उपर नए हैं तो इस चैनल को subscribe कर लीजे और इस वीडियो के उपर मैं aim करता हूँ 1000 like I hope कि आप इसे complete करेंगे Guys सबसे पहले ज़रूरी ये है कि आपके system बे software install हो और ये जो software है DaVinci Resolve ये बिल्कुल free software है तो आपको कहीं दूसरी जगा जाने की ज़रूद नहीं है जब मैं वीडियो record कर रहा हूँ तब DaVinci Resolve 17 का बीटा वर्जन आ चुका है तो हम लोग आगे उसी के उपर practice करेंगे आप यहाँ पर website का नाम जरूर देख लें blackmagicdesign.com आपको यहीं से download करना है जब ये software बिल्कुल free official website के उपर available है तो हमें कहीं दूसरी जगा जाने की जर interface थोड़ा सा change हो लेकिन आपको download नाम का option मिल जाएगा तो simply उसके उपर आप जो है वो click केजिए अब यहाँ पे download के लिए हमारे पास 4 option है लेकिन अगर आप बाद में आते हैं future में आते हैं तो आपके पास यहाँ पे सिर्फ और सिफ दो option होंगे तो यहाँ पे यह और यह stable version है तो अभी latest हमारा 17 चल रहा है लेकिन 17 का भी beta version चल रहा है final release जो है इसका अभी नहीं आया है लेकिन फिर भी हम लोग 17 के उपर ही work करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल दो option देखने को मिलेंगे DaVinci Resolve future में 17 और DaVinci Resolve studio 17 तो यह जो studio है यह actually advanced version है मतलब advanced नहीं एक तरीके से paid version है इसमें आपको और भी ज्यादा functions and features वगरा मिलते हैं लेकिन यह जो यहाँ पे होगा आपके पास DaVinci Resolve 17 मतलब अभी 16 है या फिर यह 17 तो यह जो है यह बिल्कुल free version है तो आपको जो है इस side वाला मतलब basically left side वाला जो है वो download करना है अब यह जो software है यह तीनों platform के लिए available है macOS के लिए Windows के लिए Linux के लिए तो आप अपने platform के according जो है इसे download कर सकते हैं सभी में सारी options सारी जीज़े जो है वो बिल्कुल same होंगी तो अगर आप Windows यूज़ कर रहे हैं या macOS यूज़ कर रहे हैं आप इस course को easily जो है वो follow कर सकते हैं किसी भी device से तो मैं फिलाल यहाँ आपी जो है macOS के लिए download करूगा simply इसके ओपर आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको क्या करना होगा अपनी सारी information जो है वो यहाँ पर फिल करनी होंगी name जो भी information है वो सारी information यहाँ पर बस फिल कर देनी इसको फिल करने की जरूरत नहीं है और register and download के ओपर click करना है आ आपको download करना है तो मैंने इस process को already जो है वो complete कर लिया है और आपको क्या करना है उससे install करना है starting में कुछ options आएंगे उससे आपको simply जो है वो skip कर दे रहा है उसमें जादा पढ़ना नहीं है वैसे आप कुछ भी कर दे कोई फरक नहीं पढ़ता है हमारा जो आगी का सारा process हो इंस्टॉल होने के बाद यह होगा आपके पास DaVinci Resolve 17 और आगे फिर हम लोग देखेंगे कि अब किस तरीके से software का हमें use करना है तो यह है इसका startup page यहाँ पे आपके सारे projects होंगे जो भी projects वगयरा आप इसके उपर create करेंगे और उससे save करेंगे तो अब next video में हम लोग guys video editing स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर आपको जो है project create करना है और जब आप software open करेंगे तो सबसे पहले यह आपको project manager जो है वो देखने को मिलेगा यहाँ पर आपके सारे projects होंगे जो भी आप future में create करेंगे वो सारे जो है यहाँ पर आपको show करेंगे आप उसके उपर simple double click कर जो है उस project को open कर पाएंगे यहाँ पर आपके पास new project create करने का option है अगर आप folder वगरा में organize करना चाहते है अपने project को तो उसे जो है वो आप organize कर सकते है या फिर अगर आपके पास already कोई project है DaVinci Resolve का तो उसे जो है वो यहाँ पर आप open कर सकते हैं यहाँ पर आपके पास एक and hide database का database use normally team work के लिए क्या जाता है अगर आप एक ही project के ऊपर multiple log multiple system से जो है वो वो थो देटाबेस के यूज करते हैं आप local disc में जो है वो database create कर सकते हैं या फिर आप जो है network के ऊपर जो है वो database create कर सकते हैं और इस तरहीव से multiple लोग सेंप प्रोजेट सेयम फुटेज को जो है वह एक्सेस कर पाएंगे और उसकी ओपर वह वोक कर पाएंगे, तो यहाँ पर हमारे पास दो option है database type disk और SQL तो आप जैसा भी चाहें उस database से connect हो सकते हैं या फिर आप खुछ जो है create कर सकते हैं फिलहाल के लिए इसके बारे में हम लोग बात नहीं करेंगे future में हो सकते हैं तो मैं इसके बारे में आपको update दूँगा लेकिन अभी के लिए यह हमारे लिए जो है वो ज्यादा important नहीं है इसलिए मैं इस बार को skip करूंगा अब यह default project है आपको सबसे पहले हैं आप किया करना है new project के ओपर click करना है और यहाँ पर बस आपको जो है project का नाम डालना है और आपको कोई भी दूसरी और settings जो है वो नहीं डालनी यह सारी चीज़े हम लोग किस वक करेंगे export करते वक कि हमें अब किस settings में जो है वो export करना है जबकि दूसरे software में सबसे पहले ही हमें जो है वो यहाँ पर चीज़े जो है वो select करती होती है तो simply यहाँ पर मैं नाम डाल दिता हूँ YouTube YouTube यूटूब कोर्स और क्रियेट के उपर क्लिक करते है और यह software हमारा open हो गया यह software देखने में काफी ज्यादा complicated लगता है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है बहुत ही simple software है और actual में यह जो है Premiere Pro and FCPX Final Cut Pro जो है उसका combination है उसके सारे features को मिला करके यह software बनाया गया अगर आपने FCPX यूज किया है या फिर आपने प्रीमेर प्रो यूज किया है तो बहुत सारी जगों पर आपको feel आएगा कि ओके यह जीज हमारा प्रीमेर प्रो में था यह जीज हमारा FCPX में था खेर यह दावइंसी डिजॉट्व है तो इसकी की बात करते हैं तो अब यहां पर बिल्कुल blank option है हमारे पास यहां पर फाइल में आप जा सकते हैं और यहां से फिर से एक new project जो है वो आप create कर सकते हैं या फिर आप जो है यहां से project manager में जा सकते हैं और आप चाहें तो इस project की settings कर सकते हैं जैसे कि आप HD में वीडियो बनाना चाहते हैं 4K में वीडियो बनाना चाहते हैं फ्रीब्रीट वगरा क्या होगा वो सारी चीज़े तो simply देख लेजिए सबसे पहले देख लेए यहां पर project manager फिर से हम लोग back वहीं पर आगए home screen के उपर है ना start up screen के उपर यहां पर आगया YouTube course और मैं फिलाली से close कर देता हूं उसके बाद यहां पर हमारे पास option है project settings तो इसके उपर click करते हैं और यह हमारे पास आ गया इस project से related settings तो देख लेज़े यह to course और सबसे पहले यहां पर हमारे पास master settings है काफी सारी settings actually लेकिन इसमें कुछ है important है तो यह हमारे पास master settings timeline resolution आप जो है यहां से select कर सकते हैं अपने recording अपने project recording तो यह दिख लिए यहां पर 4K 2K सारी जो है simple जो width and height का ratio होगा वो equal होगा तो 1080 आप ले सकते हैं तो यहां से आप जो है कोई भी preset जो है वो आप choose कर सकते हैं next यहां पर आपको square pixel जो है वो select करके रखना है और यह है frame rate आप कितने frame की जो है higher frame rate के उपर जा सकते हैं वैसे default setting जो है वो यहां पर सही है अगर आप 4K भी यहां पर ले लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास option है video monitoring का तो यहां पर आप basically जो monitor करेंगे उसका जो यह है वो आप क्या रखना चाहते हैं तो वो settings है और भी काफी सारी settings यहा बहुत ही simple सी चीज़ है अब आगे इस software को हम लोग जो है वो explore करेंगे कि कहां पर कौन सी चीज़े हैं और फिर किस तरीके से हम लोग जो है editing start करेंगे गाइस किसी भी software को अगर आपको सीखना है तो सबसे पहला step आपका होगा उसके interface को जाना तो इस section में हम लोग जो है इनिशली देखने में काफी जादा जो है वो complicated लगते हैं और कुछ लोग तो यहीं सीडर के भाग जाते हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है बहुत ही simple सी चीज़ है अगर आप समझ जाते हैं तो यहां पर ही सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं यहां पर macOS यूज कर सही यह आपको नहीं देख रहे होंगे क्योंकि यह macOS का जो है वो option है बाकी जो software है वो बिल्कुल सेम होगा हां एक और चीज के उपर फर्क पड़ सकता है और वो है screen size के उपर अगर आपका screen size HD है तो आपको कम panels देखने को मिलेंगे अगर आपका screen size बहुत बढ़ा है मैं ब तो मीडिया में आगर के इंपोर्ट कर सकते हैं मतलब first time simply हमने एक folder बना हुआ है उससे directly यहाँ पर इंपोर्ट करना है तो हम लोग मीडिया में आएंगे उससे इंपोर्ट करेंगे मतलब हम आगे यहाँ पर जैसे add है, cut है उसमें भी आगर के हम लोग कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर especially import करने के लिए एक page जो है वो दिया गया है और उसमें उसी से related जो है important panels वगरा है तो यह है सबसे पहला page हमारे पास media और यहाँ पर आप लेकिए तो हमारे पास यह computer की files आ गए तो अभी यहां से हम लोग जो है वो directly import कर सकते हैं simply हमें क्या करना है drag and drop करना है तो जैसे यह file है for example इसको मैंने यहाँ पर कर दिया और यहाँ पर actually मेरे पास एक message आ रहा है वो यह आ रहा है कि मैंने जो अपनी project का size जो लिया था उसका size और इसका size basically match नहीं कर रहा है size हो या फिर frame rate हो हो सकता है मैंने 24 लिया हो लेकिन इसका size है I think वो 25 है तो यहाँ में कह रहा है कि आप change करना चाहते है या पिर आप नहीं अपने project के size की हिसाब से ही चलना चाहते है मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सही I think आपके लिए confusing हो रहा होगा तो actually हम लोगों नहीं प्रोजेक्ट के section में जो इससे पहले बारा section था उसमें हम लोगों नहीं देखा था project settings तो यहाँ पे हमारे पास क्या है 19201080 है और 24 frame है 24 frame per second यह हमारे project का basically size है लेकिन यहाँ पे यह जो वीडियो है जिसे for example यह जो वीडियो है इसका अगर आप देखें तो हमारा यह जो इसका जो इसका जो इसका width and height है वो तो सही है लेकिन यहाँ पे जो frame rate है वो 25 है इसलिए यह message यहाँ पे आ रहा था प्रोजेक्ट का जो frame rate है या width and height है वो change करना चाहते है तो change के ऊपर क्लिक हीजे अगर आप नहीं change करना चाहते है तो don't change के ऊपर क्लिक हीजे तो यहाँ पे मैं आपको recommend करूँगा actually इसके बारे में आगे भी हम लोग बात करेंगे यहाँ पर मैं आपको recommend करूँगा कि अगर आपके पास कोई ऐसे video file है जिसके file size को आप as a project का size यूज़ करना चाहते हैं तो आप change के उपर click कर देजिए और उसी video के according आपकी project file का जो भी settings है वो हो जाएंगे अगर आपने कुछ specific किया हुआ है कि नहीं मुझे hd और 24 frame ही चाहिए तो फिर आप don change के उपर click कर देजिए तो अब यह file हमारे पास यहाँ पर आ गई है यह क्या है यह हमारे computer की file है और यहाँ से drag करके हमने क्या क्या इसे डाल दिया कहां पर अपने software के अंदर अब इन तीनो files के उपर हम लोग editing कर सकते हैं इसके उपर नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह हमारे software में नहीं है हमारे computer में और यह files आ गई आप simply जो है वो drag and drop वगएरा भी कर सकते हैं खर तो यह सबसे पहला हमारे पास पेज है वो है media page next यहाँ पर हमारे पास आता है cut page तो यह है cut page इसका नॉमली जो है वो बहुत कम use करते हैं Actually, यहां से आप क्या कर सकते हैं? Basic cutting वगरा कर सकते हैं, जैसे आपके पास लंबी-लंबी footage है, बड़ी-बड़ी footage है, तो उसमें से आपको कुछ-कुछ portion जो है, वो निकाल करके करना हो, तो simply इसके उपर मैंने double-click किया और यह यहां पर आ गया, हम यहां से preview भी कर सकते हैं, और यह कुछ option है हमारे पास, short करने के, तो यहां से, अभी यहां पर क्या है, basically इसमें से कुछ part हमें cut करके करना हो, तो हम यह कर सकते हैं, normally इस panel का बहुत कम map practically यूज़ करता हूं और लोग भी बहुत कम use करते हैं, तो basic cutting यहां से आप कर सकते हैं, जैसे इतना चोटा सा part चाहिए आपको, है ना तो यह हमने selection बना लिया, और यह मैंने यहां पर डाल दिया, तो अभी यहां पर क्या है, यह हमारा timeline है, यह यहां पर actually दो timeline है हमारे पास, confused होने की जरुवत नहीं, आपको दिरी दिरी आगे समझ में आ जाएगा, तो यह हमारा timeline है, जिसमें हमारी सारी footage जो है वो show करेंगी, जिससे मैं यहां पर कुछ और भी डाल देता हूं कि, मैंने यहां पर डाल दिया, मैंने फिर इसको मैंने यहां पर डाल दिया, अब क्या है नीचे वाला जो timeline है, इसमें क्या है, चीजें पूरी नहीं show कर रही है, लेकिन यहां पर यह जो timeline है, इसमें तीनो footage जो है वो एक सार शो कर रहे है, अगर हम कुछ और भी add करते हैं, तो वो सारी चीजें यहां पर show कर रहे हैं, इस एक के अंदर ही आपको पूरी दर से अंदाजा मिल जाएगा कि कहां पर कौन से चीजे हैं, तो यहां से भी आप स्क्रॉल कर सकते हैं, तो यह cut page है जिसका काफी कम use होता है, तो फिलहाल इस course में यह जो YouTube का course है, इसमें हम इस चीजे को पूरी दर से skip करके ही चलेंगे, क्योंकि इसका बहुत जादा use नहीं होता है, तो यह है cut page, अब यहां पर आ जाता है हमारे पास तीसरा edit option, जो की सबसे important page है, और सबसे important चीज है, और अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे, अगर आपने Premiere Pro use किया है, तो बिल्कुल सारी लगभग same options हैं, उसी तरीके से यहां पर हमारे पास जो है, यह एक panel है, यह preview panel है, और यह हमारे पास timeline है, timeline का style, और जो भी tools होगर है, वो सारी लगभग similar tools है, तो अगर आपने Premiere Pro use किया है, तो आपके लिए बहुत easy होगा, और अगर आप यह software use कर लेके हैं, तो आप easily Premiere Pro भी use कर पाएंगे, तो इसमें यहां पर हमारे पास जो है, जो भी media file हमने इंपोर्ट किया था वो है, यहां से हम लोग basically trim, cutting वगरा कर सकते हैं, और उसको timeline मिला सकते हैं, जो भी editing होगी, यह हमारा सबसे important page है, ज्यादा तरवक हम लोग यहीं पर बिताएंगे, और जो भी हमारा final output होगा, वो इस preview window के अंदर वो हमारा दिखेगा, यहां पे कुछ और भी option है, आप actually bin वगरा create कर सकते हैं, folders वगरा वो create कर सकते हैं, उसमें अपनी media file को जो है, वो organize आप कर सकते हैं, अलग-अलग folders वगरा तो यह बिन आ गया, आप चाहें तो इस option को यहां से hide भी कर सकते हैं, normally मैं hide करके ही रखता हूं, अगर मैं use करता हूं तो यह हो गया हमारा edit, जिसमें हम लोग सबसे ज़्यादा अपना वक्त बिताएंगे, next यहां पर हमारे पास है fusion, और यह actually special एक तरीके से जो है, वो interface है यह area है, DaVinci Resolve का यह चीज़ आपको दूसरे software में देखने को नहीं मिलेगा, तो यहां पर basically आप motion graphics वगरा कर सकते हैं, यह actually काफी advanced चीज़ है, इसके बारे भी आगे हम लोग बात करेंगे, क्योंकि यह काफी complicated चीज़ है, लगि यह fusion तो यहां पर हम लोग basically जो भी VFX टाइप वाली चीज़ होती है, motion graphics वाली चीज़ होती है, वो सारी चीज़े जो हम लोग यहां पर करते हैं, next यहां पर हमारे पास है page color, जिसमें हम लोग basically color grading जो है वो करते हैं, मैं यहां पर एक और चीज़ फिर से आपको remind करा दूँ कि अगर आपका screen size बड़ा है, छोटा है तो normally ऐसा ही interface दिख रहा होगा, लेकिन अगर आपका screen size बड़ा है, तो यहां पर और भी options दिख रहे होंगे, तो basically आपको दिख रहा होगा यहां पर जैससे यह दिख रहा होगा, next अगर आपका screen size बड़ा है, default यह आपको दिख रहा होगा, कुछ इस तरीके से और यह, यहां पर आपको scope दिख रहा हो, ऐसा कुछ, तो इन सारी चीज़ों के बारे में आगे हम लोग बात करेंगे, अगर आपका screen size बड़ा है, तो यहां पर आपको यह दिख रहा होगा, next यहां पर बीश में आपको यह दिख रहा होगा, इन केस अगर बड़ा है तो, तो यह सारा जो पैनल है, यह सारे जो options है, यह बिसिकली हमारे पास color grading के लिए हैं और यह है नौड्स जो की DaVinci Resolve का special, you know, चीज है जिसके जरी हम लोग जो है color correction वगरा करते हैं और बहुत ही advanced यहां पर हम लोग color grading कर सकते हैं, जिसके बारे में आगे हम लोग बात करेंगे, तो यह हो गया हमारा color grading के लिए, नेक्स यहां पर हमारे पास है fair light, इसमें हम लोग जो हैं basically audio editing करते हैं, तो इस course में हम लोग बहुत ज़्यादा audio editing के बारे में बात नहीं करेंगे, क्योंकि यह बहुत ज़्यादा अलग topic हो जाता है कही नगी, तो यहां से आप basically audio editing वगरा कर सकते हैं, सारे controls आपको मिल चाहते हैं, next यहां पर हमारे पास option है, I think delivered, तो यहां से आप render कर सकते हैं, मतलब finally हम लोग क्या करेंगे, यहां पर import करेंगे, यहां पर थोड़ी बहुत cutting करेंगे, फिर यहां पर हम लोग editing करेंगे, next यहां पर fusion में हम लोग titles वगरा डालना हो, जो भी masking और यह सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें करेंगे, फिर color grading करेंगे, मतलब ऐसा कुछ नहीं है, यहां पर कुछ भी कर सकते हैं, यहां पर basically, जो audio के rating वगरा वो चीज़ हम करेंगे, finally जब video हमारी ready हो जाएगी, तब हम लोग यहां पर आएंगे, और यहां से हम लोग जो है वो export करेंगे, फाइल का नाम, कहां पर save करना है वो चीज़, और उसके बाद जो है export video quality क्या होगी, resolution क्या होगा, frame rate क्या होगा, वो सारी चीज़ें हम लोग यहां से decide कर सकते हैं, और यहां से हम लोग change भी कर सकते हैं, यहां से हम लोग जो है वो export करते हैं, अब यहां पर for example आ जाते हैं, हम लोग यहां पर, हम लोग आ जाते हैं, cut में, यहां पर edit में आ जाते हैं, अब यहां पर आप नेकें, तो menu में हमारे पास काफी सारे option हैं, काफी सारे option हैं, बहुत ज़्याद option है आपके पास आपके पास यह है option work space का तो यहाँ से आप पेज भी switch कर सकते हैं switch to page media सबसे first page है मारा sorry first page है उसके बाद यहाँ से आप चाहें तो यह कर सकते हैं उसके बाद page show अपके आपके पास चाहते हैं तो वहीं सारी चीज़े हैं कुछ खास इंपॉर्टन नहीं है reset UI layout अगर कुछ गरबढ हो जाता है जैसे क्या है यहां पर यह जीज है सारी चीजों को हम लोग क्या कर सकते हैं अजिस्ट कर सकते हैं यह देख रहे हैं जहां पर भी line है ना वहां से हम लोग जो है इस चीज़ को adjust कर सकते हैं कुछ भी कहीं पर अपने according जो है space बनाना हो वो कहीं पर जाद है space चाहिए कहीं पर काम इस space चाहिए तो हम अपने according जो है वो बना सकते हैं अब कहीं पर कुछ गरबढ हो जाता है तो आप simple क्या गर सकते हैं यहां पर reset UI layout इसको उपर click कर सकते हैं और जो interface है वो पूरी तरीके से जो है वो reset हो जाएगा तो यह था basically interface और यहां पर जो हमारे पास यह कुछ option है यह जो panel है यहां से हम options को enable disable कर सकते हैं जैसे कि अभी क्या है यह media storage शो कर रहा है यहां से इसको hide करना हो हम hide कर सकते हैं इसके उपर just click करना है और यह hide हो जाएगा clone tool ओके यह हमारे पास clone tool जो है वो show कर रहा है उसके बाद वैसे ही आते हैं हम लोग यहां पर cut के अंदर तो देख लिए जो media pool शो कर रहा है sync bin शो कर रहा है मतलब pages के according यहां पर हमारे पास top में जो है वो options है transitions effect जो है वो show कर रहा है titles वगरा show कर रहा है sample किसी के उपर आप click कर सकते है और उसे apply कर सकते है और इसके बाद effects का जो है तो यहां पे आप किसी के उपर भी click करके उससे enable disable वो आप कर सकते है वैसे यहां पर हमारे पास array में है तो array में media pool है मतलब आपने अगर media pool का काम कर लिया है तो आप यहां से इसको hide कर सकते हैं फिर से अगर आपको इसको वापस लाना हो तो आप इसके उपर click किजिए और यह वापस आ जाएगा effects library है तो यह effects हमारे पास आ गया media pool को मैं off कर देता हूँ यहां पे हमारे पास सारे effects आ गया है तो काफी सारे effects यहां पे आपको मिल जाता है transition effects वगरा जो है वो आपको मिल जाता है next यहां पे हमारे पास edit index है and यहां पे हमारे पास sound library है तो फिलाल अभी भी यहां पे कुछ भी नहीं है यहां से हम लोग जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं वैसी यहां पर इस साइड में हमारे पास mixer है और यहां पर हमारे पास mixer है तो यह mixer आ गया हमारे पास audio यहां पर हमारे पास meter देटा है जो की बहुत ही actually आप किसी भी footage को select करके उसकी information देख सकते हैं कि उसका जो weight and height है वो क्या है audio की information फ्रेम रेट वगरा की information उसके बाद यहां पर हमारे पास inspector है यह सबसे important option है यहां पर क्या कर रहा है basically जिस clip को भी हम लोग select करेंगे उसकी properties शो कर रहा है तो यहां पर properties basically कहां पर है frame में हमारे वीडियो में उसका position क्या है scale zoom वगरा group करना हम यहां से group कर सकते हैं और साथ ही यहां पर हमारे पास animation के भी option है जो कि आगे हम लोग explore करेंगे तो यह कुछ option है कभी भी कुछ भी गर्बर हो जाता है simply आप आईए और यहां से reset UI layout के उपर click कर दीजे और जो default था वो आपका यहां पर UI हो जाएगा तो इस तरीके से आपको जो है इस software को थोड़ा सा explore करना है आगे बढ़ने से पहले खुद जो है आप इसे try केज़े अलग-अलग pages के अंदर जाईए और फिर चीज़ों को थोड़ा बहुत complicated बनाईए फिर आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ गरबर हो गया तो आप जो है उस इसे hide कर सकते हैं यहां पर जो नौड शो कर रहा है उसे हम लोग जो है show and hide कर सकते हैं open effects है तो काफी सारे effects आपको मिल जाते हैं यहां पर भी उसे आप जो है show and hide कर सकते हैं उसके बाद light box है जिसमें आपके सारे footage जो है वो basically show करेंगे तो बस simply आप जो है इसे explore कीजिए और फिर आगे बढ़िया तो फिर से हम लोगे start करेंगे media import करने से उसके बाद जो है फिर आगे की editing हम लोग देखेंगे guys editing करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी media file को software के अंदर import करना है वैसे पिछले section में हम लोगों ने देख लिया था किस तरह के से import करेंगे लेकिन इसको थोड़ा सा जो है वो और हम लोग explore करेंगे लेकिन इन सारी चीज़ों से पहले मैं आपको जो है एक बहुत ही important चीज़ जो है वो suggest करना चाहूंगा और वो यह है कि आप import करने से पहले अपनी सारी media file को एक जगा collect करके organize करके जो है वो रख लें एक folder create कर लें अपने project के नाम से और उसके अंदर सारी media file को जो है वो collect कर कि आप रख लें ऐसा ना हो कि आपकी कुछ photos जो है वो किसी दूसरे folder में है कुछ दूसरे drive में एक video c drive में एक video d drive में ऐसा आपको कभी भी नहीं करना है वहना future में अगर कुछ परिशानी हुई और कुछ delete वगयर हो गया तो आपके लिए बहुत पंका हो चाहिए इसलिए ब इस course के दौरान में यूज करने वाला हूँ आपको सिखाने के लिए तो आपको भी इसी तरीके से सारी चीज़ों को organize कर लेना है तो यहां पर फोल्डर्स वगरा भी create कर सकते हैं अलग अलग चीज़ों के लिए वैसे यह चीज़ आप software के अंदर भी कर सकते हैं तो आपको स जिसके अंदर हम directly import कर सकते हैं ब्राउस करके तो यहां पर यह हमारे पास browser basically media storage यहां से आप यहां से आपको media storage वो कर दो कर देना है और उसके बाद यहाँ से डायकी गड़की आप उसे ब्राउज pokken कर forma अधि有人 कि ऊसके बहुतने होसके उसके निए धो अनदर हमारी सारी मीडिया फाई से तो हम चाहें तो यहां पर कर सकते हैं, यहां से डेरिकले इस पूरे के पूरे फोल्डर को जो है, वो हम लोग कर सकते हैं, और जो भी इस फोल्डर के अंदर है, वो सारी चीज़ जो है वो आटॉमानोकल इंपोर्ट हो जाएंगे, तो हम लोग पहले एक एक करके तो यह हमारे पास metadata तो इसकी information आप देख सकते हैं कि इसका जो frame rate है वो 29 है basically 30 है और इसका जो width and height है वो यह है और audio की information यह है dual channel यह audio है और भी दूसरी information मतलब इसका duration दूसरी चीज़ है तो आप information देख सकते हैं इसकी according आप project का size जो है वो decide कर सकते हैं या पिर आप चाहें तो नहीं कर सकते हैं जैसे बैसे import करूँगा first time अगर first time मैं कोई video clip करता हूं तो हमारे पास यह pop-up आ जाता है change project frame rate ओके इसका size तो same है like मेरे project का size है 1920,1080 width and height वो तो same है लेकिन frame rate जो है वो अलग है यह 30 frame rate वाला है लेकिन हमारा जो project है वो क्या है वो हमारा 34 frame है तो आप चाहें तो इसके according अपने project की settings change कर सकते हैं इस video के according तो फिलहाल मुझे नहीं करना है तो मैं यहां से करूँगा don't change और यह हमारा media file जो है वो यहां पर आ गया मेरे पास यह है मैंने इसको track करके यहां पर दाल दिया और यह हमारे इंपोर्ट हो गया आप कहीं पर भी हो जरूरी नहीं है कि आप media file में हो आप कहीं पर भी हो आप drag and drop कर सकते हैं तो यहां पर हमारे पास यह है कट के अंदर भी हो हम सिंपल आएंगे क्या यहां पर आएंगे और यहां से हम लोग जो है इससे सिंपल ज्राग करके यहां पर राल सकते हैं और यह हमारा इंपोर्ट हो गया यहां वैसे हम लोग अगर यहां पर यह थोड़ा ज्यादा डिस्टरब कर रहे हैं तो यहां पर हम लोग चाहे edit में हों हम लोग क्या कर सकते हैं यहां पर directly जो है वो ड्राग and drop कर सकते हैं तो अब यह तो हो गया कि किस तरीके से हम लोग import करेंगे अब यहां पे चीज़ों को आप जो है वो organize भी कर सकते हैं अब यहां पर media files को आपने जो है वो import कर लिया for example लिस्ट करते हैं उसके बाद में करता हूं कुछ चीज़ें डबल डबल जो हो गई थी अब यहां पर सारीजीजें आप यहां से जो है प्रिव्यूं ऑप्शन चेंज कर सकते हैं तो यहां पर हमारे पास thumbnail है, list view है, तो thumbnail view best है, यहां से आप जो है, उसका size बढ़ा सकते हैं, गटा सकते हैं, जो भी आपको रखना हो, उसके बाद जो है, आप आजाएं, finally, cut के अंदर, या फिर आप simply आजाएं, edit के अंदर, cut के बारे में हम लोग बात नहीं करेंगे, क्यों क बहुत जादा important नहीं है, अब यहां पर आप जब edit के अंदर आते हैं, तो यहां पर हो सकते हैं, अभी यह option शो कर रहोगा, master, तो यहां से आप basically क्या कर सकते हैं, यहां से थोड़ा सा इसको जो है, अपने according, यह कर लेता हूं, adjust कर लेता हूं, यहां पर अपनी media file को जो है, वो organize कर सकते हैं, bin वगरा जो है, वो create कर सकते हैं, मतलब folders create कर सकते हैं, जैसे देख लिएचे, मैं यहां पर right click करता हूं, और new bin add करता हूं, folder add करता हूं, और मैं इसका नाम डाल देता हूं, क्या, image, okay, image, और जो भी मेरी image वाली file है, मैं उसको इसके अंदर डाल देता हूं, अब यहां पर देख लिए, एक हमारे पास यह folder आ गया, यहां से हम master में आ सकते हैं, और folder में अगर हम हो, तो यहां से अगर हमें back आना हो, तो हमें यह नहीं सोचना है कि यार यह मैंने क्या गर दिया, for example, अब यहां पर आ जाते हो, और आपको folder से back जाना है, और आपको सकते हैं, तो यहां पर सारी चीज़ें आप organize कर लेजें, और उसके बाद अब हमें क्या करना है, इसे use करना है, यह कि आगे हम लोग देखेंगे, तो यह हमने import कर लिया, अब कहीं भी हमें इसे use करना हो, हम लोग multiple तरीके से use कर सकते हैं, simple drag and drop कर सकते हैं, और इसके उपर editing क कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको import करना है, उसे organize करना है, और इसके बाद फिर आगे हम लोग प्रोसेस स्टार्ट करेंगे, Guys, edit workspace के अंदर हम लोग अपना सबसे ज़्यादा time वो spend करेंगे, इसलिए इसके interface को थोड़ा सा समझ लेदे कि कहां पर कौन सी चीज़े हैं और किसका क्या काम है, तो हमारे पास यह तीसरे number का page है, यह है edit page basically, और इसके अंदर हम लोग अपना सबसे ज़्यादा time spend करेंगे, क्योंकि जो भी cutting है, जो भी editing वगर है, वो सारी चीज़े जो है, वो हमारी यहीं पे होंगी, वैसे मैंने यहाँ पे cut page को bypass किया है, क्योंकि actual में यह थोड़ा बहुत important है, लेकिन बहुत ज़्यादा important नहीं है, actually मैं आपको थोड़ा सा क्यों ना, बता ही दूँ, तो basically क्या ह है, यहाँ पे हमारी सारी video files है, और यहाँ से हम लोग जो है, इसको double click करके जो है, इसको preview कर सकते हैं, देख सकते हैं और उसके बाद जो है, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमें cutting वगरा करनी हो, मतलब जिससे यहाँ पे हमारे पास क्या है, यह आप handle देख रहे है, यह handle है, तो यह handle है, और यह last handle है, basically यह first frame है, first point है video का, और यह last point है, तो यहाँ से for example, आपको यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की video चाहिए हो, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की video चाहिए हो, यहाँ से यहाँ तक की है, तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, I press कर सकते हैं, in point, औ और यहां पर आप जो है ओ प्रेस कर सकते हैं सॉरी यहां पर आप जो है ओ प्रेस कर सकते हैं और यह अब क्या हो गया इतना बड़ा हो गया तो अब इसको हम लोग ड्राइक करके यहां पर डाल सकते हैं यह चीज यहां पर आ गया और यह बिसिकली क्या है यहां पर हमारे पास दिया गया है ताकि आप इजीली जो है वो कट कर पाएं साथी और्गिनाईज वगएरा कर पाएं जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे पास अगर multiple footage है for example यह footage है और यह footage है मेरे पास multiple footage है okay and यहां पर for example जैसे मैं इसके उपर click करता हूं and हमारे पास यह कुछ option आ जाते हैं insert के override वगएरा कि यहां से हम लोग जो है इसको insert कर सकते हैं direct timeline में तो अब यहां पर आप देखे तो नीचे हमारे पास एक timeline है और उपर यह हमारे पास full time line है जिसमें सारे clips जो है वो शो कर रहे हैं तो इसका फाइदा है कि यह है कि अगर आपको for example जैसे मैं क्या अगरता हूं यहां पर कहीं पर आपको डालना हो है न वीडियो के अंदर ही यहां पर डाल सकते हैं अब यहां पर क्या है easy कि आपको किसी के बाद किसी को डालना हो आप easily यहां पर डाल सकते हैं क्योंकि क्या है यह पूरी की पूरी वीडियो आपकी इतनी ही दूर में show कर रहा है यूजर है उनके लिए हो सकता है थोड़ा useful हो इसलिए यह चीज़ आपको प्रीमियम कोर्स में मिलेंगे या फ्यूचर में हो सकता है तो मैं अपडेट करूंगा अब यहां पर यह हमारा source monitor है मतलब यहां पर जो भी चीज हम play करके देखना चाहेंगे है ना जैसे मैं यहां पर scrub कर रहा हूं तो यह play हो रहा है तो जो भी चीज हम लोग play करके देखना चाहेंगे अपने media pool से वो चीज हमारा यहां पर show करेगा है और यह है हमारा timeline तो जो भी हमारी editing होगी किसके ब हमारा final output होगा वो हमारा final program window में या पर आप कह सकते हैं preview window में जो है वो शो करेगा जो भी हमारा final output होगा वो यहां शो करेगा यहां पर हमारा source preview है basically यह timeline है और यह हमारा final preview है तो यहां पर मैं आपको एक cycle समझाता हूं कि किस तरीके से यह basically work करता है सबसे पहले media file से हमारी footage जाती है कहां पर source monitor में यहां पर आती है यहां से हम उसको cut वगरा करते हैं कि कितना part हमें चाहिए कितना नहीं चाहिए कितना से कितना area तक हमें जो है उस video में से चाहिए यह सारी चीज़े हम लोग यहां पर करते हैं वैसे हम चाहिए तो इस part को skip भी कर सकते हैं directly timeline में आ सकत तो video file या audio file वो यहां से media pool से आती है, यहां पर हमारे source monitor में, source monitor में हम लोग cutting वगेरा करते हैं, आगे मैं आपको बताओंगा किस तरीचे से करना है, यहां से हमारी media file आती है, simply हम लोग क्या करते हैं, यहां से जैसे कि यह है, इसको drag करके हम लोग ला देते हैं, यहां पर अप पाड भी हमें चाहिए था वो हमने स्लेक्ट करिया उसके बाद उसको मैंने डाल दिया यहां पर टाइम लाइन में अब टाइम लाइन में हम लोग उसके एडिटिंग करेंगे और जो भी हमारा फाइनल आउटपुट होगा वो यहां पर शो करेगा मतलब जैसे देख लिजे क इब यह इमेज है तो यह इसके उपर शो कर रहा है और यही हमारा फाइनल वीडियो में जो है वह शो करेगा तो यह है हमारा सबसे पास कुछ ओप्शन है सबसे पहले हमारे पास ओप्शन है श्रिंक का तो अगर आपको टाइम लाइन में और ज्यादे स्पेस चाहिए तो आप इस media pool को जो है वह फोड़ाँ सा श्रइंक कर सकते हैं जैसे देख लिए जैसे मैं से ओपर कुलिक करता ओं तो ये श्रिंक हो गया और ये timeline में हमारे पास काफी सारह SPACE आ गया और ये timeline में space होना भी कही ना कहीं जिए बहुत ही देख लिएजी हमारे पास transition effects है, video transition है, audio transition है, titles वगएरा है, तो काफी सारे titles, यह सारी चीज़े हम लोग कहाँ पी preview करेंगे, हम लोग preview करेंगे, source monitor के अंदर है, यह सारा चीज़ जो है, वो source monitor के अंदर जो है, वो preview होगा, तो काफी सारी चीज़े हैं, उसके बार generator है, हमारे पास effects है, and then कुछ filters वगएरा भी जो है, वो आपको मिल जाते हैं, तो काफी सारी चीज़े इसमें जो है, वो आपको मिल जाते हैं, तो यह हमारे पास effects library है, उसके बार यहाँ पर हमारे पास error index है, फिलाहल इसको भूल जाए, sound library है, इसे भी आप फिलाहल जाए, तो मेंली हमारे पास यहाँ पर media pool and effects library है, तो normally हम लोग media pool को on करके रखते हैं, वैसे अगर हमारा media pool का काम हो जाता है, तो हम लोग जो है इसे off करनेंगे, next यहाँ पर हमारे पास जो है कुछ option है, यह हमारे पास mixer, तो यह basically audio के लिए use होता है, तो यहाँ पर देख लिए, यह audio का है, तो जो भी हमारे पास audio track होगा, उसका volume बढ़ाना करना, वो सारी चीज़ा हम लोग यहाँ से कर सकते हैं, तो आपके पास अगर इस space है, अगर आपका monitor बढ़ा है, तो आप इसे on करके रखें, वरना आप जो है इसे off कर दीज़ें, नेक्स यहाँ पर हमारे पास meta data है, मतलब simple, किसी भी footage का, अगर हमें data देखना हो, कि उसका size, frame rate वगरा क्या है, वो चीज़ जो है, हम लोग इससे देख सकते हैं, वैसे इसकी normally ज़रूरत नहीं बढ़ दीए, या फिर कभी reference के लिए अगर आपको देखना हो, तो आप जो है वो देख सकते हैं, तो यह option मैंने यहाँ से off कर दिया, next यहाँ पर हमारे पास क्या है, inspector है, और यह बहुत ही important option है, तो जब भी final, आप normal cutting वगरा करनी के बाद, finally जब उसको adjust करेंगे, तो यहाँ से आप जो है उस चीज़ को adjust कर सकते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं, वीडियो है, उसके बाद audio है, effects है, transition है, फिलहाल अभी हमारे पास क्या है, जिसको मैंने select किया हुआ, उसमें कोई audio नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर कुछ ऐसा option जो है, वो नहीं आ रहा है, audio से related और दूसरे options से related, तो यहाँ पर basically हमारे पास क्या है, zoom है, यह zoom जो है, scale है, position है, rotation और group अगरा करना हो, सारी options जो है, यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, तो inspector panel के जो है, वो काफी जादा जो है, वो कहीं न कहीं use होता है, तो यहाँ पर यह हो गया हमारे पास, media pool और उसके बाद यहाँ पर एक और चीज़ है, अगर आपका इसका source monitor का का काम हो जाता है, तो आप single monitor में भी आ सकते हैं, मतलब final, तो उसके लिए हमारे पास यह option है, single viewer mode, next यहाँ पर हमारे पास जो हैं, कुछ controllers हैं, यह controllers आपको दोनों में देखने को मिल जाएंगे, और same way में जो है, वो दोनों work करता है, लेकिन यह जो controller है, यह source monitor के लिए work करता है, और यह जो controller है, यह basically timeline के लिए work करता है, तो timeline में भी जहाँ पर भी हम कुछ भी करेंगे, मतलब timeline में देख लिए यह playhead हमारा यहाँ पर है, तो वो चीज यहाँ पर शुकर रहा है, तो यह जो window है, यह पूरी तरीके से जो है, वो timeline के according work करता है, timeline के साथ जो है, वो work करता है, उसी के साथ-साथ यहाँ पर हमारे पास यह option है, zoom करने का, तो simple, अगर आप जो है, scroll करते हैं, तो इससे आप zoom in, zoom out कर सकते हैं, इसको window को, अगर आपको वही पर zoom करके देखना हो, तो आप जो है, आपको fit करना हो, आप पुरी तरह से fit कर सकते हैं, आपको zoom करना हो, आप zoom कर सकते हैं, है ना, finally fit करना हो, आप जो है fit कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर टाइम शो कर रहा है, कि exactly हमारे जो playhead है, sorry, इसका जो total duration है, वो क्या है, मतलब यह जो हमारा पूरा का पूरा project है, मैं single view में आ जाता हूँ, यह जो हमारा पूरा का पूरा project है, वो कितने duration का है, मतलब अभी क्या है, यह 9 second का है, है ना, यह पूरा का पूरा हमारा project जो है, वो 9 second का है, उसके बाद ये जो टाइम यहांपे show कर रहा है ये show कर रहा है कि आपका जो Playhead है ये जो हमारा Playhead है ये इ milhões कहांपर है अबी तो वो चीज यहांपे उसके बाद यहांपे show कर रहा है उसके बाद ये Timeline है तो काफ़ी Detail में सारे चीजों को हम लोग आगे जो है वो explore करेंगे तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि इस source monitor का किस तरीके से use करना और क्या use है उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे timelines का and then फिर आगे हम लोग explore करेंगे इन सारे tools को इन सारे options को फिर आगे हम लोग बढ़ेंगे इन सारे options में तो अब finally हमारा जो है वो practical start होगा guys बढ़ते हैं finally हम लोग अपने editing की तरफ और बात करते हैं source monitor के बारे में source monitor का क्या use है उसका हम लोग क्यों use करते हैं हम लोग directly अपने media pool से जो है image को videos को अपने timeline में क्यों नहीं रालते हैं हमें source monitor की क्या जरूरत है तो सबसे पहले मैं आपको बता दो कि जो चीज हम लोग cut page के उपर करते हैं वो चीज हम लोग source monitor के अंदर करते हैं यहां पर जो हम लोग करते हैं cut page को मैं skip कर रहा हूँ क्योंकि यह बहुत ही ज़ादा अभी के लिए important नहीं है क्योंकि time की बहुत ज़ादा limitation है और यह बहुत ही ज़ादा important नहीं है वैसे यह चीज हमारे premium course में आपको देखने को बेल जाएंगी कि किस तरीके से इसका use करते हैं वैसे मैं आपको बता देता हूँ simply यह हमारा media pool जहां पर हमारी media files है और यह हमारा preview window basically source monitor है तो जिस वीडियो को भी हमें preview करना हो हम जो है उसके डबल ख्लिक करके यहां पर preview कर सकते हैं अब यह हमारा timeline वाला area है तो हम लोग क्या करते हैं basically cut page के उपर हम लोग basic cutting करते हैं जिसे हमें किस वीडियो में से कितना पाट चाहिए है वो चीज हम लोग cutting करते हैं वो सारी चीजे मतलब for example दो गंडे के वीडियो है उसमें से मुझे 5 मिनट चाहिए कहां पर चाहिए वो सारी चीजे हम लोग जो है वो cut page के उपर करते हैं और वही चीज हम लोग यहां पर edit के अंदर इस source monitor की जरीए करते हैं लेकिन उसके लिए special interface यहां पर दिया गया है तो किस तरही से use करेंगे for example जैसे मेरे पास यह है एक वीडियो मेइन वीडियो अब यहां पर देख लिए यह हमारे पास यह वीडियो है आप सिंपल जो है space bar का use करके जो है यह से play and push कर सकते हैं न किसी भी सॉफ्टर में space bar हम लोग प्रेस करते हैं तो play and push होता है अब यहां पर हमारे पास यह handle है कुछ handle है यह हमारा जो है वो starting वाला point है और यह हमारा बिल्कुल end वाला जो है वो point है अब इसमें से कुछ portion हमें चाहिए for example मुझे चाहिए यहां से यहां तक का portion चाहिए तो हम क्या करेंगे वो चीज इसके जरीए जो है वो कर लेंगे तो यहां पर इसको किया और यहां पर exactly frame भी show कर रहा है यह हमारा last frame show कर रहा है और यह exactly मतलब यह जो point है यह आप देख रहा है यह जो point है उसका यहां पर show कर रहा है और यह जो point है वो यहां पर show कर रहा है तो हम exactly उसके जरीए अंदाजा लगा सकते हैं जैसे मैं अच्छे example के लिए मैं यह video ले लेता हूँ for example इसके उपर मैंने double click किया अब यह हमारे पास video है यहां पर graph नहीं show कर रहा है क्योंकि इसके अंदर कोई audio नहीं है इसके अंदर हमारे पास audio है इसलिए यहां पर audio graph जो है वो show कर रहा था तो मैं इसको example की दौर भी ले ले रहा हूँ for example और अब यहां पर आप देखें मैं scrub क आपके उपर work कर रही है और उसके बाद फिर यह दर देखती है smile करती है और फिर पूरी दरीये से हम लोगों से मुखातिव हो जा रही है तो यहां पर अगर आप देखें तो यह हमारा first point है इसके उपर जैसे मैंने click किया यह first frame है मतलब video का सबसे starting frame है starting position है और यह हमारे पा क्या चाहिए मुझे चाहिए कि यह लड़की जब इधर घूमती है for example यहां भी वक करें यहां से गूंती है ऐसे अब यहां से मुझे last तक चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे इसको यहां पे ले आएंगे frame by frame हम देख सकते हैं exactly यहां पे लिए अब क्या है यहां से यहां तक के option हैं अब हैं इस इंपल आप जो है ड्रागन जॉप कर सकते हैं यह हमने selection बना लिया कि हमें यहां से यादख की वीडियो चाहिए अब मैं इसको ड्राक करता हूं यहां पर टाइम लाइन में डाल दिए अभी हमारे पास दो टाइम लाइन है और यहां पर हमारा में टाइ लिए जो नीचे वाला जो एरिया है इसमें क्या है नॉर्मल व्यू जो है वह शो कर रहा है लेकिन यहां पर अगर आप इसमें देखें तो इसमें पूरा का पूरा जो ग्लिप है लब टोटल जो डॉरेशन है है फुल यहां पर जो है वो शो कर रहा है तो यहीँ चीज है तो आप यहां पर हम लोग जो आ Mayor K भी डाला है उसको मैं डिलीट कर दिया दूसरी चीज यह है कि जैसे आप जो है टाइम लाइन में किसी भी फुटेज को ड्रैक करते हैं तो एक टाइम लाइन जो है वो एक प्रोजेक के अदर मल्टिबल टाइम लाइन होता है और असलोट वॉसके अलग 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 लग तरीके से अरॉन डाल सकते हैं नाल सकते हैं बहुक बहुत किससे जरूरत नहीं है अब यहां फिल्कुल फ्रेश हो गया अब यह है हमारा source monitor यहाँ पे काफी सारी option ही इन सारी चीज़ों के बारे भी हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहले मैं इसके उपर double click करता हूँ और यह देख लिए हम लोगों ने जो यहाँ पे इसके अंदर जो selection बनाया था cut page के उपर वो selection यहाँ पर भी आ गया है dotted line तो मैं इसको full कर देता हूँ कि start से end तक यह line जो है वो यहाँ पर शुकर रहा है अब यहाँ पर सबसे पहले देख लिए कि आप इस space bar press करेंगे तो आपका यह play होगा and push होगा यहाँ पर हमारे पास buttons है आप इस buttons से play कर सकते हैं तो यहाँ पर अच्छा सा effect यह आगया अभी और यह हमारे पास से stop का तो आप इसके उपर क्लिक करके stop कर सकते हैं या फिर आप सिंपल SPC बार का यूज़ कर सकते हैं नेक्स यहां पर हमारे पास option है बिल्कुल last frame के उपर जाने का मतलब आप कहीं पर भी हो बिल्कुल last में आपको जाना हूँ आपने यह मेरा माउस है इसके उपर मैंने क्लिक किया और यहां से मैं इसको स्क्राब कर रहा हूं है तो यह चीज आप डायरेक्ली यहां से कर सकते हैं स्मूथ वे में इसके जरूरत नॉमली नहीं पड़ती है नेक्स यहां पर हमारे पास लूप का ऑप्शन है तो लूप का ऑप्शन क्या है जिसे फॉर एक्जेंपल हमारी वीडियो खतम होती है तो अभी क्या होगा यह रुक जाएगा ओके यह वीडियो हमारी रुक गई लेक है नेक्सिव फेल की कुछ एंगी ऑफशन सेज़से की सोर्स सें सूरस मतलब अभी एग्सेटली सोर्स जो भी हमारी वीडियो है मेरी वीजिएदिक हां वो शो कर रहा है उसके बाद यहां पर हमारे पास आउफलाइन का उपशन है अगर हमें इस ऑस और में इस सॉर्स ओट मोनिटर को ओफ-लाइन कर सकते हैं यह बिल्कुल बंद हो गया जैसे यहां पर प्रोग्राम मोनिटर में कुछ क्यों नहीं शोगे रहे है क्योंकि टाइम लाइन में कुछ भी नहीं है उसके बाद यहां पर हमारे पास और यू ट्रैक है तो फिलहाल इस वीडियो में यह जो हम को लाण रहा हो तो हमारे पासओ ऑनप्से यह जो क्यों आ रहा है इसके बारे में आगे बात करी आदे क्म और लिए अगर मैं एक होजहाता हूं यहां पर और आठाट म में डी आ पर आठी लिए यहां पर घुक्रには पर और अजर मे रहा सेआफि ब्युनम कर सकते हैं double click and fit okay so here my bus audio to your new graph to have we hopping sugar next up in my bus option here you match frame commerce frame के बारे में actually हो सकता है तो आगे बात करेंगे या फिर अभी में आपको बता ही देता हूं okay so मैं आ जाता हूं source में और मैं इस वीडियो को सेम वीडियो को मैं टाइम लाइन में डाल देता हूं यह match frame क्या है basically यहां पे जो frame है वो चीज और में टाइम लाइन में यहां पे आचाएगा तो देख लिए यह है हमारे पास क्योंकि यह exactly हमारे टाइम लाइन में कहां पे है यह वाला सीम उसके उपर मुझे कुछ editing करनी है तो मैं सिंपल किया करूंगा इसके उपर क्लिक करूंगा और वो अगर यह वीडियो टाइम लाइन के अंदर है तो ऐसा होगा तो यह हमारे पास match frame नेक्स यहां पर हमारे पास यह सबसे important option है mark in और mark out यह सबसे important option है जिसके बारे में अभी हम लोग उने cut page के उपर बात किया था कि किस थरीके से हम लोग जो है इसका use कर दें सेम यही चीज है यह हमारे पास source monitor के अंदर तो अब देख लीजे फिर से आ जाते हैं यहां पर है यह लड़की जब चलो जब यह ऐसे हो जाती है यहां से और यहां तक कि मुझे वीडियो चाहिए बहुत लबी वीडियो फॉर इक्सेबल 10 मिरट की वीडियो है लेकिन हम उसमें से refine करके अपने timeline में डालना चाहते हैं वैसे timeline के अंदर भी हम लोग यह चीज कर सकते हैं ले और उसके बाद मैं फिर से आ जाता हूं कि लास्ट फ्रेम के उपर ठीक है मुझे यहां तक चाहिए यहां से यहां तक चाहिए तो मैं क्या करूंगा out इसके उपर मैं क्लिक कर दूंगा अब basically क्या हो गया कि इतनी बड़े वीडियो में से मैं सिर्फ और सिर्फ इतना सा पा कि इसके अंदर audio नहीं है तो यह हमने कर दिया तो वही चीज हम लोग यहां पर करते हैं mark in और mark out शॉटकिट की हम लोग यूज कर सकते हैं mark in के लिए i और mark out के लिए o अब जैसे देख लिए for example मैंने इसको रिलीट कर दिया अब मुझे चाहिए कहा से for example मुझे starting से चाहिए और यहां तक जब तक वो laptop पे walk कर रही हो के मुझे जो है smile वाला ये footage जो है वो नहीं चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे first position पर आएंगे मैंने press किया i in point के लिए और उसके बाद मैं okay so यहां तक वो walk कर रही है seriously तो मुझे चाहिए ओ अभी यह हमारा जो है इतना से इतना a constant है वह हमारे जो है वो यहां पर बोड होगा फिर हमारा final output ऑफ कर रहा है और यह किसके अड कोर emente Allube js sheets र कर रहा है यह kori है यह जो पर पर ये पूरी तरीके से timeline के according work करता है यहाँ पर भी अगर हम लोग scrub करते हैं या फिर यहाँ पर भी जो भी कुछ हम लोग करते हैं वो सारी चीज़े timeline में effect करती है तो यह हमारा source हो गया तो यहाँ पर basically हम लोग refine करते हैं इसलिए मैंने का कि मैं यहाँ पर timeline को cut जो हमारा work space है तो उसको मैं skip कर रहा हूँ क्योंकि वो चीज़ हम लोग यहाँ पर कर सकते है अगर आपने प्रीमेर प्रो यूस किया है तो यह चीज़ आपको आलरी पता होंगे कि कैसे यह सारी चीज़े वाक करती है तो same way में जो है वो वाक करता है मतलब अगर आपने प्रीमेर प्रो यूस किया है तो वहाँ पर भी same तरीके से हम लोग चीज़े करते है अब यहाँ पर हमारे पास कुछ option है इससे related यह हमारे पास insert यह हमारे पास override और यह हमारे पास replace का तो देख लेते हैं जैसे मैं अभी क्या कर रहा हूँ मैं क्या दर रहा हूं यहां से उठा करके मैं इसको यहां पर डाल ला हूं हम चाहें तो directly इन तीनों बटन में से किसी एक का जो है वो यूस कर सकते हैं अपनी यूस के एक्वारिंग तो for example मैं यहां पर दूसरी वीडियो ले ले लीता हूं यह यहां तक है यहां के बाद मैं उठके बंद कर रहा हूं तो अब मेरी वीडियो जो है वो यहां से यहां तक हो गई हुए मैं इसको ज्राक करके डाल दे था हूँ टाइम लाइन में और इसके अगर आप देखें यहाँ पर यह और यह और चीज मुझे बताना ज़रूरी है और वो यह है कि जिससे मैं यहाँ पर ड्राइक करके डाला हूँ को नीचे वाला है ग्रीन कलर का यह हमारा क्या है और यह उपर ब्लू कलर का है हमारा दोनों एक दूसरे सा लिंग है अभी इसको भी अलिंक हम लोग कर सकते हैं तो यहां पर भी क्या हो रहा है by default ओडियो वीडियो दोनों आ रहा है लेकिन हामें सरफ और सर्फ जाहिए या फिर हमें सिर्फ और सिर्फ ओडियो चाहिए, तो उस case में हमारे पास यह option है. सिर्फ वीडियो चाहिए तो हम इसके ओपर क्लिक करेंगे और अब क्या होगा सिर्फ और सिर्फ वीडियो आएगी और यो नहीं आएगा तो अगर आपका कोई ऐसा फुटेज है जिसमें और यो बहुत जादा इंपॉर्टेंट नहीं है उसे आपको फाइनली रिमूवी करना है तो आप सिंपल क्या केज़े यहीं से डारेक्ली सिर्फ और सिर्फ वीडियो जो है वो डालिए ताकि आपका जो टाइम राइन है वो भी बहुत जादा कॉंप्लिकेट ना हो उसके बाद नेक्स यहां पर अगर आप देख लिए सिर्फ और सिर्फ आपको ऑडियो चाहिए तो आप यहां से यह जो ऑडियो का आइकॉन है इसके उपर क्लिक करके सिर्फ और सिर्फ और यो को जो है वो ट्राक कर सकते हैं तो यहीं चीज़ है सोर्स मॉनिटर से हम लोग क्या कर सकते हैं यहां से हम लोग audio video कर सकते हैं अगर हम directly आप करते हैं तो दोनों चीज़ें आ जाएंगे तो यही कुछ फायदे हैं source monitor के तो अब यहां से drag and drop कर सकते हैं अब यहां पर आता है हमारे पास यह option इंसर्ट का और इसके के यहां बडनेमे पाद overwrite एंग क्लिप इंसर्ट से फजहें मेरा वही आ इंसर्ट होगा और उसके बाद मैं क्या करता हूं Rocky करता हूं अब यह हमारे जो है और इंसर्ट होगया अभी हमारे Kollege यहां पे, for example, इसके आगे मुझे कुछ डालना है, मैंने in और out point बनाया हुआ है, या फिर हम चाहिए, तो इसको बढ़ा भी सकते हैं, जरूरी नहीं है, हम यहां से यहां तक for example कर देते हैं, और यह हमरा selection बन गया, अब यहां से मैं insert कर देता हूँ, playhead मेरा यहां पे है, playhead ज यहां पे अगर आप insert करते हैं, जैसे playhead यहां पे, और अब अगर आप insert करते हैं, तो यह क्या करेगा, बिसलिए, इस clip को यहां से काट करके, इसको आगे खिसका देगा, और बीच में, जो भी आपका, जितना duration का आपका selection है, उसको insert कर देगा, देख लिए, मेरा playhead यहां प duration, 27 seconds, 23 milliseconds, यह exact duration है, for example, 20 seconds, तो अब यहां पे क्या है, अगर मैं insert करता हूँ, तो आप इसका duration देखना हूँ, सबसे पहले तो इसको cut करेगा, इसमें insert हो जाएगा, और इसका duration भी बढ़ जाएगा, तो मैंने क्या insert, और इसमें 12 seconds और add होगा, 12 seconds कैसे बता चला, यहां पे back 12 seconds पे हैं हम, तो यह add हो गया, अब हमारे project का duration है, वो यहां पे 40 seconds हो गया, तो insert जो है, वो कुछ इस तरीके से वो work करता है, आपको इस चीज़ का बस दिहान रखना है, कि playhead जहां पे होगा, वहां पे आपका यह insert हो जाएगा, next यहां पे हमारे पास option है, override का, तो override क्या है जहां पर भी हमारा playhead होगा, वहां से और जो भी duration, जो भी लंबी हम यहां पे video select करेंगे, उसके according, वो क्या करेगा, override कर देगा, automatically, और यहां पे कोई ऐसा नहीं कि खिसका देगा, आपका duration exactly 27 seconds ही रहेगा, बस override कर देगा, हाँ, अगर clip बहुत जादा बड़ी है, तो उसके according और extra space आजाएगा, तो देख लीजिए, मेरा playhead यहां पे है, है ना, और मैं इसके ओपर click करता हूँ, और यह देख लीजिए, हमारा total project का जो duration है, वो 27 seconds ही है, लेकिन बीच में इसने क्या किया, बीच में से इसने override कर दिया, जो भी पहले का footage था, उसको हटा करके, इसने यह footage डाल दिया, तो इस तरीके से जो है override हमारा walk करता है, जैसे for example में कोई दूसरा, यह ले लिता हूँ, है ना, override, 5 seconds, sorry, मैंने क्या क्या, insert किया, यहां पे override के उपर click करता हूँ, और यह 5 seconds इसने add कर दिया, क्योंकि यह क्या है, यह image है, और image जो है वो एक तरीके से, जब भी import करते हैं, हम लोग timeline में डालते हैं, तो default जो duration होता है, उसका 5 seconds होता है, तो यह हो गया हमारा override, next यहां पर हमारे पास option है, replace का, तो replace में क्या होगा, देख लिजा, मेरा playhead यहां पर है, जो भी मेरा playhead है, इस से आगे जो है, वो replace कर देगा, तो यह image है, तो यह क्या करेगा, कि full को जो है, हमारे replace कर देगा, तो मैंने इसको select किया हुआ है, है न, basically played है यहां पर, और मैं replace के उपर click करता हूँ, और यह देख लिए जाए, यहां से यहां तक यह file को इसने replace कर दिया, चुकि यह image है, तो image को हम चाहे है, जितना भी बड़ा चाहे होतना कर सकते है, वैसे तक मुझे इसको replace कर देना, इसके आगे जो है, just replace कर देना, इस footage को, तो देख लिए जी, इसका duration है, कि तना duration है, इसका 8 seconds, 8 seconds तक इसने इसको replace कर दिया, वैसे ही मेरे पास कोई दूसरी footage है, for example, यह footage है, यह 12 seconds का है, मैं इसको यहां पर डालता हूँ, जहां से भी आपको करन इधर हो, या इधर हो, जो है, वाक करेगा, तो basically आप जो है, इसको प्राक्टिस कीजए, automatically आप समझ में आ जाएगा, तो यह insert के tools है, तो यह है source monitor, basically इसका जो काम है, वो यह है, कि हम यहां पर अपनी footage को refine करते हैं, और अपने according, जो है, जितना भी हमें footage, शाहिए, एक एक section में हम लोग जो है, वो timeline के बारे में बात करेंगे, जो कि बहुत ही important है, क्योंकि timeline ही एक ऐसी चीज़ है, जिसका सबसे ज़्यादा जो है, वो use होता है, जिसमें हम लोग सबसे ज़्यादा जो है, अपना time है spend करते हैं, Guys, timeline video editing के लिए सबसे important panel है, जो भी हमारी editing होती है, किसके बाद किसको रखना है, किसको trim करना है, कहाँ पे effect डालना है, कहाँ पे transition डालना है, कहाँ पे हमें logo डालना है, कहाँ पे क्या डालना है, वो सारी चीज़े हमारी timeline के अंदर होती है, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है, कि हमें timeline के बारे में अच्छे से पता होनी चाहिए, कि कहाँ पे कौन सी चीज़े हैं, और कौन सी चीज़े कैसे work करती है, तो यह जो area है, यह हमारा timeline का area, और यहीं पे सारी creativity होती है, यहीं पे सारा amazing work होता है, जो कि final output में हमारा जो है, वो दिखता है, तो यहाँ पे काफी इसके लिए टो यहां तक हमारा वीडियो है, इसके बात कुछ पी रहे है, तो यहां तक हमारा वीडियो होगा, तो मैंने आपको पहले भी बताया है, कि यहां पे यह जो time show कर रहा है, यह क्या है, यह हमारे overall वीडियो का duration होगा, वो show कर रहा है, मतलब final output में, तो final duration जो है, बहुत ही important चीज़ है तो इसका जो position है यह exactly अभी कहां पर है वो चीज़ यहां पर शो कर रहा है यह जो time शो कर रहा है यह हमारे play hit का time शो कर रहा है और यहां पर भी जो time शो कर रहा है यह हमारे play hit का जो है वो time शो कर रहा है कि exactly हमारा play hit जो है अभी कहां पर है तो यह play hit पास यहां पर कुछ टूल्स है, कुछ को तो हम लोगों ने देख लिया था इन तीनों को, अब यहां पर कुछ को आगे हम लोग देखेंगे, और यहां पर कुछ आप्शन्स हैं, यहां पर कुछ आप्शन्स हैं, और यहां पर कुछ आप्शन्स हैं, और भी बहुत सारी यहां पे जब भी आप किसी भी media file को timeline area में लागर करके drag करते हैं तो automatically एक timeline create हो जाता है और timeline basically अगर आपने Premiere Pro in case use किया हो तो उसमें जिस तरीके से sequence होता है उसी तरीके से यहां पे हमारा timeline होता है अगर आपने after effects use किया हो तो उसमें जिस तरीके से composition होता है उसी तरीके से da Vinci dissolve में जो है वो हमारा timeline होता है तो automatically timeline create हो जाता है timeline में हम यह decide कर सकते हैं कि हमारे video का width क्या होगा height क्या होगा और frame क्या होगा लेकिन da Vinci dissolve में चुकि हमें projects में ही वो settings मिल जाते हैं यहां पे हमारे पास क्या था file and project manager इसके अंदर ही हमारे पास यह है width and height and frame rate यह दो सबसे important चीज़ है तो यह चीज़ हमने अपने project में ही basically decide कर लिया तो इसी के according automatically timeline जो है वो create हो जाता है आप चाहें तो इसे delete भी कर सकते हैं आप चाहें तो multiple timeline जो है वो create कर सकते हैं एक ही project में multiple timeline जैसे for example आपका एक project है की मुझे एक movie بनानी है तो movie बनानी है उसके लिए हम लोग एक project क्रियेट करेंगे कि movie है ना और उसके अंदर फिर हमाना अलग-अलग timeline बनाएंगे एक timeline बनाएंगे घर हम लोग song के लिए एक timeline हम लोग बनाएंगे action scene के लिए एक timeline हम लोग बनाएंगे romantic scene के लिए और जितने चाहें उतने हम लोग जो है वो timeline बना सकते हैं और हम चाहें तो एक timeline को दूसरे timeline के अंदर भी डाल सकते हैं तो अब देख लिए जैसे मैं क्या गरता हूं मैं यहां से इसको simply यह जो हमारे पास timeline है मैं इसको delete कर देता हूं इसको उपर मैंने right click किया और remove timeline और मैं इसको delete कर देता हूं तो अभी यहां भी कोई भी timeline नहीं है लेकिन जैसे मैं इसको drag करके यहां पर डालता हूं automatically timeline create होगा timeline 1 हम चाहें तो multiple create कर सकते हैं अब for example मुझे इसी में एक square video बनानी है इसी project के अंदर square video जिसमें हमें बनानी है तो हमसे बिल किया करेंगे right click करेंगे timelines create new timeline और उसके बाद यह इसका नाम है timeline 2 तो मैं इसे timeline 2 ही रहने देता हूं उसके बाद यहां पर कितना video track होगा कितना audio track होगा by default one one होता है आप इसे रहने दे अगर यह नहीं समझ में आ रहा है तो आगे समझ में आ जाएगा यह हमारे पास video track है और यह audio track है तो एक video track है और एक audio track है by default stereo sound होगा ठीक है अच्छी बात है next यहां पर हमारे पास option है use project settings तो हमारे project की settings क्या थी वीडियो का height क्या होगा width क्या होगा 19201080 और frame rate क्या होगा 24 तो वही चीज़ है अगर आप यह चाहते हैं कि project के आपकी जो settings है वही रहे तो आप इस option को mark कर देजे अगर आप चाहते हैं यहां पर format का option है इसके अंदर आ चाहिए और यहां पी जो width and height है इसको आप change कर दीजिए for example मुझे instagram के लिए video बनाने है इसी project के अंदर तो मैं क्या करूंगा मैं यहां पर इसको यहां पर मैं कर दूंगा 1080 मतलब 1080 sorry 1080 मतलब width और height जो है video का दोनों का same रहेगा तो क्या हो जो है basically 16 by 9 है मतलब width जो है इसका यह है 1920 मतलब अभी जो आप video देख रहे हैं यह course जो देख रहे है 1920 और height जो है 1080 तो यह आप देख सकते हैं यह थोड़ा सा यह चौड़ा video यह पर आप लंबा कह सकते हैं लेकिन अगर आपको square video बनाने हो तो width and height जो है वो same रहेगा यह यह basic जीज है और frame rate है यहाँ पर अब मैं क्या करता हूँ create के ओपर click करता हूँ और यह देख लिए यह हमारे square video बन गया है अब यहाँ पर यह शो कर रहे है square शो कर रहे है तो basically अब हमारे पास क्या है दो timeline है इसके उपर double click करके आप आ सकते हैं दूसरे timeline में एक हमारे पास यह normal timeline है 19201080 and दूसरा हमारे पास timeline है actually यहाँ पर मैं अगर meta data के ओपर click करता हूँ तो आप देख पाएंगे यह देख लिजे इसको मैंने select किया तो इसका जो width and height है 19201080 है और इसका अगर आप देखें तो 10801080 है है तो यहाँ से फिलाहल इसको off कर देता हूँ तो इस तरीके स आपको ध्यान रखना है कि कौन सा timeline आपका active है वरना पता चला कि आप social क्योंकि सारा हमारा एक साथ हो जाएगा ऐसा नहीं है जो भी timeline आपका active होगा वही जो है वो export होगा finally render होगा तो खेर यह हो गया timeline का कि आप multiple timeline जो है वो create कर सकते हैं अब यहाँ पे सबसे पहले हमारे प options, track height तो यह सारी चीज़ें तो सबसे पहले यहाँ पर जो हमारे पास option है वो यह है कि आप जो है एक तरीके से multiple timeline को यहाँ पर डाल सकते हैं जैसे अभी क्या है जो timeline हमारा active है जिसके उपर double click हमने किया वही active है तो आप चाहें तो एकर इस option को on कर सकते हैं और अब क्या होग timeline में switch भी कर सकते हैं और for example चलो मैं इस timeline में आ जाता हूं और मैं यहाँ पर एक वीडियो डाल देता हूं for example चलो मैं यह image डाल देता हूं okay square image है बिल्कुल फेटा आ गया इसमें और मैं आ जाता हूं back timeline 1 में और अब मैं क्या गर सकता हूं मैं इस timeline के ऊपर इस timeline को use कर सकता timeline 2 में और उसे मुझे use करना है timeline 1 में तो हम easily use कर सकते हैं simple drag करके इसको हम डाल देंगे और यह देख लिजए यह आगया हमारा इसके ऊपर है इसमें थोड़ा बहुत हमें वह walk करना पड़ेगा इसके size वगरा को लेकर के तो हम multiple timelines को यहाँ पर use कर सकते हैं तो वही option है enable disable करने तो आप चाहें तो इसको अगर आप multiple timeline के work करते हैं एक साथ तो आप इस option को on रख सकते हैं next यहाँ पर हमारे पास option है subtitle on off करने कहां तो फिलाल अभी हम लोग कोई subtitle use कर नहीं रहे तो फिलाल यह हमारा off भी रहेगा तो दिखेगा ने क्योंकि subtitle effect जो है वह हमने अभी नही यूज किया है नेक्स यहाँ पर हमारे पास है audio waveform तो यहाँ पर अभी आप देखें तो हमारे पास यह waveform शो कर रहा है अगर फॉर एक्जेंपल किसी वजह से यहाँ पर waveform नहीं शो कर रहा है तो आपको पता होनी चाहिए कि कहां से waveform शो करेगा waveform बहुत ही important है editing के तोरह अगर आप especially मेरी जैसे tutorials वगरा record करते हैं और फिर कुछ voice over वगरा डालते हैं या फिर कुछ भी आप face cam से recording करते हैं तो audio graph दिखना बहुत ही important है क्योंकि इससे आपको exactly अंदाजा मिल जागा कि कहां पर आपने बूला है कहां पर आपने cut किया है और उसी recording आप आगी की cutting वगरा भी कर सकते हैं तो यहां से आप इसको जो है वह on कर दीजे और वीव फॉर्म जो है बिसिकली वह दिखने लगेगा नेक्स यहां पर हमारे पास वीडियो व्यू आप्शन तो यह जो हमारे पास वीडियो ट्रैक है यहां पर क्या है बिसिकली दो ट्रैक है मैं इसको डिलीट कर अगर यहां पे हम लोग एक और वीजियो ट्राक डालते है Toh V2 हो जाएगा यहां पे एक और अगर हम ढालते है तो वहाँ पे A2 हो जाएका। audio ज्राक 2 रहती ऑर्डीड़ाइगा अगर ये जो वीडियो खाड़ हां हे तो अब यहां फिटिक रहा है। उस चीज की सेटिंग्स हैं तो यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर अलग अलग जो है फ्रेम शो कर रहा है तो उसी की सेटिंग्स है यहां पर तो आप फ्रेम शो करना चाहते हैं यहां पर सिंगल first frame and last frame यहां पर शुक्र कर रहा है बिल्कुल वीडियो जहां से start हो रही है तो उसका जो first frame है वो और यहां पर वीडियो जो खतम हो रही है उसका जो last frame है वो शुक्र है या फिर आपको कोई भी view नहीं चाहिए तो यह option आप जो है वो mark कर सकते हैं यह बैस्ट होगा कि आप जो है यह option यूज करें तो इसमें आप जैसे जैसे जूम करेंगे और भी डीटेल्स इसमें यहां पर आने लगेंगी तो आप देख लिए हर एक frame की details जो है वो यहां पर आ गई अभी हम बात करेंगे कि किस तरीके से आपको जो हो जूम करना है आपको जो है बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से चाहिए या फिर इसमें और भी डीटेल्स चाहिए है आपको तो वो चीज़ें जो है वो यहां पर है तो आप इन सारी options को जो है mark and mark कर सकते हैं और अपने according जो है वो जो भी perfect setting हो वो आप जो है वो कर सकते हैं नेक्स यहां पर हमारे पास है Track Heights तो यहाँ पर क्या है? हमारे पास यह है Track एक Track है, एक Track के ऊपर Layer आप कह सकते हैं अगर आपने Photoshop यूज़ किया है तो उसमें जिस तरीके से Layer वोक करता है सहीम उसी तरीके से यहाँ पर है लेकिन यहाँ पर यह है कि एक Layer के उपर आप multiple clip use कर सकते हैं यह track है single track मतलब यह आगे तक ऐसे और उसके उपर यहाँ पर अभी अपने जो है दो clip डाला हुआ तो बिलकुल आप जो है मेरी माइस कर सकते हैं तो आप अपनी हिसाप से रख सकते हैं उसके वाद जो है same way में हमारे पास यहाँ पर audio का जो है वो यह है तो यह basic options हैं आपके पास next यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बता हूँ कि अगर आपको timeline को zoom in zoom out करना हो है जैसे यह है for example अभी यहाँ पर आपको कुछ काम करना है थोड़ा सापको zoom करने की जरूरत है तो यहाँ पर simple command plus या फिर control plus minus use कर सकते हैं अगर आप mac use करें तो command और अगर आप windows use करें तो control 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 plus minus command plus minus तो plus से आप जो है准प in कर सकते हैं और minus से आप घर कंट्रोल कमांड माइनस प्लस से आप जो है Zoom in Zoom out कर सकते हैं इससे आपके time पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपका timeline जो है वह जूम हो रहा है आपके duration के उपर उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा है अब यहां पर टेख सकते हैं कि यहां पर यह audio है थो चलो हमें cutting करेंगे तो यहां से exactly option है देख लिए यहाँ पर प्लस माइनस का option है तो इससे भी आप zoom in zoom out कर सकते हैं या फिर यहाँ से भी आप जो है वो कर सकते हैं इसके पर क्लिक करके slider का आप जो है यूज कर सकते हैं और slide करने के लिए आप इस कर सकते हैं वैसे अगर आप video editing करते हैं तो मैं आपको सज्च्छ करूँगा कि आप ऐसा mouse ले जिसमें left right जो है scroll भी हो तो editing में वह काफी जादा आपके यह helpful होगा तो यह आपके पास zoom in zoom out के option है यहाँ पे कुछ option है जिससे आप जो है आपके timeline में fit हो जाएगा जो भी आपका full project है यहाँ पे इसके उपर मैं click करता हूँ और यह दिख लिए automatically यह हमारा fit हो गया जो भी हमारा clip है वो सारी चीज़े नेक्स यहाँ पे हमारे पास option है detail zoom का तो आपको कहीं पे भी zoom करना हो है आपको audio mute करना हो या पर on डखना हो नेक्स यहाँ पर आप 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 जो है और ज्यादा जूम कर सकते हैं तो यह हमारे पास timeline से related option है यहाँ पर audio से related option है आपको audio mute करना हो या पर on डखना हो नेक्स यहाँ पर हमारे पास volume indicator से related जो है वो option है अब आजाते हैं सबसे important चीज़ track के बारे में यहाँ पर हमारे पास क्या है अभी जो है फिलहाल एक video track है और एक audio track है video one and audio one हम चाहे तो multiple tracks जो है वो add कर सकते हैं लेकिन उससे पहले जानते हैं कि हमारे पास क्या क्या option है सबसे पहले यहाँ पर अगर आप देखें तो यह जो option है यह क्या है यह highlighted है यहाँ पर आप देखें तो इस थोड़े red color में जो है यह highlight है वी one and a one इसका मतलब क्या है कि यह default track है अभी आगे इसके बारे में बात करेंगे जब हम multiple track देखेंगे तो उसके साथ ही उसके नीचे जो है यहाँ पर हमारे पास lock का icon है इसका मतलब क्या है कि अगर हम किसी बी track को lock करना चाहते हैं तो हम यहाँ से इसको lock कर सकते हैं उसके ऊपर कोई भी काम नहीं होगा जैसे for example मैं इस video को lock करना चाहता हूँ कि यह हिले नहीं कहीं move ना हो कोई इससे जो है वो delete ना कर दे कोई trim ना कर दे मतलब कोई और क्या करूंगा मैं इसे lock कर दूँगा अब इस track के उपर कुछ भी नहीं होगा देख रहे हैं आप यहां से audio खिसक रहा है लेकिन वीडियो के उपर कुछ नहीं हो रहा है तो हम जो है वो लॉक कर सकते हैं किसी भी layer को next यहां पर हमारे पास जो option है वो है तो वही चीज है यहां पर disable video track मतलब क्या है यह बेसिकली हाइड हो जाएगा टाइम लाइं मोदी के गानी पर इग्जम्पल यह है तक मैं इसके उपर डाल दियो इन फ्लैंग मैंने डाल दिया यहां पे अब मुझे क्या गहां है temporary यहां पे इसको इसको हाइड करना है तो सिंपल इसके उपर हमले पर क्लिक करेंगे और यहां । अगर हमारे पास बिलिक करने लिए यह हमारे शू करने ल焦 शीठा mean नहीं है तो खेर मैं यहां पर इसको डिलीट कर देता हूं अभी देखते हैं मल्टी ट्रैक का कॉंसेप्ट नेक्स यहां पर हमारे पास यह है और यहां पास मूट है अगर आपको किसी ट्रैक को मूट करना हो जैसे मैंने यहां पर background music डाला और मुझे इस audio को रखना है बट मैंने चाहता कि इसकी आवाज आए है ना मैं बस अभी safety के लिए रखना चाहता हूं मैं इसरी move नहीं करना चाहता हूं तो यहां पर मैं बाते कर रहा हूं सबसे पहले तो इसका volume मुझे जो है वो थोड़ा कम करना पड़ेगा इसके बारे मैं आगे बात करेंगे आपको ठीक है तो मैं फिलहाल इसको mute करना चाहता हूं तो यह क्या हो जाएगा मूट हो जाएगा अब यह मेरी आवाज नहीं आ कर देता हूं अब मेरी आवाज नहीं आ रही है मैं इसको यहां से अन्म्यूट कर देता हूं तो यहां से आप म्यूट कर सकते हैं अब यहां पर एक option है हमारे पास solo का solo क्या होता है वो चीज़ देख लिए आपको पता होगा I think already तो अगर आप इसके इलावा सारे track को mute करना चाहते हैं मतलब सारे audio को इस audio के इलावा इस line के जो audio है उसके इलावा सारे को mute करना चाहते है तो आप इस option का use करेंगे solo तो इसके इलावा किसी की आवाज नहीं आएगी जैसे देख लिए अभी क्या है मेरा background music भी चल रहा है और उसके बाद जो है हमारे पास यहां पर यह वैसे ही अगर मैं यहां से इसको mute भी नहीं करता हूँ simple इसको मैं solo कर देता हूँ तो अब सिर्फ यह audio जो है वो सुनाई देगा तो यह हमारे पास यह solo option है तो इस तरहीं से आपका यह काम करता है अब आते हैं multi track के उपर उससे पहले जान लेते हैं यहापे कुछ important चीज़ अचली मैंने फिल्मोरा का जो course बनाया था फिल्मोरा का जो course available है उसमें काफी सारे लोगों को पूरा course complete करने के बाद भी confusion रह जाता है कि अगर मेरे पास multiple clips हैं वो धियान नहीं देते हैं actually multiple clips हैं उससे मुझे single video में convert करना है तो वो चीज हम कैसे करेंगे देख लीजे for example मैं मैं एक वीडियो बनाना चाहता हूं जिसमें मेरा यह शुरू में introduction होगा ओके यहां बेश्कर बढ़र है ओके आक्शली ठीक है इसको स्लाइक करके हाँ यह हमारे पास वीडियो है एक वीडियो यह हो गई अब मैं चाहता हूं कि इसकी बात जो है क्या हो हमारे पास दूसरी वीडियो स्टार्ट हो जाए मतलब अगर आपको दो वीडियो को एक साथ कमबाइन करना है सिंपल सा राज करे हमारे पास दो वीडियो उसको एक सिंगल वीडियो में करना है तो हम सिंपल क्या करेंगे पहले फर्स वीडियो को रखेंगे उसके आगे हम दूसरी वीडियो को तो I hope कि आपके मन में ये सवाल अब नहीं रह गया होगा कि 2, 3, 4, 5 वीडियो है अगर हमारे पास तो उसको हम लोग जो है वो combine कैसे करेंगे यहाँ पे यह जो वीडियो मैं use कर रहा हूँ जो भी अभी उसमें क्या है audio track नहीं है इसलिए यहाँ पे audio के उपर कोई भी चीज़े नहीं आ रही है तो अगर आपको multiple videos को एक साथ combine करना हो simple एक के बाद एक को डालते चाहिए जिसके बाद इसको भी डालना है और आप जो है उससे जब export करेंगे तो वो एक single video में convert हो जाएगा तो यह हो गया हमारा अब आते हैं multi track के उपर आप multiple track जो है वो create कर सकते है add track option है add tracks add subtitle track और यहाँ पे और भी दूसरे option है track for audio होगा ठीक है तो यहाँ पर simple आपको क्या करना है आप चाहिए तो create कर सकते है video track है हमारा create होगा है यहाँ पर जैसे आप दूसरी file को उठा करके for example जैसे आप अगर इसको उठा करके यहाँ से लागर करके इसके उपर डालते है इसके जस्ट उपर डालते है तो automatically यहाँ पर दूसरा track जो है वो create हो जाता है आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है और आप जितना चाहें उतना track जो है वो आप कर सकते हैं तो यह हो गया हमारे पास दूसरा track वैसे ही अगर मुझे background music डालना है तो मैं यहाँ से इसको मैं जो है मैं इसके जस्ट नीचे डाल देता हूं तो अब यहाँ पर क्या है हमारे पास दो video track है video 1, video 2, audio 1 और audio 2 दो audio track है तो यह basically अब हमारे पास जो है कहीं ने कहीं, दो video track कहीं ने कहीं क्या मतलब दो video track हो गया, दो audio track हो गया अब यहाँ पर यह जो option था इसके बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं अब यह जो यहाँ पर highlight है किसी विज़े से यह highlight खदम हो गया, तो इसका मतलब क्या है कि यह default layer है, जैसे for example, मैं यहाँ पर इस video को लेता हूँ, यह video मैं रे लिया अब अगर मैं इसका यूज करूँगा ना, तो यह automatically, आगया यह automatically video track 1 पर आएगा, है ना यह देख लिए, V1 है यह automatically इसके उपर आएगा, तो simple यहाँ पर यहाँ जैसे insert करते हैं, यह automatically video track 1 पर आगया, तो आप चाहे हैं, तो दूसरे को भी select कर सकते हैं, जैसे इसके उपर मैंने click कर दिया, अब अगर मैं कुछ भी यहाँ पर insert करूँगा, तो यह video track 2 पर जाएगा, देख लिए, वीडियो track 2 पर चला गया, वन पर नहीं गया, तो यह हमारे पास, यह default option जो है, वो चीज़ है, फिलहाल इन सारी चीज़ों को delete कर देता हूं, अब इस चीज़ को थोड़ा सा समझते हैं, कि यह track जो है, वो यहाँ पर basically कैसे work करता है, तो मैं इसके लिए काफी अच्छा सा example लेता हूं, और यह बहुत ही important है, काफी सारे लोग इसमें confused कर जाते हैं, मेरे पास ये एक image है, simple मैं इसको drag करके time line में डालता हूं, video track के ओपर, है न, यह मैंने डाल दिया, यहाँ पर, आपको, इसके बारे में आगे जो है, वो हम लोग बात करेंगे, और मैं यहाँ से actually single view में आ जाता हूं, है न, मैंने source monitor को जो है, वो मैंने हटा दिया, अब यह हमारे पास है, एक image, simple, अब इसके अंदर मुझे क्या करना है, टीवी के अंदर मुझे कुछ play होता हुआ दिखाना है, न, तो मैं क्या करूँगा, मैं इसके ऊपर एक layer डालूँगा, जैसे photoshop अगर आपने use किया होगा, तो एक layer के ऊपर दूसरा layer होता है, वही show करता है, मतलब, जो सबसे नीचे वाला layer होगा, वो सबसे नीचे तो इसको drag करके मैं इसके just ऊपर डालूँगा, और इसको मैं बढ़ा कर लेता हूँ यहां से, चुकि यह image है, तो इसके just ऊपर मैंने डाल दिया, लेकिन क्या हुआ कि इसका जो size है, वो same है, इसलिए इसने क्या किया, इसको ढख दिया, न, नीचे वाले layer को इसने पूरी त तरीके से ढख दिया, अब यहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं, inspector में आ सकते हैं, inspector में actually हम लोग काफी detail में आएंगे, यहां पर बात करेंगे, यहां पर हमारे पास zoom है, मैं यहां से इसके zoom को कम करता हूँ, अब देख लिए, अब यह आपको समझ में आ रहा है, यह नीचे व इसको थोड़ा सही कर लेता हूँ, resize बगरा कर लेता हूँ, इन सारी चीजों के उपर काफी detail में हम लोग अभी आगे बात करेंगे, आपको attention नहीं लेना है, कि मैं exactly अभी क्या कर रहा हूँ, बस मैं आपको अभी track का concept समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, कि क्या फर्क पड़ यह play हो रहा है, तो आपको कुछ भी videos वगरा बनानी हो, आप इस तरीके से जो है वो बना सकते हैं, किसी भी चीज़ के अंदर किसी भी चीज़ को show करना हूँ, और वैसे ही, अब मुझे for example इसके उपर अपना logo show करना है, तो मैं इसके just उपर डालूँगा अपना logo, मैं अप यहां पर यहां पर डाल लेटा हूँ, for example, यहां पर है, sorry, stretch नहीं करना है आपको, अब देख लिजे हमारे पास यह कुछ इस तरह का, यहां पर video create हो गया, तो perfectly TV के उपर यह है, उसके उपर यह है, और इसके उपर यह, अगर मैं यहां से क्या करूँ, इस logo को मैं नीचे कर दो इसके, तो automatically यह ढग जाएगा, देख लिए, क्या होता है, मैं इसको drag करके, यहां पर डाल देता हूँ, इसके उपर, अब logo ढग गया, क्यों ढग गया, क्योंकि यह इसके नीचे है, और इसके just नीचे इसलिए ढग गया, अगर मैं यहां से इसको disable करता हूँ, तो हमारे यहां पर अभी क्या है, यह selection tool है, यह selection tool on है, यह press करके, आप simple selection tool में आ से इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, जहां पर भी मन में आ रहा है, मैं इसको drag कर पा रहा हूँ, अभी हमारे पास जो है, एक perfect एक तरीके से वीडियो जो है, वो कहीं ने कहीं ready हो गया, जिसमें क्या है, यहां पर कुछ चीज़े हैं, इसके बारे में भी बात कर लेते हैं, और actually यहां पर हमारे पास कुछ और भी option से उनके बारे भी बात कर लेते हैं, फिर in tools के बारे में आगे के lesson में जो है, वो हम लोग बात करेंगे, फिलहाल मैं इस inspector को off कर देता हूँ, और मैं यहां से इस इमेज को इसके बात डालता हूँ, यहां पर देखना है, यहां पर थोड़ा से उपर करता हूँ, इस बीच में यहां पर आप धियान से देखना हूँ, जैसे मैं इसको उसके नजदीक ले जा रहा हूँ, यह automatically क्या हो रहा है, चिपक जा रहा है, तो यह snapping on है, अगर मैं इसको off कर देता हूँ, तो अब यह नहीं चिपकेगा, अब कोई magnet effect नहीं है, अब मैं इसके close भी जा सकता हूँ, जैसे देख लिए अगर आप, मैं इसको थोड़ा से zoom करता हूँ, अच्छे से थोड़ा, बहुत important चीज है, अब यहां पर देखें, तो मैं इसको कुछ भी कर रहा हूँ, यह उससे चिपक नहीं रहा है, लेकिन कुछ ऐसा हो नहीं रहा है, लेकिन अगर मैं इसको on कर दूँ, जैसे मैं उसके नजदीक जाता हूँ, यह automatically हमारा snap हो जाएगा, और यह इस तरीके से triangle जो है, वो आ जा रहा है, देख पारे हैं आप, यह triangle जो है, जोड़ यह बहुत ही important जीज़ है, for example, कहीं पे, आप कहीं पे कुछ रखना चाहते है, roughly, for example, यहां पे मुझे जो है, वो कुछ रखना है, for example, यहां पे बस मैंने इसको रखा ऐसे, यह automatically snap हो गया, यहां पे कोई gap नहीं है, यह confirm है कि यहां पे कोई gap नहीं है, लेकिन अगर हम snapping off कर द कि क्या हो रहा है, तो snapping कहीं कहीं पे, कहीं कहीं पे नहीं, ज्यादर तर cases में बहुत ही जरूरी चीज है, और कहीं पे अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं, snapping off करनी चाहिए, तो आप उसको off कर सकते हैं, तो यह हो गया हमारा snapping, next, यहां पे हमारे पास option है, link selected का, तो यहां प tracks है, मैं उनको delete कर देता हूँ, okay, नीचे से भी delete, okay, अब यह हमारे पास track है, जिसमें audio भी है, और हमारे पास video भी है, अब यहां पर यह जो option है, हमारे पास link का, तो अभी क्या है, अगर मैं यहां से किसी भी एक track को select करता हूँ, मतलब यह क्या है, बिसकी लिए link है, इस video के साथ यह जो audio track है, यह link है, तो मैं इसको click करूँ, मतलब video के उपर click करूँ, या फिर audio के उपर click करूँ, दोनों select हो जाता है, automatically, और मैं उसे move कर सकता हूँ, दोनों एक साथ जो है, वो basically move होगा, लेकिन अगर मैं यहां पर क्या करूँ, मैं इसको off कर दूँ, और उसके बाद सिर्फ हमारा यहां पर video select हो रहा है, और यहां पर सिर्फ हमारा audio select हो रहा है, तो कहीं पर अगर आपको थोड़ा सा mismatch हो गया है audio video में किसी वज़ा से recording के दौरान, तो आप उसे हलका सा move कर सकते हैं, लेकिन यहां पर जैसे आप move करते हैं, तो देख लिजए, यहां पर बता आप simple इसको पर right click कर सकते हैं, move into place और यह आपका fix हो जाएगा, तो यह आपके पास link का option है, अब देख लिजए, मैंने इसको on कर दिया, अब ही क्या हो गए, यह off है, तो single और मैंने इसको on कर दिया, तो अब क्या है, यहां पर दोनों एक साथ होगा, तो कहीं पर भी आपको link-unlink वगरा करना हो, तो आप इस option का use कर सकते हैं, next यहां पर हमारे पास है position lock, तो इससे आप सारी चीज़ों को एक साथ जो है, वो lock कर सकते हैं, पूरे के पूरे timeline को basically देख लिजे, सभी के सामने जो है, वो lock आ गया, अब इसके position में कोई भी changes जो है, वो नहीं होगा, इसक यहां पर हमारे पास flag है, और उसके बाद marker से, तो कहीं पर भी आपको flag डालना हो, आप flag डाल सकते हैं, मतरब कुछ भी, कि यहां पर for example, किसी information के लिए, आप flag डालना चाहते हैं, तो आप डाल सकते हैं, default यह color है, आप इसके अंदर जा सकते हैं, for example, red color का flag आपको डालना है, तो यह आपने select कर लिया, उसके बाद इसके उपर, जैसे click करते हैं, वीडियो के उपर जहें, एक flag, सबसे पहले तो select करना होगा, उसके बाद यह flag हमारा add हो गया, यहां पर, वैसे ही आपको कहीं पर marker डालना हो, for example, यह flag तो हमने add कर दिया, red flag, अब यहां पर for example, मुझे य लगलग color option है, और simple आप इसके उपर click कीजे, और exactly उसी जगह पे यह marker add हो किया, तो future में आकर किया, यहां पर जो भी चीज़ आपको डालना हो, वो चीज़ आप डाल सकते हैं, अगर आपको इसको simple जो है, वो delete करना हो, तो आप simple इसको select करके, और delete button जो है, वो आप press कर सकते तो इस तरीके से आप जो है, वो flag का use कर सकते हैं, तो यह था basically हमारे timeline का पूरा concept, I hope कि आपको जो है, वो समझ में आ गया होगा, क्योंकि यह बहुत ही important चीज़ है, और इसमें मैंने काफी ज़्यादा time ले लिया है, और इसकी वज़ाए यही है, कि यह सबसे ज़्यादा कह है, और यहां पर यह blade mode है, जो कि मैं काफी ज़्यादा यूज़ करता हूँ, यह जो blade है, यह मैं काफी ज़्यादा यूज़ करता हूँ, क्यों मेरी tutorial videos होती है, कहां पर मैंने थोड़ा सा cut किया है, थोड़ा सा मतलब कुछ गलत बोल दिया, उसे मुझे हटाना है, तो वो च हम लोग जो है, वो आगे देखेंगे, तो basically हमारा जो main editing का concept था, जो भी timeline, source, monitor वगएरा का concept था, वो हमारा जो है, वो यहां पर clear हो चुका है, अब finally हम लोग बहुत ही practical way में जो है, वो editing वगएरा आगे करेंगे, गाइस, इस section में हम लोग जो है, कुछ tools के बारे में बात करेंगे, जिससे हम लोग अपने footage को और refine कर सकते हैं, trim वगएरा करना हो, हम trim कर सकते हैं, split कर सकते हैं, कहीं पर कुछ unwanted part है, उसे हम लोग timeline के अंदर ही हटा सकते हैं, हम लोग rough editing जो है, rough cutting जो है, वो source monitor के अंदर ही क कर लेंगे, लेकिन final जो है, वो हम लोग जो भी refine वगएरा करना हो, वो चीज हम लोग जो है, वो timeline के अंदर भी कर सकते हैं, और उसके लिए, यहाँ पर हमारे पास trim edit mode है, और उसके बाद dynamic है, and then यह हमारे पास blade tool है, तो इन tools के सरी हम लोग जो है, वो trim वगएरा जो है, वो कर सकते हैं, तो अभी by default जो है, वो selection tool है, और हम लोग क्या कर सकते हैं, selection tool से, किसे भी clip को move कर सकते हैं, किसके बाद किसको रखना है, वो सारी चीज़े कर सकते हैं, पूरी तरह से हम लोग move कर सकते हैं, कहां पे किसको रखना है, किसके बाद किसको रखना है, वो सारी तो यह हो गया एक simple sa काम Move Tool का कि हम move कर सकते हैं Next यह An-C is supposed the solution Office सेलेक्षन टूल के जरी जो है वह हम लोग' ट्रिम वगेरा भी कर सकते हैं तो जैसे यह Review है हमारे पास यह simple 15 sec रखन आपक लिजह इसका 10omos और छी पर इसका 10ından1, And Issacurn frames जाने के लिए वो डिजाइन किया, अब यहां पर मुझे क्या करना है, for example, मेरा C वाला पार्ट जो है, वो unwanted है, मुझे इसे हटा रहा है अपने वीडियो में से, जैसे मेरे पास ये वीडियो था, इस वीडियो में मैं क्या कर रहा हूं, last में, मैं यहां से खड़ा हो करके, जै से या फिर end से, starting या फिर end के unwanted part को हटाना हो, तो उसके लिए हमारे पास selection tool है, वही काफी हमारे लिए, तो अब हम क्या करेंगे, यहां पर, simple, इसके last में आएंगे, यहां पर देख लिए, last में आते हैं, तो इसका जो icon है, वो थोड़ा सा change हो जाता है, यह इस तरीके से change हो क्लिक किया, तो यहां पर red आ रहा है, red का मतलब क्या है, इसके आगे आप नहीं जा सकते हैं, इस clip से बाहर आप नहीं जा सकते हैं, क्यों क्यों कि इस पेस नहीं है, मतलब, इस clip का duration ही इतना ही है, लेकिन हम इसको और trim कर सकते हैं, तो हमें अभी क्या करना है, C वाले और उसके बाद इसको slide करके, actually मैंने double click किया हुआ है, simple, अगर मैं single, यहां पर इसको select करता हूँ, यहां से अब मैं क्या अगर सकता हूँ, इसको मैं slide कर सकता हूँ, तो यह हमारे पास preview show कर रहा है, जब हमारा B आ जाए, तो हम यहां पर ही कर देंगे, यहां पर actually snapping on है, हमार यह क्या हो गया, C वाला पार्ट जो है, वो हट गया, तो हमने क्या किया, basic simple selection tool से, वो हमने trimming कर दी, अब for example, A वाला पार्ट भी हमारा unwanted है, शुरू में भी हमने कुछ गलत बोला है, take वगएर लिया है, तो उस चीज़ को हम अटाने है, तो simple starting में आएंगे, और यह इस तरीक on है, ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है, selection tool के जरीए जो है, वो आप यह कर सकते हैं, दूसरी चीज़, यहाँ पर for example, मेरे पास यह 123 भी है, अब यहाँ पर for example, आपके पास दो clip है, यह हमारे पास B है, और यह हमारे पास 123 है, बी में हमारे पास इधर space है, मतलब इधर हमा हमारे पास जो है, वो A है, है न, A की clip में से हमने काटा है, तो यह हमारे पास B है, लेकिन A, 1, sorry, यह जो 1 है, 1 के आगे हमारा, 1 से पहले हमारे कुछ भी नहीं है, देख लिए जो, मैं यहाँ पर बीच में लाकर के click करता हूँ, तो अब क्या है, यहाँ पर यह वाला clip शो कर हैं, simple, आप simple trim कर सकते हैं, यह देख लिए इस तरीके से trim होगा, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, basically, आपका जो यह clip है, यह automatically override एक तरीके से होता चला जाएगा, यह भी trim होता चला जाएगा, या फिर आप जो है, वो यहाँ से कर सकते हैं, इसके उपर, दोनों के उपर click करके, और simply आप slide कर सकते हैं, दोनों clip के बीच में, अब क्या हो रहा है, यह इसका starting point, मैं इसको control Z कर देता हूँ, इसका starting point और इसका end point जो है, वो दोनों एक साथ यह adjust हो रहा है, इसको अगर हम बढ़ा रहे हैं, तो इसका starting point है, वो कम हो रहा है, और यह इस तरीके से काम कर रहा ह तो यह आप basic trim जो है, इसके जरीए आप कर सकते हैं, तो यह हो गया हमारा simple selection tool, next यहाँ पर हमारे पास blade tool के बारे में सबसे पहले बात करते हैं, तो फिर से मैं क्या करता हूँ, इसको मैं delete कर देता हूँ, और उसके बाद मैं यहाँ पर आजाता हूँ, one, two, three, okay, यह हमारे प पास, one, two, and three है, पाच-पाच सेकेंड पे, अब मुझे simple क्या करना है, यहाँ से one को हटाना है, और three को हटाना है, जिर टू को रखना है, तो मैं यहाँ पर roughly इससे आ जाँगा, या फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, जे के L की का use कर सकते हैं, के से हम लोग जो है, वो stop करते हैं L से हम लोग forward play करते हैं, मतलब यह जो हो गया, forward play करना, यहाँ से, यह हो गया हमारा L, और यह हो गया हमारा J, और यह हो गया हमारा K, shortcut की है, लेकिन इसकी combination से हम और भी कुछ कर सकते हैं, अब जैसे देख लिए, for example, मैं यहाँ पे हूँ, मुझे forward play करना है, हम simple L प्रेस करें लेकिन जैसे मैं दो बार प्रेस करूँगा, यह fast हो जाएगा, और fast हो जाएगा, तो कभी आपको अगर fast forward में देखना हो, तो आप इसको दो बार press कर सकते हैं, JKL को, मतलब यह जैसे मैं backward जा रहा हूँ, मैंने एक बार और प्रेस कर दिया, एक बार और मैंने प्रेस कर दिय तो काफी fast motion में यह हमारा play होना शुरू हो गया तो L से हम लोग जो है वो forward play करते हैं और J से हम लोग backward play कर सकते हैं और K से हम लोग stop करते हैं अगर हमें ज्यादा fast यह करना हो प्ली करना हो तो हम लोग multiple time press करेंगे जैसे ज्यादा fast हमें आगे की दरफ जा रहा हो तो हम लोग L को दो बार तीन बार press करेंगे यहां पर आप देख सकते हैं 4X है ना जैसे देख लिए जे मैं press करता हूं अभी दो गुना speed से जा रहा है और हम बढ़ा देते हैं चार गुना speed से जो है वो यह जा रहा है अब यहां पर के कॉंबिनेशन से आप यहां पर frame wise जो है वो आगे पीछे जा सकते हैं जैसे आपको exact position देखना हो कि कहां पर हमारा one और two खतम हो रहा है मतल आगे बढ़ सकता हूं L मैंने press किया कि मैंने press करके रखा हुआ है और मैं L press कर रहा हूं तो एक एक frame हम आगे बढ़ रहे हैं मैं यहां से J press करके थोड़ा सा back आता हूं और double check कर लेता हूं तो basically हमारा यहां से start हो रहा है exact हमारा जो है यहां पर playhead आ गया अब यहां पर हम ल L key का जो है वो किस तरी किसे use करते हैं तो अब यहां पर हमारा playhead है simple मैंने यहां से play tool लिया और यह देख रहे हैं अब line आ रहा है point पर हमारा जो है sorry selection tool में जरूर आ जाए है अब यहां पर exactly हमारा दो से जो है यह start होगा है ना दो से start होगा तो हमने क्या किया है split कर दिया वैसे for example roughly मुझे और यहां पर okay यहां पर सिंपल देख लिए यहां पर भी स्कॉप करता हूं तो यहां में दिख रहा है okay तो basically दो यहां पर खतम हो रहा है और इसके बाद हम जाएं तो selection tool से इसे delete कर सकते हैं और यह हमारे पास सिर्फ बच गया दो तो यह है हमारे पास blade tool जिसका जो है वह आप यूज कर सकते हैं जिसे practically मैं कैसे यूज करता हूं जिसे for example यह मेरी वीडियो है okay और यहां पर मैं क्यों कि यह मेरा ग्राफ है यहां फीर बढूराओ छोटा सा बढ़ा रहा हूं ओकर तो मुझे अन्दाज है कि यहां पर बॉनना बंद किया है और यहां से मुझे स्कों किया गए कुण कर देना है अभी हमारे पास यहां रोगया एक प्रेस करेंगे selection tool में आ जांगे यहां कर चाहिए यहां से मैं बोलना शुरू कर रहूँ है तो यहां से मैं बने它 घुल से मया से चुहां से इन यो यहां से your mains протु给 ए मैंने एह धुक्स की अज़ैक्स कर सकते हैं तो यह हो हो गया हमारे पास यहां पे ब्लेड तो कहीं से भी आपको कट करना हूं जैसे पॉर इंग्जेम्पल जहां से मैं आपको प्राक्टिकली और थोड़ा एक्जेम्पल देता हूं मैंने पेपेर वांग्राब गों सकता हैं थो वे इसलिए इसलिया करना है तो मैं क्या करूंगा यहां से मैं इसको यहां कट कर दूंगा ओके यहां से मैं नया संटेंस बोल रहा हूं और फॉर एक्जम्पल यहां पर दीख लेकर लिए और यहां से मैं गाप को भी यहां जो गाप आ जाता है उसको भी आप क्लिक किजिए और बडल प्रेस किजिए और वह गाप देलीट हो जाएगा अब यहां पर देख लिए जैसे एक दो गंड़ी होती है तो उसको अब सोर्स मानिचर में रिफाइन करना बहुत मुश्किल है तो सिंपल मैं अपने टाइम डालता हूं और बस मैं प्ले करके देखत रहता हूं जहां से जहां तक जिसे मुझे यहां से यहां तक लगता है कि मैंने कुछ पकवास किया है कुछ गलत बोला है तो मैं सिंपल ब्लेट टूल लेता हूं और उसके बाद जहें मैं उसे ट्रिम कर देता हूं सेलेक्शन टूल ए और उसके बाद जहें मैं इसे कर लेता हूं और सबसे बेले तो मैं यहां पर कुछ ट्रिम कर लेता हूं इस टूल को यूज़ करने के लिए स्पेस होना बहुत ज़रूरी है इस पेस होना इन दसेंस की फॉर एक्जमपल ओके मैं आक्चली सोर्स मॉनिचर का करता हूं मैं हुआ डबल धूर्ण ओर यह मारे पास बी अब मुझे Landing सिर्फ और सिर्फ बी वाले पार्ट को कि करना है बwww. độ invisibility 525 इंशारे मुझे एक मिनिट का क्लिप निकालना है और मैंने अभी यह सोचा है इस दमें मुझे सिर्फ बी वाला पार्ट चाहिए तो मैं क्या करणुगा यहां पर I In Point और B कहां पर खतम हो रहा है पडिक सेंपल यहां पर आउट पॉइंट अब मैंने यह स्लेक्षन बना लिया और इसको ड्रैक करके मैं डाल देता हूं कहां पर टाइम लाइन क्यों हमने डाल दिया और यह वाला पूर्शन है उन्हें यह मुझे नहीं शाहिए तो मैं चाहिए तो यहां एहां से कर सकता हूं हो है ना फिर से इसको replace कर सकता हूँ लेकिन उसमें काफी परिशानी होगी लेकिन सेम उसी क्लिप में से मुझे चाहिए तो उसके लिए हम लोग जो है इस option की कर सकते हैं तो इसके उपर मैंने क्लिक किया और उसके बाद जैसे यहां पर आते हैं वीडियो के उपर जैसे मैं आता हूँ वीडियो के उपर तो यह हमारे पास कुछ इस तरह का icon आजाता है अब मैं यहां से slide कर सकता हूँ तो for example मुझे यह वाला portion चाहिए तो हम simple क्या कर सकत कर देता हूँ यहां पर चार प्रिव्यू जो है वो शू कर रहा है एक blank है क्यों ब्लैंक है क्योंकि इसके पहले कोई भी क्लिप नहीं है मैं क्या करता हूँ यहां से for example मैं ले ले लेता हूँ इसको और इसको मैं जस्ट आगे डाल देता हूँ इसके क्या करता हूँ इसके हमारे पास क्या है और मैं मुझे ये बी नहीं चाहिए, मुझे एक्च्छल में अ चाहिए था,แลcause मैं काफी सारे एडिटिंग कर लिए हैं इधर भी है हमारे पास इधर भी है, तो हम क्या कर सकते हैं commandments इसी के अंदर हम उसे slide कर सकते हैं, तो यह हमारे पास यह tool है, simple मैंने क्या क्या, इसी के अंदर slide कर दिया, आप देख लिए जो preview show कर रहा है, यह preview exactly क्या show कर रहा है, preview show कर रहा है, कि अभी यह जो जिसको मैं slide कर रहा हूं, ऊपर वाला दो जो है, वो इसका in point और out point show कर रहा है, किसके according, यहाँ पे basically यह हो गया, इसका in point, मतलब इसका starting B वाले का starting point यह हो गया, end point यह हो गया, तो इसका first frame और इसका last frame show कर रहा है, साथ ही इस वाले clip का last frame show कर रहा है, और इस वाले clip का first frame जो है, वो show कर रहा है, तो इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, कि like मेरे video में exactly हो क क्या रहा है, तो simple हम यहाँ पे slide कर सकते हैं, और पूरी तरह से मैं A को ले आता हूँ, last frame में भी हमारा दिख जाए A, okay, A हो गया, अब पूरी तरह से हमारा यह A जो है, वो आ गया, तो आप inside जो है, वो slide कर सकते हैं, यहाँ पिर आपको C चाहिए, तो यह C मैं ले आया, यह यह एक, मतलब normal सा example है, आप इसको जब practically करेंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा, कि exactly हो क्या रहा है, जिसे मैं क्या गरता हूँ, यहाँ से मैं इसको delete कर देता हूँ, और इसके अंदर मैं इसको डाल देता हूँ, इसको जास टूपर, ठीक है, इसके बाद इसको मैं डाल देता हूँ, और इसको मैं थोड़ा सा trim कर देता हूँ, जो यह मैंने trim कर दिया, फोड़ा सा, यह मैंने trim कर दिया, अपनी for example इतना है, हमारे पास, यह यहाँ से हमारी video शुरू हो रही है, लेकिन मैंने यह सुचा कि नहीं, मुझे starting वाल कर रही है computer पर, वो हमें चाहिए, तो simple हम इस tool को लेंगे, और यहां से हम slide कर देंगे, और exactly हमारा show कर रहा है कि कौन सा हमारा last frame है, कौन सा हमारा first frame है, okay, so basically यह हमने अब यह कर दिया, है ना, तो inside आप slide कर सकते हैं, अब दूसरा जो हमारे पास option है, वो है dynamic trim mode, तो इसके जर for example, यहां से अभी मैं इसको for example भी इसमें डाल देता हूं, अब यहां पर यह है, है ना, इस option को हम लोग enable करते हैं, dynamic trim, same यह काम करता है, जैसे यह है, inside हम slide कर सकते हैं, same उसी तरीके से यह भी काम करता है, लेकिन इसमें क्या है, कि आपको खुद से slide करने की जरूत नहीं है, आप बस play कर दीजे, और जहां पर आपको सही लगता है, वहां पर stop कर दीजे, तो मैं इसको highlight करता हूं, और मैं यहां पर क्या करता हूं, मैं यहां पर क्लिक करता हूं, यह clip हमारा selected है, मैंने इसके उपर click कर दिया, यह yellow से highlight हो गया, dynamic, और मैं यहां पर L प्रेस करता हूं, यह automatically slide हो रहा है, मतलब automatically नहीं हो रहा है, मैं keyword प्रेस कर रहा हूं, तो हो रहा है, तो आप इस तरीके से dynamically कर सकते हैं, जहां पर भी आपको सही लग रहा है, आप preview में देखते रही है उपर, जहां पर भी आपको सही लग रहा है, यह perfect है, simple आप K press कर देजे, और done, वो चीज हो गया हमारा यहां पर, सीम चीज है, बड़ यह है कि आपके पास अगर लंबी वीडियो है, तो आप simple play करके उसे देख सकते हैं, और जहां पर आपको सही लगता है, उस position पर आप स्टॉप कीजिए, और वो चीज आपका यह तो यह था हमारे पास टूल, आप खुद से practice कीजिए, आपको जो हो automatically चीज़े समझ में आ जाएंगी, जब तक आप practice नहीं करेंगे, आपको चीज़े समझ में नहीं आएंगी, और यह जो image है काफी interesting सा, यह मैंने किसी वज़ा से रखा है, जो कि आपको मैं colored grading के अंदर, जो है वो मैं बताऊंगा कि DaVinci Resolve कितना powerful software है, colored grading के मामले में, तो खेर, अब आगे के lesson में हम लोग जो है, वो basic transition effects वगरा देखेंगे, उसके बाद फिर जो है, थोड़ा सा और advanced way में जो हम लोग जाएंगे, गाइंस, inspector panel में हमारे clip से related जो है, वो सारी settings होती है, सारी properties होती है, हमारे timeline में जो हमारा clip है, वो हमारे video में कहां पे होगा, कैसे होगा, उसका position क्या होगा, कितना zoom होगा, कितना rotate करेंगा, वो सारी चीज़े हम लोग जो है, inspector panel से change कर सकते हैं, decide कर सकते हैं, तो simple मेरे पास ये एक footage है, जो कि मैंने अपने timeline में डाला हुआ है, और ये हमारे program window है, और ये हमारे पास option inspector का तो, इसके पर जैसे click करते हैं, तो अब यहाँ पर ये जो clip selected है, इससे related सारी properties, सारी settings जो है, वो यहाँ पर शो कर रहा है, तो यहाँ पर ये जो है, ये एक image है, तो उसी हिसाब से यहाँ पर, basically image और video दोनो, यहाँ पर video editing software में, सेम तरीके से जो है, वो work करता है, सेम तरह की properties होती है, difference इतना होता है, कि video के अंदर जो है, वो audio होता है, मतलब सरूरी नहीं है, लेकिन basically video and audio, sorry image जो है, वो दोनों सेम तरीके से work करता है, तो video की property हो, या फिर image की property हो, दोनों सेम होंगे, तो अब यहाँ पर, अगर आप देखें, तो हमारे पास काफी सारे option है, अचली यहाँ पर, हमारे पास सबसे पहले transform है, मतलब position, scale and rotation, यह सारी चीज़ें जो है, वो यहाँ पर है, next यहाँ पर हमारे पास cropping है, किसी भी image को, अगर हमें cropping करना हो, वो चीज़ हम कर सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास dynamic zoom का option है, हमारे पास composite है, उसके बाद stabilization है, lens correction and redime and scaling है, same कुछ चीज़ें जो है, वो यहाँ पर आपको मिल जाती है, यह जो हमारे पास option है, तो अभी क्या है, यह transform है, इस arrow की उपर अगर आप क्लिक करते हैं, तो नीचे आपको जो है options मिल जाते हैं, जैसे कि transform है, crop करना हो, crop आप कर सकते हैं, dynamic zoom है, open effects overlay, fusion overlay, यह सारी चीज़े जो है, वो advanced है, फिलहाल यहाँ पर आपके लिए जो है, यह दो चीज़े हैं, तो transform, तो मैं फिलहाल यहाँ पर अगे, so basically मैं फिलहाल यहाँ पर इसको off कर देता हूँ, simple इसको off करना हूँ, अब off कर देज़े, single click करेंगे मदलब, तो यह off हो जाएगा, तो अब यहाँ पर देख लिजे, यह हमारे पास zoom, zoom basically यहाँ पर scale हुआ, अगर आपने Photoshop यूज़ किया, अगर आपने Premiere Pro या दूसरा software यूज़ किया, तो इसमें scale होता है, लेकिन DaVinci Resolve में इसको zoom बोला जाता है, तो X and Y है, और यह दोनों क्या हैं, बिजी लिए link है, तो अभी अगर मैं यहाँ से scale इसका कम करता हूँ, तो यह दोनों एक साथ change होगा है, X की value भी और by की value भी क्यों, क्योंकि यह link है, अब देख लिएज़े, मैं यहाँ से इसको छोड़ा गरता हूँ, तो यह क्या हो रहा है, दोनों की value जो है, वो एक साथ change हो रही है, तो यह क्या हो रहा है, तो इसके उपर click करके, उस value को आप reset कर सकते हैं, पूरे के पूरे properties को, जैसे ही transform है, इसकी पूरे properties को reset करना हो, तो यह हमारे पास यह icon है, जिसमें plus लगा हुआ है, मतलब यह पूरे के पूरे properties को, यहाँ पर जो भी चीज़े हैं, इस section में, उसको reset कर देगा, तो इसके उपर आप click कर सकते हैं, separate value के लिए, इसके उपर आप reset कर सकते हैं, तो यहाँ से आप zoom in, zoom out जो है, वो कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर हमारे पास position है, आप position change कर सकते हैं, एक सनवाई का, दूसरी चीज़, यहाँ पर एक और चीज़, अगर मैं इसको unlink कर देता हूँ, तो दोनों फिर separately walk करेगा, तो हमारे image जो है, वो basically stretch हो जाएगा, से देख लिजे, यह अब क्या हो रहा है, stretch हो रहा है, simple egg value जो है, वो walk कर रही है, वैसे हमारे पास यह है, तो यह इस तरीके से single egg value जो है, वो walk करे, मैं फिलाल इसको reset कर देता हूँ, और इसको मैं यहाँ से link कर देता हूँ, next यहाँ पर हमारे पास जो है, वो rotation है, तो यहाँ पर अगर मैं इसका scale कम करूँ, और यह simple rotation है, rotate हो रहा है, बट यह क्या है, अभी basically यहाँ पर अगर आप ध्यान देंगे, तो यह center से जो है, वो कहीं न कहीं rotate कर रहा है, आप यहाँ से चाहिए, तो anchor point change कर सकते हैं, मतलब किस point से वो rotate करेगा, तो यहाँ से अगर मैं anchor point change कर देता हूँ, तो अब यहाँ पर आप देखें, तो यह अलग point से जो है, वो rotate कर रहा है, है ना, तो यह हो गया हमारा anchor point, जिसके जरी हम यह कर सकते, मैं पिलाल इसको भी reset कर देता हूँ, उसके बाद हमारे पास यह pitch है, देख लिए इस तरह का कुछ 3D type effect, अगर आपको दिखाना हो, तो आप जो है, यह दिखाना हो, मैं इसका scale थोड़ा जगम करता हूँ, और उसके बाद इसका position मैं, यहाँ पर कही पर side में लगा देता हूँ, और इस तरह का हमारा frame हो, तो easily हम लोग जो है, इसके जरी हम लोग यह कर सकते हैं, next, यहाँ पर हमारे पास option है, कि मैं इसको भी कर देता हूँ, सारी चीज़ों के अच्छली सारी properties को मैं यहाँ पर reset कर देता हूँ, next, यहाँ पर हमारे पास है flip का option, तो simple आपको flip करना हो, आप flip कर सकते हैं, यह हमारा video इमीन जो है, वो flip हो जाएगा, तो अभी क्या है, by default hand इधर था, इसको मैंने flip कर दिया, इधर से आगया, वैसे अगर आपको, यहाँ पर vertical horizontal है, तो यह आपको इस तरीके से करना हो, तो यहाँ से आप flip कर सकते हैं, तो यह सारी आपके पास flip की options है, transform की option है, इसके अदर यह सारी चीज़ें आपको मिल जाती है, तो simple अगर आपको reset करना हो, आप reset कर सकते हैं, next यहाँ आप हमारे पास cropping है, अगर आपको cropping करना हो, तो आप जो है वो group कर सकते हैं, कहीं पर कुछ भी ऐसी चीज़ हो, जिसे आपको cropping करके डालना हो, तो आप cropping कर सकते हैं, तो उसके लिए यहाँ पर भी आपको option मिल जाते हैं, तो अब क्या है basically, यहाँ से हम cropping कर सकते हैं, इतना ही मुझे कहीं पर वीडियो में show करना है, तो अब यह क्या है, हमारे पास यह इतना हो गया, आपको यहाँ पर options मिल जाते हैं, X and left and right कहीं साब से, top and bottom, जो भी आपको cropping करना हो, वो चीज़ आप यहाँ भी कर सकते हैं, softness कितना होगा, जिसे जिए मैंने ग्रूप किया, तो अब क्या है, इधर की तरफ हम आएंगे, तो inside softness होगा, बाहर की तरफ जाएंगे, तो बाहर की तरफ softness होगा, मतलब अभी क्या है, अगर यह softness नहीं है, तो बिल्कुल hard shape है एक तरीके से यह, लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ पर हम feather apply कर सकते हैं, softness जो है, वो हम apply कर सकते हैं, लेटीना image position, यह हमारे पास cropping के option होगा, वैसे हमारे पास क्या है, dynamic zoom है, तो हम zoom वगएरा कर सकते हैं, मैं यहाँ पर इसको reset कर देता हूँ, और इसको भी, मैं cropping को भी reset कर सकता हूँ, यहाँ पर हमारे पास dynamic zoom है, वो option भी, यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, तो यह हमारे पास dynamic zoom है, तो simple सा zoom effect, अगर हमें दिखाना हो, तो हम यहाँ से दिखा सकते हैं, तो यह देख लिए, यह हमारे पास यह है, मैं इसको zoom कर देता हूँ, for example, यह मुझे इसको उपर इसको zoom करना है, तो अब जैसे यह video play होगा, देख लिए इसको zoom out हो रहा है, वैसे ही हम चाहें तो इसको छोड़ा कर सकते हैं, जैसे कि मैं इसको छोड़ा कर देता हूँ, for example, मुझे lips के उपर focus करना है, और video जैसे start हो, और यह इस तरीके से पहले इस तरीके से हो, और फिर यह lips के उपर focus हो जाए, क्लिप आपकी जितनी बड़ी होगी, उसी हिसाब से उतना time लगेगा यह, आप देख लिए यह इस तरीके से zoom हो रहा है, है न, छोटी क्लिप है, तो आपका fast होगा, है न, यही हमारे पास यहाँ पर dynamic zoom है, उसमें भी आपके पास कुछ style है, is in, is out, smooth way में, in होगा, out होगा, देखे इस तरीके से, यह आपके पास कुछ option है, फिर आप चाहें तो यहाँ पर swap भी कर सकते हैं, simple, सीधा उल्टा, जो भी आपको करना हो, वो चीज़ आप कर सकते हैं, जैसे कि मैं इसको यहाँ पर डाल देता हूँ, और अभी जो हमारा एनिमिशन है, वो क्या है, कुछ इस तरीके से, अगर हमें इसको ठीक उल्टा करना हो, तो हम यहाँ पर उल्टा कर सकते हैं, अभी हमारे पास, यह कुछ zoom effect है, simple, easy way में अगर आपको zoom करता हूँ, तो यहाँ से आप कर सकते हैं, नेक्स यहाँ पर आपके पास composite है, और यह कुछ हमारे पास advanced option है, तो अब आज है थोड़ा सा practically इस चीज़ को देखते हैं, मैं इसको क्या गरता हूँ, यहाँ से delete करता हूँ, फिर से मैं इसको ले लेता हूँ, अचली, फिर से मैं ने इसको ले लिया, और मैं यहाँ से composite, डाइनमिक जो है, मैं यहाँ से इसको हटा देता हूँ, मैं इसको off कर देता हूँ, अब यह हमारे पास footage है, fit मैं कर देता हूँ इसको, fit, अब मुझे क्या करना है, मेरे पास यह है Indian flag, मैं आपको practically दिखा रहा हूँ, मैं इसको just इसके उपर डाल देता हूँ, यह मैंने डाल दिया, यह कुछ इस तरीके से है, अब मुझे क्या करना है, इसके गालों के उपर, बिसीकली मुझे क्या करना है, इसके गालों के उपर, मुझे इस flag को जो है, वो set करना है और यहां पर एक problem यह है कि इसका background है वो white है मुझे उसे भी remove करना है और थोड़ा बहुत rotation, position, scale सब कुछ जो है यहां पर हमें use करना है तो मैं फिर से इसको डाल देता हूँ यहां पर और उसके बाद आ जाते हैं यहां पर transform में सबसे पहले पर इसका scale जो है वो मैं कम करता हूँ, zoom जो है वो मैं कम कर देता हूँ तो यहां से मैं इसको क्या करूँगा, क्या करूँगा और मैं चाहूँ तो यहां पर on screen भी मैं यह सारी चीजे कर सकता हूँ जैसे यह है, यह हमारे पास क्या है, यह हमारे पास transform है, यह सारी properties एक साथ यहाँ पर दी गई है, तो आप देख लीचे कैसे हम उसका use करेंगे, तो हम यहाँ से simple किसी भी corner से इसको stretch करेंगे, इसका जो है basically यह link रहेगा, किसी भी corner से अगर हम लोग करेंगे, किसी भी side से अग link हो जाएगा एक तरीके से है ना, तो अगर आपको इसका aspect ratio maintain रखना है, जो कि आपको हमेशा रखना चाहिए, तो आप corner का use करेंगे, लेकिन कहीं पर जरूरत है, थोड़ा बहुत यह करणी की जरूरत है, तो आप side वाला use करेंगे, ठीक है, ओके, next हमारे पास यहाँ पर है बिल्कुल center से जो है, वो rotate होड़ा है, center से rotate होड़ा है, अब यहाँ से मुझे for example, मुझे इसको rotate करना है, इस point से, यहाँ से, तो मैं क्या करूंगा, इसको टाहदर के, मैं राल दोंगा यहाँ पर, ओके, और अब मैं इसको rotate करूंगा, ओके, position मैं इसका थोड़ा सा उपर कर और यह हमारे पास rotation, अब देख लिए यह उस points जो है, वो हमारा rotate हो रहा है, तो इस तरीके से आप जो है, anchor point को shift कर सकते हैं, next यहाँ पर हमारे पास, जो है, यह option है, okay, यह आप भूल चाहिए अभी फिलाल, इसमें, यह हमारे पास flip का option है, flip हम कर सकते हैं, इसको simple, यहाँ से मैंने किया, इसको उल्टा मैंने कर दिया, यह flip हो गया, है न, और अगर उल्टा हमें करना हो, यह हमारे इस तरीके से flip हो गया, तो इस तरीके से हम लोग जो है, simple, स्ट्रांसफॉर्म का जो है, वो use करेंगे, लेकिन हम लोग पूरी तरीके से practically यहाँ पर use करेंगे, तो यह क्रोपिंग यहाँ पर नहीं चाहिए, डाइनमिक जूम हम लोगों ने देख लिया, यहाँ पर हमारे पास है composite, composite mod क्या है, यह basically आपका blending mod है, अगर आपने फोटो शॉप अगरा यूज़ किया, तो blending mod जिस तरीके से walk करता है, मतलब जिस तरीके से walk क्या करता है, same वही चीज उससे पहले कहाँ पर हमारे पास है नीचे opacity, opacity क्या है, basically transparency, अभी क्या है, so नीचे इस लड़की के ऊपर जो है, यह हमारे पास यह है, flag है, और उसकी वज़ो से क्या हो रहा है, कि नीचे का कोई भी part हमें नहीं दिख रहा है, लेकिन transparency से, opacity से, opacity basically transparency होता है, अगर 100% opacity है, बिल्कुल 100% visible है, 0% transparency है, अगर हम इसको 0% करनेंगे, मतलब 100% transparent है, यहाँ पे देख लिजए, अब थोड़ा सा visible हो रहा है, तो यह opacity है, तो कहीं पे आपको हलका सा view करना हो, जैसे हलका सा show करना हो, जैसे कहीं पे भी हम water mark लगाते हैं, तो उसको full हम नहीं लगाएंगे, उस deposit mode, जो कि basically blending mode कहते हैं हम लोग इसको, यहाँ पे हमारे पास add है, अब यहाँ पे actually इसका कुछ खास ही नहीं, जो आपके लिए suitable हो, वो आप apply कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे दो option जो है, जैसे कि darken और add है, darken हमेशा क्या करता है, जैसे मैं darken apply करता हूं, तो यह हमेशा क्या करता है, कि यह आपके dark part को रखता है, और white को remove कर देता है, darken white को remove कर देता है, मतलब सिर्फ और सिर्फ dark को रखता है, लेकिन add जो है, ultra गाम करता है, add आपके light part को रखता है, और dark को जो है, वो basically remove कर देता है, कही नहीं कहीं यहाँ पे अगर आप देखें, तो यह white को रख र लेता हूं चलो मैं यहां से टूल ले लेता हूं मुझे इसके ओपर अप्लाएगा नहीं तो थोड़ा सा ताकि वो जो इसका बॉर्डर था वो सिर्फ यह हो जाए तो यहां पर आपके पास कोई ऐसी चीज़ हो जिसका बाक्राउंड कर ब्लाक हो तो वहां आप कौन सा यूज़ करेंगे और कोई ऐसी चीज़ हो जिसका बाक्राउंड कर वाइट हो तो वहां पर आपको एक और एक्सेंपल दिखा लेता हूं इसके जस्ट ऊपर मैं डाल देता हूं यह वीडियो की वीडियो है मेरे पास फाइर वॉक्ट मैं इसको थोड़ा सा ट्रिम ब्लाक बाक्राउंड जो था वो रिमूव हो गया है ना काफी इंट्रेस्टिंग चीज़ और यह फाइव ओक हमारे पास आ गया तो आप इंटरनेट से काफी सारे इफेक्ट्स इस तरह के डाउंलोड कर सकते हैं जिसमें ब्लाक बाक्राउंड हो या फिर वाइड तो इस तरह से आप फ्राउंड करेंगे जैनेक्स यहां पर आपके बाक्राइशन अरहें अगर आपका श्यक है फूटेज है तो उसे आप यहां से स्टेबलाइज कर सकते हैं तो यह चीज़े आपको समझ में आ गया और काफी इंट्रेस्टिंग सा प्रॉजिक्ट्ट भी ह हमारा बन गया है इसके गालों के ऊपर है ना इसको थोड़ा सा और हम लोग जो है वह स्केल कर सकते हैं थोड़ा बहुत पोजिशन अगर हमें सेट कर सकते हैं तो यह हो गया हमारे पास यहां पर एक लिए इंपोर्डेंट ऑप्शिन है स्टेबलाइजिशन जो कि मैं आपको अब बता देता हूं तो मेरे पास यहां पर एक फूटेज है यह फूटेज है यह एक्चल में क्या है थोड़ी शेकी फूटेज है यह शेक कर रहा है अगर आप इसको ध्यान से देखें यह शेक कर र से जो है वो फिक्स कर सकते हैं तो आप देख लीजिए यह हमारे पास फुटेज है इसको मैंने स्लेक किया आप पहले देख लीजिए इसको यह है शेक कर रहा है अब मैं सिंपल क्या करता हूं यहां पर क्लिक करता हूं और इसमें थोड़ा सा थाइम लग सकता है आपके अब देखिंगे यह काफी smooth हो गया पहले जो हो रहा है वह शेक कर रहा था जिसे यहां से इसको आफ करता हूं किसी भी चीज को आप यहां से on-off कर सकते हैं अभी यहां पर देखें before शेक कर रहा है अभी थोड़ा इसको apply करने के बाद थोड़ा smoothie हो गया यह काइब कर सकते हैं मिलंद भी आप से इसकी से इसे मतलब बार बार यह करके देख लिए किसमें ज्यादा बेथर लग रहा है वैयू को आप ट्वड़ा से सकते हैं है ना तो यह आपका बिसिकली लॉक रहेगा तो यह हमारा था बिसिकली इंस्पेक्टर अभी यहां पर हमारे पास और यू से रिलेटर भी ऑप्शन है चुकि यह हमारे क्या था वीडियो था अगर हमारे यह ओडियो होता है और एकज़ंपल ओके तो वीडियो ट्रैक पर पीजैनी डालते मैं वही गप्र गोड़ियो का तो इस चीजे आपको दिता हूं देखना है देख लिए देखना है आप सम्म तराइम सिर्फ और्डियो को डालना चाहेंगे यहां पे लेकिन वहां पे नहीं सकता है यह आदियो पर ही आपका जो है वो डालेगा यह चीज आपको देहान लगना है यहां पर हमारे पास एक्जेंपल यह ओडियो है अगर हमारा वीडियो होता है ऐसा वीडियो जीसमे और वीडियो दोनों है तो वीडियो की आपशन भी हाई- Unix होते हैं तो इसमें हमारे पास क्या है वॉल्यम है सिंपल खागा सकते हैं बढ़ाना बढ़ा सकते हैं आप अथे उसके बाद पेस है को दिश्ण कर सकते हैं तो नौ्मल है इसको धीशलु जेस्ट करता हूँ normal मैं यसको प्रेस्ट देखते हूं अग agreeing कーム ल्हेंद इनफूर में मिल जाओते हैं तो और यूब को आप यहां से बढ़ा सकते हैं कि यहां से दिखेंगे तो हैं यहां पे यह यह लॉयन है हलका चाहिभध इस LIKE बढ़ा सकते हैं लंक से बढ़ है फखिसे नियुक्त सकते हैं कि वाल्यूम की वाल्यू भी बढ़ रही है घच रही है वैसे यहां पर हमारे पास एफेक्ट्स है कोई भी एफेक्स अप्लाई करेंगे तो वह चीज हम यहां साइडिट कर सकते हैं ट्रांजिशन ना इमेज यह आप्शन्स नॉमली इस तरह की जो आपको fcpx में द इसे रहे जो भी सेटिंग सेटिंग समीं वो सारी यहां पर होंकि यहां से हम उससे चैंज कर सकते हैं अब जैसे देखें मेरे बहलने पास यह वीडियो क्लिप है जो यह वीडियो है। इसमें क्या है मारे पास video भी फिशन भी एंट audio options भी लाइए अगर यहां से मैं इसको कट करके यहांपे कुछ effect में apply कर देता हूँ for example में effects में आ जाता हूँ and transition effects में apply कर देता हूँ ऑभी हावे हमारे बास transitions भी highlight हो गया अभी हमारे बास files है simple properties देखना हो तो ट्रांजिशन एफेक्स अप्लाई करेंगे तो एफेक्स आजाएगा यह था हमारा इंस्पेक्टर पैनल जो कि बहुत ही इंपॉटन्ट है और यहां पे आपको सारे क्लिप्स की सेटिंग्स मिल जाती है फिर से मैं एक कोई प्रोजेक्ट बनाता हूं जो कि मैं ट्रांस्फॉर्म में आ जाता हूं और मैं यहां से कॉर्णेट से स्को मैं स्ट्रेच कर देता हूं और मुझे फॉर एक्जेंपल एक कुछ यह फ्रेम रखना है अलाइनमेंट पॉपिक्ट होने चाहिए तो यह हमारे पास यह हो गया आक्शली जैसे यहां पर यह टाच होत करना है तो मैं इसको ड्राइक करके सुपर हैं डालातेट हूं इसा ओपर मैं रखतना कष्चोरा करना है यह मैंने इसको छोटा कर दिया और इसका जो पोजिशन है वो मैं यह कर दूँगा अब यहां पर मेरे पास क्या है इसको थोड़ा सा अलिंक करने की जरूरत है अलिंक कर ले दा हूं मैं इसको और उसके बाद एक्स वाई एंड पोजिशन हम लोग on screen भी कर सकते हैं लेकिन हम चाहें तो यहां से भी कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं और यहां पर यह जो icon दिख रहा है यह diamond का icon जो दिख रहा है यह actually हमारा animation का icon है तो यह काफी interesting चीज़ है जो कि आके अब ही हम लोग देखेंगे वैसे मुझे लग रहा है कि यह course काफी ज्यादा बड़ा होने वाला है क्योंकि मैं काफी ज्यादा अच्छे से explain करने की कोशिश कर रहा हूं और इसी चक्कर में इस वीडियो का जो duration है वो हमारे बढ़ जाएगा तो अब यह हमारे जो है टीवी के अंदर फिट हो गया ठीक है तो इस तरीके से आप जो है बीसिकली इंस्पेक्टर पैनल का यूज कर सकते हैं और किसी भी वीडियो के अंदर किसी को भी फिट करना हो यहां पर अब हमें कुछ भी लगाना हो लेकिए फ्लाग लगाना हो गई यहां जाएंगे क्वाज़ तो इसको मैं क्या करूंगा का जो है कि लूग टोब कर लेता हूं मैं तो इसमें थोड़ा सा जो है निसका खराब है दिए आल गए दो के यहां पर यहांपे कमपोसिट में आ जाएंगा हम लोग और इसमें कर देंगे डार्कन और यह हमारा जो है एक तरीके से लोगो आ गया अगर पैसिटी हमें कंट्रोल कर देंगे इसका पोजिशन स्केल ओओ यह हमारा जो सॉफ्ट्वेर है वो ग्रैश कर गया खेर कोई नहीं यह था कि हम किस तरीके से जो है वो इंस्पेक्टर पैनल का यूज करेंगे कि आपको सारी क्लिप्स की प्रोपोटीज मिल जाती है और उससे आप बहुत हैं अमेजिंग एफेक्स वगएरा जो है वो क्रियेट कर सकते हैं क्रांजिशन एफेक्स से हम अपने कट कर सकते हैं और इसको इंट्रेस्टिंग मआ सकते हैं被 इसको इंच्रस्टिशिग搞 आंसे जैसे आपने एक शॉआइच या फिर आपने ज्याइड वीडियो बना ή pak हैं पर नहीं टेक ली आपने वीडियो की दोरान अब वहां डारिक जंप कट हो तो वह अच्छा नहीं लगेगा जैसे कि for example यह मेरी एक वीडियो है और यहां पर for example मैंने किसी वज़ाए से cut लगाया okay so अभी यह video basically smoothly चल रही है है ना smoothly चल रही है okay जादा volume नहीं करना मुझे मैं यहां पर किसी वज़ा से cut लगाता हूँ और बीच में से unwanted part को जो है वो मैं हटाता हूँ simple B press करूँगा और यहां से यहां तक मैंने cut लगाया मैं A press करता हूँ और इसके बाद जो है वो मैं delete कर दूँगा और इस black space को भी मैं delete कर दूँगा अब यहां पर अगर आप देखें दिहान से तो यह jump जो है वो feel हो रहा है और यह जीज बहुत गंदा लग रहा है बहुत अन्प्रोफेशनल लग रहा है तो ऐसे हम लोग जो है वो transition effects के जरीए जो है वो चुपा सकते हैं तो basically एक video खतम होकर के दूसरा video एक clip basically एक clip खतम होने के बाद दूसरा clip इनके बीच में क्या animation होगा किस तरह का transformation होगा किस तरह का transition होगा वो चीज हम लोग जो है वो transition effects से decide करते हैं तो चलिए देख लेते हैं हमारे पास यह है effects library इसके उपर मैं click करता हूँ और मैं media pool को यहां से हटा देता हूँ अब यह हमारे पास है effects library यहां पर हमारे पास है toolbox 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 के अंदर हमारे पास यह है video transitions आपके पास audio transition भी है normally cross fade fade out fade in है तो वीडियो transition वीडियो transition में आपको बहुत सारे जो है वो transitions में जाते हैं तो देख लिए यह हमारे पास किस तरह का आप review करके भी देख सकते हैं ना देख लिए इस तरीके से change होगा first video ऐसी होगी है ना इस तरीके से जाएगा और इस तरीके से change होगा यह हमारा सबसी popular है cross dissolve है ना इस तरीके से यह change होगा उसके बाद यह हमारे बास dip to black काफी सारे जो है आपको में जाते हैं शेप बेस पे चुकि यहां पर क्या है same video है same ही चीज है तो बहुत जादा difference आपको देखने को नहीं भी लागा है जैसे यहां पर आते हैं इसको मैं select करता हूँ इस तरीके यह change होगा यह पहले यह वीडियो है यहां पर देखने जब सिंपल यह cut होगा like change होगा तो directly change हो रहा है तो हम इसके बीच में transition effect डाल सकते हैं यह है तो simple आप इसके उपर scrub करते हैं तो यह effects आपको देखने को जाएगा तो इससे आप directly जो है वह आप अपनाई कर सकते हैं तो यह cross dissolve, simple आप इसे drag करके है ना और आप आ सकते हैं यहां पर यह हमारे पास option तो मैं यहां पर सबसे पहले तो थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूं ताकि मैं आपको अच्छे से दिखा सकूं और okay मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर लेता हूं अब यहां पर क्या हो रहा है यह video ह हमारे यहां पर खतम हो रही है दूसरी स्टार्ट हो रही है तो अभी क्या है simple jump जो है वो फील हो रहा है अब इनके बीच में transition effect डाला है मैं यहां से cross dissolve effect जो है को छोड़ देना है हो गया यह हमारा transition effect apply हो गया अब मैं यहां पर video को click करता हूं आप देख लिए effect यह कुछ इस तरीके से यह हुआ है ना तो यह हमारे पास apply हो गया same अगर आपको delete करना हो तो simple यहां पर जैसे मैं click करता हूं यह देख लिए highlight हो गया आप delete button press किचे और यह है ना मैं इसको किसे center में डाल देता हूं और अब यहां पर आप इसका duration वगयरा जो है वो change कर सकते हैं तो जैसे आप इसको select करते हैं और inspector में आते हैं तो आपको transition effect जो है वो दीख जाएगा तो transition में हमारे पास कौन सा effect अभी cross dissolve है आप यहां से भी चाहिए तो change कर सकते हैं यहां से भी duration change कर सकते हैं यह total जो हमारा transition effect होगा यह कितने second का होगा तो हम यहां से बढ़ा सकते हैं यहां से भी बढ़ा सकते हैं यह automatically time line में हमारा बढ़ रहा है तो अब मैंने काफी लंबा इसको कर दिया देख लिए जब यह काफी slow होगा अगर हमें fast करना हो तो हम इसको slow कर देंगे like इसको कम कर देंगे duration कर देंगे तो अब यह क्या होगा काफी fast होगा तो इस तरीक से आप जो है time control कर सकते हैं उसके बाद यहां पे भी आपके पास alignment का option start में डालना है center में डालना है लास्ट में डालना है वो चीज़ से उसके बाद यहां पे हमारे पास angle है कि आप आप अप्लाई करेंगे तो उस चीज़ का है next यहां पे बदल यह जो कुछ option है ना यह actual में आपके effects के according होगा हर एफेक्ट में अलग-अलग option होगा alignment के उसके बाद clockwise, Borders यह सारी चीज़े जो है हर इसमें अलग-अलग होगा देख लिए बारस आप अपलाई कर सकते हैं clockwise, anti-clockwise उसके बाद जो है angle क्या होगा है ना वो चीज़ आप यह कर सकते हैं feather आप अपलाई कर सकते हैं इस तरीके से हैं तो यह अलग-अलग transition effects के according यहां पे हमारे पास in ratio है reverse करना हों reverse कर सकते हैं उसके बाद जो है animation in or out like for example in or out मैं कर देता हूं यहां पे आप ग्राफ भी देख सकते हैं जैसे देख लिए जो मैं इसको थोड़ा सा ही करता हूं तो यहां पे आप इसका graph देख पा रहें यह हमारा graph है यह इस तरीके से ऐसे करके ऐसे तो यह animation का pattern है जो कि अगर आप की frame animation में जाएंगे तो वहां पे आपको यह चीज़ देखने हो इससे आप जो है थोड़ा सा look change कर सकते हैं animation का यह हो गया हमारा transition effect तो यह चीज़ हम लोग क्या करते हैं अपने videos के दर्मयान में डालते हैं तो जो भी effect आपको अच्छा लगत effects हैं जो कि आपको इसके अंदर मिल जाएंगे तो काफी अच्छे-च्छे effects है इस तरह का आपने देखा होगा आज के रिर में काफी ज्यादा जी चलना है यह fast जोड़ा सा पास जा रहा है इस तरह के से पास जोब आपको अप्लाई करना हो आप अप्लाई कर सकते हैं एक य हम नहीं करना हो कि आपको हर कट पे अलग-अलग डालनना है आपको ऐगी transition को multiple time use करना है जहां पर भी आम को युज करना है ऐगी transition को jテु करना है यह देख लेज़े हैं इसको डाल देते हैं अभी हमारे पॉफिक्ट बुरा नहीं लगेगा तो यहां पर हम अपने डाल सकते हैं तो यह था अगे और उसको एडिट करने से लेटे हमारे पास यहां में ऑप्शिन से इन सारे उप्शिन को आप खुद से वह टूइक कर सकते हैं तो यह था हमारा ट्रांजिशन एफेक्ट आपको सिंपल एफेक्ट लाइडरी में आना है और उसके अंदर है यह वीडियो ट्रांजिशन जो और यहां से आप जिए वीडियो ट्रांजिशन अपलाने कर सकते हैं और यू ट्रांजिशन में कुछ नहीए का है क्रोस फैड है सिम्पल यह चीज हम लोग देख लेंगे एक और चीज है यह बें कि आप जो है डिफॉल्ट जो यह ट्रांजिशन है यह वह अफ अपर है जिसे default अभी क्या है cross dissolve है और इसके use actually यहाँ पे होता है जिसे हमारे पास यह वीडियो है यहाँ पर transition effects डाले हुए है यहाँ पर भी यह डाला हुए है और यहाँ पर भी यह डाला हुए है अब जो default है यह देख लिजे यहाँ पर हमारे पास यह option है dissolve, simple अब यहाँ पर default जो है वो apply कर सकते है इनके बीच में इसको वैने select किया और यहाँ पर इसके बीच में हम जो है वो apply कर सकते है ओके actually यहाँ पर हम नहीं apply कर सकते है यह photo and video है किसी विज़ा से पता नहीं बड़ यहाँ पर हम लोग कर सकते है तो यह था कि किस तरीके से हम लोग जो है वो ट्रांजिशन एफेक्ट का जो यूज जो है वो दाविची रिजॉल्व के अंदर करते हैं गाइस तवीची रिजॉल्व में आपको काफे सारे अमेजिंग प्रेमियम लोकिंग फुली कस्टमाइजबल एफेक्स वगरा मिल जाते हैं जिसे आप अपनी फुटेश के उपर जो है वो यूज कर सकते हैं तो मेरे पास ये एक वीडियो है जिसका मैं यूज करने वादा देमोंस्ट्रेशन के लिए इसको पर मैं एफेक्स वगर अपलाए करूंगा तो रेडी हो जाएगे और आपको स्माइल नहीं करना है बैसिकली ओके सो मैं यहां से सबसे बेले क्या करता हूं मीडिया फूल को मैं आफ कर देता हूं और यहां पर हमारे पास जो एफेक्स ला और यहां से से अपकर सकते हैं जो कि मैं पिछली लेसन में नहीं पूल या था पर हमारे पास यह हैं इसके अदर कुछ एफेक्स हैं जिसे हम अपनी पोटेश के उपर अपलाई कर सकते हैं यहां पर दो इमपॉर्टेंट ऑप्शन है अजजस्में क्लिप एन फूजन कॉज अब लोग बात करेंगे और फूजल गॉम्प सीजे यह बहुत ही अडवांस चीज यह बहुत ही इसके अधर कुछ इफक्ट्स को बात करेंगे है इसके अंदर भी कुछ एक्स जो है वो आपको मिल जाते हैं जो कि आप अपने फुटेज के ऊपट आपके यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले आ जाते हैं एक्स के अंदर है कुछ फीचर जो है इसमें प्रेमियम है उसके बाद यहां पर हमारे पास ग्लिच एफेक्ट हैं जो कि हम अप्लाई गर सकते हैं फ्री है यह सिंपल ड्राग और ड्रॉप करना है ड्सलार है हम अप्लाई कर सकते हैं उसके बाद डीवी है नाइट विजन वीडियो कॉल और यह हम अप्लाई कर सकते हैं तो इसको ड्राग करके मैंने डाल दिया यहां पर इस फुटेज के ऊपर डारिकली और यह दिख लिजिए वीडियो कॉल टाइप आ गया अब यहां पर इंस्पेक्टर जो है इसमें हमें आना है और इसमें अगर आप देगे तो एफेक्स जो है है वह हालाई होगया अभी इसके अंदर सबसे पहले काम पर फ्यूज एख्स में चागर क्याँ होगी अगर हम कुछ ऑड्यो ऐफेक्स नाब यहां पर यहां से हमने डाला है यहां कर सकते हैं अभी हाँपार जिस तरीके से हम लोगोने चैशन में से हमें। जो भी साब्सेट कर सकते हैं तो आप भी हाँपे इस तरीके से हम लोगने इंस्पेक्टी के रखना है ना फ्रेम में वीडियो के अंदर पर रखना है और एक्स वाई पोजिशन है हमारे पास यहां पर उसके बाद जो है जूम कितना बड़ा कितना चोटा होनी शाहिए पर दिखाना है जैसे लापटाप के स्क्रीन में दिखाना हुई जीज़ तो उसी तरीके से हम हाँ एक कॉल बटन वो यहां से ऐब चेंच कर सकते हैं नेक्स्ट आपके पास सारे कस्टमाइजिशन के बिस्ग जो है वो ऑप्षिंस में जाते हैं कलर और गोंसे चीज़ेगा हैं तो यह हो गया हमारे पास आप चाहें तो यह हो गया आपको डीलिट करना है आप यहां से टूझर कर सकते हैं तो यह एलीट कर दिया अभी आंपे फौर एक्जेमपल में अपलाई कर देता हूं DSLR है इसलाइब कर यह है जाते हैं इफेक्स में और अब दीख लिए यहां पर हमारे पास सारी चीजों को स्टमाइज करने के ऑप्षिन है शटर स्पीड अपश टाइम आ इसो कितने जो है वो अपर्चर के ओपर लिया है और इसो शो करना हो तो फॉर एक्जम्पल लेक वन थाउजन आ ये सो सारी चीज़ों को ओवर आल आप जो है वो कस्टमाइज कर सकते हैं कलर वगरा है और जो भी चीज़ें बैटरी लेवल है यहां से आप उसे यह कर सकते हैं तो कोई भी एफेक्ट्स आप अप्लाई करते हैं उसे आप पूरी तरीके से जो है वो कस्टमाइज कर सकते हैं आप यहां से इसे आफ कर सकते हैं इस एफेक्ट्स को रिसेट करना है आप रिसेट कर सकते हैं तो काफी सारे आपको बिल जाते हैं इनमें से कोई आप simple drag and drop करके apply कर सकते हैं अब आ जाते हैं हम लोग open effects में यहाँ पर हमारे पास box blur basically यह सारे blur है हमारे पास zoom blur यह effects directly आप apply कर सकते हैं आगे जाकर हम लोग देखेंगे कि इसके उपर mask वगरा किस तरी से apply करेंगे या पर track वगरा अब जैसे यह effect है lens blur यह क्या है यह सिर्फ ऑसिफ दर्विंसी डिजॉल्व studio में ही चलेगा मतलब उनके लिए फ्री होगा हमारे लिए फ्री नहीं है अगर हमें studio वर्जन सारे फ्री है जिसे की beauty है आपको अपने फेस को स्मूथ वगरा करना हो तो आप इस्टूडियो वर्जन यूज कर सकते हैं उसमें आप इसली कर पाएंगे उसके बाज है यहां पे यह अब्स्ट्राक्ट विव है ज्रॉप शैडो एज डिटेक्ट और काफी सारे और भी जो बरуп नेकर अजिदेक्टाल आपको देखाना और इस जरुप से और यहां से आखर की कस्टमाइस कर सकते हैं बोचा कितना होगा है और इसके स्टारी चीजा पर चीजश कर सकते हैं उसके बाद यहां पर मारे श्रॉप्र हीडीयो काफी और उसके बाद यहां पर workflow, workflow, create title, tile, इसको फर्स फ्रेम में डाल दिया और उसके बाद इसको मैं यहां से, यहां से मैं control कर सकता हूं, चार है न, दो, तिन, किस पॉसिशन पर डालना है, अब इसके उपर हम लोग क्या कर सकते हैं, आपर multiple videos डाल सकते हैं और उसके उपर save effect डाल सकते हैं अब जिससे ये है मेरे पास मैं इसको just ऊपर इसके डाल देता हूँ इसके just ऊपर और इसको मैं सीके according resize कर लेता हूँ और इसके ऊपर मैं एक और layer डाल देता हूँ चार total videos मुझे डाल नहीं है और इसका size भी मैं इसके equal कर देता हूँ total 4 layer मुझे use करना है और यह है मेरे पास इसमें से दो image है और दो हमारे पास यहाँ पर basically video है अब सब के उपर जो है वो हम same effect जो है वो हम apply करेंगे यहाँ पर आज आते हैं video collage इसके उपर and same effect इसके उपर and same effect जो है वो हम लोग इसके उपर apply करेंगे अब यहाँ पर हमें क्या करना है सबसे पहले आजाते हैं सबसे पहले वाले में और effects में आजाते हैं और यहाँ पर same हम लोग करेंगे create tile and tiles इसको मैं कर देता हूँ for example एक number और यह जो second वाला है हमारा इसमें भी आकर कि same मैं इसको कर देता हूँ दो number और यह जो हमारे पास तीसरा है इसको भी same मैं यहाँ पर कर देता हूँ तीन number अभी हमारे पास चार अलग-अलग वीडियोस हैं जो कि यह हो रही ही यह दोनों फोटोस हैं यह दोनों हमारी वीडियोस हैं अब यहाँ पर हम इसे play कर सकते हैं एक और footage मैं ले ले लेता हूँ for example यह इसको जस्ट मैं इसके उपर डाल देता हूँ यहाँ पर हमारे पास space कम है थोड़ा इसको जस्ट इसके उपर मैंने डाल दिया यह सौड़ी यह हमारा क्या है यह बिसिकली वीडियो है सेब इसके उपर भी सेब इफेक्ट डालेंगे हम लोग और यह हमारा background में आ गया अब देख लिए मैं यहाँ पर प्ली करता हूँ तो यह हमारे पास काफी अच्छा सा जो है वीडियो को आज क्रीट हो गया यह सारी चीज़ें आप पूरी तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं किसका हाइट किसका साइज क्या होगा और उसके बाद जो भी इस passing बगएर है सारी चीज़ों को जो है आप अपने according जो है आपको कस्टमाइज कर सकते हैं तो यहां से मैं फिलहाल सारी चीज़ों को मैं डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर जो हमारे पास layers है उनको भी मैं फिलहाल के लिए डिलीट कर देता हूँ अब यह हमारे पास है इसमें जो effect है मैं उसको भी डिलीट कर देता हूँ और दूसरा effect ट्राई कर दें कुछ ठीक है यह normal हो गया हमारे यहां पर हमारे पास है dent इस तरह का funny type effect जो है वह आपके लीट कर सकते हैं किसे देख लीजिए मैं इसको ट्राक करके यहां पर डाल देता हूँ और इसके बाद जो है इसका pattern है for example type 2 और यहां से मैं इसका जो position है वह just इसके face के ऊपर मैं कर देता हूँ इसमें काफी सारे patterns है और यहां पर यहां पर आजाते हैं और मैं इसका size थोड़ा सा गम करता हूँ और इसका जो यह है strength है वह थोड़ा से कर देता हूँ इस तरह की वीडियो आपने देखे हूँ टॉक्ट पगेरा पर जो है वह काफी जादे चलती है यह हो गया हमारे पास इसमें काफी सारे patterns है actually strength थोड़ा कम कर देते हैं इसको यह हो गया वैसे ही हमारे पास यहां पर लेंस distortion है उसके बाद रिपल एफेक्ट है यह है और यहां पर देखना पड़ेगा कि कौन सा aadha kaon sa free है आपको खुछ से जो है वो चीजे explore करनी पड़ेगी यहां पर क्योंकि बहुत सारे पेर है और बहुत सारे free भी जो है यहां पर आपको मिल जाते हैं काफी सारे effects से ठीक है वैसे यहां पर हमारे पास जो है वो audio effects भी है fair light यहां पर यह option है उमारे पास जिसमें हम audio की editing जो है वो कर सकते हैं कोई भी effects आप अपलाई करते हैं बस आपको क्या करना है इंस्पेक्टर में आ रहा है यहां पर एफेक्स है और आप उसे एडिट कर पाएंगे अब चलिए मैं यहां पर एक नॉमल वीडियो ले लेता हूं जिसमें ओडियो है ओके यह वीडियो है अब इसके ओपर मुझे जो है विसिकली एफेक्स अप्लाई करना है और यो एफेक्स तो देखेशे डिले थोड़ा सा इको एफेक्ट तो मैं सिंप्ली इसके ओपर ड्राग करके डाल देता हूं और यहां पर चीजो को कंट्रोल कर सकते हैं यही सारी चीज़ आप टोटली आपके ओपर डेंड करते हैं कि लाइक आप इसके किस तरीके से जो है वो कस्टमाइज करते हैं तो यह हो गया हमारे पास इको एफेक्ट सेम वही आप देख लिए यहां पर यहां पर यहां पर यह और यहां से डिलीट करता हूं और उसके बाद थोड़ा सा डिले है ऑन डायलोग प्रोसएस्टरॉशन काफी सारे है तो आप सभी को सब्युक्त्राइब कर सकते हैं बैश है हमारे पास पीफेम्ड जिक्से साथ्फेर कि कौक्ररोल बीकोंड व्युक्रेसखेश से कि शार में तो सारे कंट्रोल से आपके पास यही से डारेक्ली आप जो है वह कंट्रोल कर सकते हैं और यहां पर इस काँए उपकर अगर आप क्लिक करेंगे तो एक सेपरेट जो है आपके पास pop-up window पे नोपन हो जाएगा जहां से आप जो है थोड़ा सा मेकानिकली जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं तो यह हो गया हमारे पास और यूफेक्ट है तो यह काफी सारी एफेक्स हैं तो बस मुझे नहीं पदा कि आपके लिए कौन सा यूसफुल होगा आप एक एक करके ट्राइब किजिए और यहां पे पे यहां पे अगर इसको फैवरेट में आड़ कर देगे तो वो चीज़े आपकी आपके आपके अपनी प्रिवीड में आज़ाएंगे अनगी यह फाट से अब यहां पे आती है चीज़ें क्या यह एच्चमेंट क्लेप जो कि effects के लिए normally use होता है video effects के लिए तो ये क्या चीज़ है अब for example देख लिज़े कि मैंने हाँ पे video पोल से एक video लिया for example ये एक video है ये एक video है मैंने क्या किया है इसके उफर मैंने color correction apply नहीं किया है और मुझे क्या करना है मैंने इसको जो है basically cut वगेरा किया हुआ है बीच में से बहुत सारे parts को मैंने हटाया हुआ है और दूसरी चीज़ ये है एक condition तो ये हो गया कि मेरे पास multiple clip है और सभी का color correction हमें करना है या फिर सभी का हमें जो है वो सभी के उपर effects डाल यहाँ पर actually color correction वगेरा कभी काफी सारे tools है अगर आप आते हैं इसके अंदर आप को जो है keys बिल जाते हैं जिससे मैं यहाँ पर search करता हूँ for example color, color compressor, stabilizer and color generator and then काफी सारे मिल जाते है तो for example कोई ऐसा effect है जो कि मुझे सारे के ऊपर apply करना है तो उस case में हम लोग जो है adjustment clip का use करते है तो simple हम क्या करते हैं इसको directly किसी को उपर apply नहीं करते हैं उसके उपर डालते हैं और अब sorry और अब यहाँ पर इसके उपर अगर हम लोग कोई effect डालेंगे न तो वो क्या होगा वो directly इसके नीचे वाले layer के उपर visible होगा तो अब हम क्या कर सकते हैं इसको जितना बड़ा चाहे है उतना बड़ा कर सकते हैं और यह separate layer है effects का तो for example मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और for example like okay CCTV हमारा काम ही नहीं कर रहा है यह effect मैं इसके उपर डाल देता हूँ तो यह क्या है अब सारे layer के उपर जो भी है for example यहाँ पर मैं वीडियो चेंज कर रहा हूँ देके मेरे पास यह वीडियो है तो यह इसके उपर भी जो है वो apply हो गया तो यह हमारे पास यह adjustment layer है यह बहुत important चीज है तो आप directly footage के उपर ना apply करके इसके उपर apply कर सकते हैं और इसके effects में जा सकते हैं और सारे control जो है वो आप कर सकते हैं और जिसके उपर भी आपको डालना है for example आपको पूरा का पूरा color correction पूरे के पूरे clips के उपर डालना है next यहाँ पर हमारे पास है fusion composition जिसको हम लोग जो है वो आगे के lesson में जो है आपो देखेंगे next फिर हम लोग देखेंगे यहाँ पर colors जो कि काफी मजा आने वाला है guys अगर आपकी video बहुत अच्छी है लेकिर audio में किसी दरह की problem है तो आपकी video अच्छी नहीं माली जाएगे तो इस section में हम लोग देखेंगे DaVinci Resolve में हम लोग basic audio editing किस तरीकी से करेंगे तो मेरे पास यह एक footage है timeline में अगर आप देखें इधर देखने की ज़रूत नहीं है मैं आप इंस्पेक्टर on कर देता हूँ यह मेरे पास video है वीडियो के साथ ही attached है audio और आप इसका graph देख सकते हैं अगर यह graph visible नहीं है तो आपका पता है कि यहाँ पर हमारे पास option है यह हमारे पास audio view option तो आप अपने according जो है graph को visible कर सकते हैं जिसमें भी आप comfortable हो तो मेरे लिए यह दो option काफी comfortable है तो वैस में आगया अब मेरे पास यह proper way में जो है वो visible हो रहा है तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पर volume हम किस तरीके से बढ़ाएंगे खटाएंगे तो हम लोगों ने पहले भी देखा था inspector के section में कि simple हमारे पास यहाँ पर audio का option है और on audio में यह जो first option है यह है volume का option तो यहाँ से हम volume कम कर सकते हैं और उसी हिसाब सहब देख सकते हैं कि यहाँ पर ग्राफ में भी जो है वो फर्क पर रहा है हम यहाँ से volume बढ़ा सकते हैं ऐसा नहों कि आपके voice सुनने में ही नहीं आ रही है, आपके music में ही वह खो जा रहा है, तो हम यहां से जो है, वो volume कंट्रोल कर सकते हैं, inspector में audio, यहां पर हमारे पास यहां पर भी option है, जैसे देख लिजे, यह एक line आपको देख रहा होगा, आपको देख रहा होगा कि नहीं, तो मैं यहां पर थोड़ा से जूम करता हूँ, और यहां पर आप देखें, तो जैसे मैं इस line के ऊपर अपना mouse ले जा रहा हूँ, जो audio clip के इस line के ऊपर, तो हमारे पास यह double side, आपन down वाला arrow जो है, वो आ जा रहा है, तो इसके ऊपर भी क्लिक करके इसको कम-base कर सकते हैं, और आप अगर inspector panel में भी देखें, तो हमारे जो audio volume है, वो कम-base हो रहा है, तो आप directly यहां से भी कर सकते हैं, आपको inspector में जाने की ज़रूरत नहीं है, तो यह हो गया, simple आपको volume घटाना हो, बढ़ाना हो, वो चीज़ आप यहां पर कर सकते हैं, हमारे पास यहां पर कुछ और भी option है, कुछ options को हम लोगों ने जो है, वो पिछले inspector के section में जो है, वो देख लिया था, तो यह हो गया हमारा volume control, अब next आता है कि हम fade in, fade out effect वगरा जो है, वो कैसे रालेंगे, तो उसके लिए, जिसे for example मैं क्यों करता हूँ, सबसे पहले तो मैं यहां पर trimming करता हूँ थोड़ा सा, okay, so हमारी video basically यहां से start हो रही है, यहां फिर मैं snapping सबसे पहले off करता हूँ, क्योंकि ऐसे case में snapping थोड़ा मुश्किल होता है, okay, so मेरी video basically यहां से start हो रही है, तो अगर आप देखें तो मेरी आवाज जो है वो एक bank से start हो रही है, तो इसी भी तरह का यहां पे आप ऐसा नहीं कि धीमे से slowly start हो, जैसे कोई भी music start होता है, तो क्या होता है कि वो slowly start होता है, फिर जैसे music खतम होता है, तो वो slowly starts, ऐसा नहीं कि बीच में एक bank से बंद हो गया, एक bank से start हो गया, तो वो चीज़ अब लोग जो है fed in fed out अब यहां पर अगर आप देखें तो इस audio track के corner पर हमारे पास यह कुछ भुगमाग टाइप का icon है उसके ओपर जैसे आप mouse ली जाते हैं तो आपके पास यह double arrow आ जाता है इसका मतलब यह है कि आप क्लिक करके इसे ड्रैक कर सकते हैं तो इसके उपर जिस क्लिक केज़े और इस डिरेक्शन में आप इसे ड्रैक कीज़े अब जो हमारा audio start होगा वो slowly start होगा और फिर अपने maximum volume के उपड़ाएगा देख लिए डिफरेंस तो यह क्या हो रहा है अगर आपको करना हो फेड़िन फेड़ाउट इसको फेड़ाउट इसको अडर इसको अरट कर सकते हैं और सेम इसी तरह ग्राफ होगा यहाँ पर हमारे पास एक डॉट भी दिख रहा है इसका मतलब क्या है आप जो है इस ट्रांजिशन को बिसिकली और स्मूथ बना सकते हैं भी क्या है बिल्कुल फ्लैट लाइन है थोड़ा से स्मूथ हम बना सकते हैं इसको यह क्या होगा बिसिकली जीरो से स्टार्ट होगा और उसके बाद जो है maximum level के उपर जाएगा उसके आप सकते हैं मैं हमारे पास यह option है अब यहां पर जो भी हमारे पास टूल देना ईड़िटिंग के वो सारे टूल ऑडियो के लिए भी काम करते हैं तो यहां पे जैसे हमारे जो वोई से करें खतर हो रहा है मदलब यहां पे हैं इसको डिलीट कर दिया अब यहां पर भी हम जो है फैद इन फैदाओ एफेक्ट्ट जिए वो डाल सकतने है सिंबल इसको ड्राइक करके अब जितना दूर तक जो है आप इसको ड्राइक किज़ेगा उतना लंबा एफेक्ट होगा यह वाल्यूम डाउन होना शुरू हो गया ऑगे सो इस तरीके से आप जो है फेड इन फेड आउट एफेक्ट जो है वो डाल सकते हैं तो यह था कि इस तरीके से फेड इन फेड आउट एफेक्ट डालते हैं अब नेक्स्ट आता है ओडियो को सिंक करना अब जैसे यह जो वीडियो है यह DSLR की जरीए शूट किया गया है और उसका जो डिफॉल्ट माइक होता है उसी के जरीए यह ओडियो रिकॉर्ड किया गया है लेकिन इस से जो है इसकी जगह डालना है रिप्लेस करना है तो वो चीज हम कैसे करेंगे बहुत ही सिंबल है सबसे पहले यह ग्राफ विजिबल होनी चाहिए अगर आपने बिल्कुल भी और नहीं किया तब तो फिर आपको बहुत अंदाज से बहुत ही महिनत करके उसको जो है वो सिं ग्राफ कहीं नहीं चकर रहा है लेकिन सही जगा पर नहीं है जिसे देख़े जूलास्त में कुछ इस तरह का का ग्राफ है इसमे फुर। एब शैयुचत करता है तो अब पर ईक्जम्पल मेरी वीडियो स्टाट हो रही है मेरे मेरा इस और यह से हम पाटरन देख सकते हैं यहां पर मैं इसको separately select करता हूं और मैंने इसको ट्रिम कर दिया है इसको यहां से डिलीट कर देता हूं उसके बाद इसको slide करके लाते हैं स्टार्टिंग में और इसको match करने की कोशिश करते हैं थोड़ा सा और यह करते हैं इसको मैं अभी selection टूल के जरीए ही सारी चीज़े कर रहा हूं ओके स्टार्टिंग में मैं इसको match कर ले रहा हूं पूरी तरीके सी कि जूम कर लिए आप इसको ओगे थोड़ा सा और तो अब ऐसा लग रहा है कि यह कहीं न कहीं थोड़ा सा और कर सकते हैं तो यह हमारा जो है पाच हो रहा है आप प्ली करके देख लिए अगर मैच नहीं होगा पॉफिकली तो हलका इको टाइप साउंड जो है वो आपको सुनने को मिलेगा लेकिन यह पॉफिकली मैच हो गया अब हमें क्या करना है इस ओडियो को हमें बेसिकली डिसेबल कर देना है सिंपल हम यहां से म्यूट कर सकते हैं इसको मेरा फ्रेश ओडियो अप्ले होगा इसका वॉल्यूम मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूं और पहले जो वोईस था वो आप देखी क्या था यह था काफी गंद्य सा अब यह है हमारे पास तो अब हमें क्या करना है किसी वज़ा से तो म्यूट कर देंगे तो सिर्फ फॉर्स जो है वो हमारा नीचे वाला जो है वो क्ले होगा या फिर एक चीज यह कर सकते हैं कि हम इसे पूरी तरह से रिमूव कर सकते हैं तो हम क्या करेंगे इसको मैंने स्लेक किया इसके उपर राइट क्लिक अब देख लीजिए हमारे पास यहां पर फ्रेश आवाज यहां पर आ गया अब नेक्स आता है बाक्राउंड म्यूजिक वगरा सिट करने का तो सिंपल जी चीज है जो भी आपका बैक्राउंड म्यूजिक है उसे आप जिस नीचे डाल दीजिए है न दूसरे ट्राक के उपर और उसके बाद जो है यहां पर सिंपल मैं क्या करता हूं इसको मैं फोड़ा सब्सक्राइब थोड़ा सब्सक्राइब यहां पर इंजिए फोली म्यूजिक के स्टार्ट होगा देख लिजिए इतना वॉल्यूम नहीं रखना है आपको है ना हमेशा आपकी म्यूजिक का वॉल्यूम जी है वो आपके वोई सुवर से कम होनी चाहिए तो मैं इसको थोड़ा से कम कर देता हूं तो यह हो गया हमारा फेड इन ओके यह थोड़ा से नेक्स्ट यहां पर मैं इसको कट करूंगा मतलब यह जो मेरा ओडियो हो काफी ज्यादा बड़ा है तो मैं यहां से इसको मैं कट कर देता हूं ब्ली टूल से सिंपल और यहां पर भी फिल्ट आउट इफेक्ट जो हो हम लो डाल देंगे क्योंकि देख लिए आप यहां पर क्या हो रहा है एक बैक से म्यूजिक बंद हो गया यह अच्छी चीज नहीं है तो यहां पर हम लोग जो है और चीज हो सकता है और वो यह है कि आपका ताइम लाइन बहुत बड़ा है ना बहुत लंबे लेकिन ऑडियो जो आप यूज करना चाहरे है वो छोड़ा है तो वैसे केस में हम लोग क्या कर सकते हैं सिंपल कॉपी पेस्ट कर सकते हैं उसको जैसे आपके वीडियो और लंबी है मैं इसको क्या करता हूँ यहां से सिंपल इसका डूबलिकेट बना सकते हैं आप Newton की प्रेस कीजिए और उसके बाय जिसे यह हमारे बास इसका मुझे डूबलिकेट बनाना था रहा फिर और आगे बनाना है आपको simple press करके रखियो और आगे इस तरीके से आप जो है डूब्लिकेट बना सकते हैं तो ये था basic audio editing I hope कि आपकी दिमाग में यह जीज़े आ गही होंगी कि इस तरीके से audio editing हमें जो है वो करनी है तो काफी सारी effects भी यहाँ पर आपको मिल जाते हैं गाइस हमारी वीडियो में कई जगह पे हमें टेक्स्ट वगरा का यूज करना होता है टाइटल्स डालने होते हैं लोड थर्ट्स वगरा डालना होता है कुछ annotations वगरा डालने होते हैं तो उन सारी चीज़ों के लिए जो है वो हम लोग text का यूज करते हैं तो सीधे इक footage है मुझे इससे ऊपर में टाइटल्स डालने हैं यह हमारे पास reflects और में यहां से मेरी आपूल को ओफ कर देता हूं और इसके अंदर हमारे पास यह है ठाइटल्स अब आपको काफी सारे ऐड़ ज्म आगे टाइटल्स फ्यूज्ड डाइटल्स एन काफी सारी चार्ण टो नॉम्मली यहां पे जीतने भी है वो सारे के सारी जो है वो waterproof है कि कुछ इस तरीकी से यह अनोटेशन सेंटर काफी अच्छ अच्छी जो है वह यहां पर आपको टाइरल्स मिल जाए कुछ टाइप एफेक्ट और बहुत सारे यहां पर दिये गए तो फॉर एक्जेंपल जैसे यह है थ्री लाइन ड्रॉप तो आपको क्या गरना है सीम्प्ली आपको ईसे ज्राक करके और अपनी वीडियो के जस्ट उपर वाले ट्राक पर इसे डाल देना अँग present clear तो आपनी यह थिससे यह title हमारा starting में होगा इस तरीके से कुछ ओके फिर यह title हमारा खतम हो जाएगा और यह video start होगे तो आप यह भी कर सकते हैं या फिर आप जो है simple अपने video के ऊपर जो है वो डाल सकते हैं कहीं पर भी रालना हो जो भी हो आपको यह चीज पता है कि क्या करना है तो यह हमारे पास title काफी अच्छा सा लग रहा है अब इसका duration क्या होगा कितनी देर यह शो करेगा तो simple आप selection tool के जरिए इसको बढ़ा सकते हैं गटा सकते हैं चोटा करना है आप चोटा कर सकते हैं बड़ा कर सकते हैं मतलब कितना duration इसका रहा है को तिनी देर तक यह बिसिकली शो करेगा तो for example ओके चलो मैं default यह हमारे पास तो यह हो गया duration उसके बाद यहां पे हमारे पास है inspector इंस्पेक्टर के अंदर वीडियो के अंदर ही आपको जो है यह मिल जाएगा टाइटल्स एंड सेटिंग्स है सेटिंग्स पहले था बाइडिफॉल्ट जो बेसिक सेटिंग्स होती है वो है और अब यह हमारे पास टाइटल का option जिसके अंदर हम सारी चीज़ों को बोडिफाई कर सकते हैं तो फॉर एक्जांपल और जो भी आपको बोडिफाई करना हो आपको नीचे आते हैं इसके नीचे आप को उसके सारी सब्सक्राइब करें काफी सारे पॉर्ट नहीं कर रहे हैं इसके बाद यहां पर बोर्ड बड़ा और जादा बढ़ा हो गया जो है यहां पर हमारे बास tracking है, color है फिर उसी से related यहां पर हमारे पास option है, position, offset वगरा है यहां पर हमारे बास टेक्स्ट आता है आप खुद से इन सारी चीज़ों को एक्स्प्लोर कीजिए आप खुद से देखे कि किस से क्या होता है क्योंकि अगर एक ही कॉप्शन में बताने बैट हिया तो यहां पर फिलाल तीन चार घंटी की वीडियो हो रही है मुझे ऐसा लग उसका जो पॉजिशन है मैं सक्सलय करके लिया तो यहां और उसके बाद मैं आ पर ढाल दर ओग से त्या hok मैं किया करऊंगा अन्हें सैटिंग में व्लेंग 24 बूल कंटि च्टीक टैकर मैं इसका अब फूरा गपूरा थोड़र तो हो गया विद मी जो है उसका टेक्स्ट कलर मुझे चेंज कर रहा है कुछ लेका आई धिंक को यहां पर लाइट का लाव थोड़ा सा शलो मैं यह ले लेता हूं कुछ बात वाई हुई तो यह हमारे पास यह हो गया हम लोग इसली इससे बोडिफाई कर सकते हैं कर सकते हैं काफी सारे जो है यहां पर आपको मिल जाएंगे यह हमारे पास 3D है है हमारे पास कुछ लोड थर्ट वगएरा है सिंपल ज्रैक करना है आपको अपनी वीडियो उसके उपर डालना है और उसके बाद जो है आप पूरी तरीके से उसको जो है वह कस्टवाइज कर सकते हैं जो भी टेक्स्ट है जो भी पॉंट वगएरा है और जो भी स्टाइल जरा रही है वो सारी चीज आप कर सकते हैं बैक्राउंड कलर ग्रेंट किस तरह का क्रेंट इसके उपर क्ले करते हैं हाथ पॉस्ट आपके और यहां से में तो जो भी आपको चैंज करना हो वो सारी चीज़े आप यहां पर जो है वो चींज कर सकते हैं ऑफसेट ग्रेडियन्ट का जो भी मोडिफाई करना हो वो चीज़ आप कर सकते हैं कि संस्क्राइब सब्सक्राइब तो आप मल्टिपूल का कॉम्बिनेशन भी बना सकते हैं यहां पे आप कुझे सिंपल टाइटल वगर भी मिल जाएंगे बेसिक टाइटल है जैसे कुछ खुद का आपना ही करना हो आगे अभी हम लोग जो है वो की फ्रेम एनिमेशन देखें तो उसमें आप देख पाएंगे कि अगर आपको खुद का एनिमेशन क्रियेट करा हो जिसे क्या है यहां पर एक एनिमेशन है टेक्स्ट आने का स्टाइल है जाने का स्टाइल है तो यह चीज अगर आपको खुछ से क्रियेट करना हो तो यह चीज आप कैसे क्रियेट तो यह था कि किस तरीके से आप जो है टाइटल का यूज कर सकते हैं सिंपल आपको एफेक्स लाइडरी के अंदर आना है इसके अंदर आपको टाइटल मिल जाएंगे काफी सारे टाइडल मिल जाएंगे जिन्हें आप यूज कर सकते हैं अगर आपको खुद का क्रियेट करना हैं तो आप जो हो यह यूज कर सकते हैं यहां पर लेयर बना बना सकते है यहना एक सीक्वेंस ही बना सकते हैं इसका ब्लैंक सीक्वेंस जहांपे क्या होगा आपका सारा लेकि से हम लोग जो है डावीची रिजॉलस में टाइटल जो है, वह एड करेंगे. किएफ्रेंबाल ब्राइशन के जरार हम लोग किसी पीचीज को अनिमेट कर सकते हैं और यह कीफ्रेंब का जो कौंसेफ्ट है ना कि case Article II कौंसेफ्रेंमियर करना हो उसके लिए जो है कि की फ्रेम का यूज करते और बिलकुल सेम प्रोसस्स सब्धी सॉप्र में जो है वो अनिमेट करने का होता है और समी सोफ्रीर में की फ्रेम का ही हम लोग जो यह वी स्कते हैं तो अगर आप यह तो आप कोई भी जॉफ्रीर यूज या फाइनल कर प्रो सब ही में जो है विल्कुल सेल प्रॉसस होगा तो सबसे पहले कुछ सिंपल सा एक्जामपल लेते हैं जैसे कि मेरे पास यहां पर यह एक फुटेज है अब मुझे यहां पर क्या है थोड़ा सा जूम करता हुआ हमारे पास ऑप्शन है इसके अंदर यह डाइनविक जूम का लेकिन हमें यहीं चीज मैंवली क्रेट करना है हमें मैनुवल अनिमेशन जो है वह क्रेट करना है हमें जूम करता हुआ दिकाना है तो हम यह चीज प्रेम आनिमेशन के जरीए करेंगे अब ये वीडियो मैंने डाइम लाइन में डाल दी इंस्पेक्टर में आ जाते हैं और अगर आपको याद हो तो मैंने कहा था कि ये जो डाइमन शेप है इसे ही हम लोग की फ्रेम बोलते हैं और इसी के जरीए हम लोग जो है वो अनिमेट करेंगे उसी जगह पे आपका की फ्रेम अप्लाई होगा और बेसिकली अनिमेशन की जो इफ्रमेशन है वो वही पे डालेगी इसलिए ये प्ले हेड जो है ये जो लाइन है ये बहुत ही जादा इंपॉर्टन है इसको अब ध्यान में रखिए आप कभी भी इसके उपर क्लिक करने से पहले ये चीज़ देख ले ध्यान से कि आपका ये जो प्ले हेंड है ये कहां पे है अब की फ्रेम के जरीए बिसिकली हम लोग क्या बताते हैं यहाँ पे क्या है इस वीडियो की सारी सेटिंग्स है अब ही हमारे वीडियो के अंदर ही जो हमारा वीडियो है मतलब फ्रेम है बिसिकली 19201080 इतनी बड़ी हमारे वीडियो होगी अब इस वीडियो में किस टाइम में किस चीज की पॉजिशन या किस चीज की सेटिंग्स क्या होगी वही चीज हम लोग की फ्रेम के जरीए बताते हैं अगर आपको इस बारे में आइडिया नहीं है तो शुरू में थोड़ा से गन्फीजिक लाइड़ा लेकिन अभी आपका जोगी क्लियर हो जाएगा तो basically हम लोग बताते हैं for example जिसे ये है तो हम लोग की फ्रेम के जरीए बताएंगे कि 0 second पे इसका जो scale की value है या पर ये इतना zoom रहेगा है ने मैंने की फ्रेम अप्लाई कर दिया और उसमें मैंने बता दिया कि 0 second पे इसकी जो value है वो ये रहेगी ये default value उसके बाद हम 1 second पे आते हैं और एक second पे आने के बाद फिर से हम क्या करते हैं की फ्रेम अप्लाई करते हैं और जूम की value जो है वो हम बढ़ा देते हैं तो क्या होगा हम यहां पे बता रहें विसकली software को कि ओके एक second में इसकी value चेंज हो जाएगी तो अब 0 से एक second के बीच में जो animation होगा जो value change होगा वही हमारा एक तरीके से animation जो है वो show करता है create हो जाता है अब चली इसको practically देख लेते हैं यहां पर सबसे पहले तो मैं इसको screen में fit कर लेता हूँ क्योंकि यह black उपर नीचे वो show कर रहा है तो मैं सबसे पहले तो इसको zoom कर लेता हूँ थोड़ा सा अब यह सही है अब आगे हम लोग 0 second पर है ना और हमें basically कौन सा effect create करना है वो मैं आपको visually दिखा लेता हूँ मुझे चाहिए कि यह video start हो तो ऐसे हो और उसके बाद यह धीरे धीरे ऐसे करके zoom करने लगे लेकिन टीवी के ओपर zoom हो अभी तो मैं center में zoom हो रहा है टीवी के ओपर यह zoom हो इस तरीके से हमें effect create करना है तो मैं second पर आ जाता हूँ यह मैंने clip select करके रखा हूँ है यह भी आपको रखना है कि कौन सा clip selected है और आपका play hit जो है वो कहां पर है और इसको मैंने select क्या हूँ है और यह है इस property को हमें animate करना है कि इसको zoom को है हमें यह effect basically लिखाना है जूम और position को हमें position भी change करना होगा क्यों क्यों यहां पर यह चीज़ है अब TV center में नहीं आ रहा है तो हमें उसको थोड़ा सा नीचे करना पड़ेगा तो इन दो properties को जो है वो हमें animate करना है तो आज़िए मैंने command-z, control-z कर दिया जीरो सेकंड पर मेरा playhead है और इन दोनों properties के ऊपर हम यहां पर जो हमारे पास diamond shape है उसके उपर हम click कर रहे हैं तो यह हमारा red color में convert हो जड़गा किसी में red होता है किसी में blue होता है जब आप after effects में जाएंगे तो वहां पर यह जो shape है यह watch time का shape होगा बतलब जो यह भी diamond shape शो कर रहा है na after effects वगरा में आपको stop watch का icon जो है वो शो करेगा बाकि process सारा सी होता है तो मैंने zoom के उपर लगा दिया विसके लिए scale है और position के उपर भी मैंने keyframe लगा दिया है अब यहां पे exact हमारा keyframe है तो यह देख लिए highlight हो रहा है मतलब इसके उपर मैंने keyframe डाल दिया है और मैंने software को instruction दे दिया है कि okay zero second पे इन सारी चीज़ों की value जो है वो यह होगी ठी दूसरा instruction देना है और वो यह है कि एक second में यहां पर exactly time के जरीए एक second पर आ जाता हूँ तो हम क्या करेंगे हम चाहे तो मैनवली keyframe apply कर सकते हैं यहां पर click कर सकते हैं या फिर अब जैसे हम value change करेंगे automatically apply हो जाए क्यों क्यूंकि पहले हमने एक keyframe डाल दिया है और उस keyframe को अगर आपको देखना हो तो यहां पर आप देखें यह दिख रहा है यह है हमारा keyframe का पर जैसे आप click करेंगे तो वह dot आपको exactly दिख जाएगा तो देख लिए यह dot यहां पर हमारा दिख रहा है पॉस्ट जीरो सेकंड पर अब मुझे दो सेकंड पर आना है इक्जाक्ड दो सेकंड पर आ जाते हैं अब मैं यहां पर क्या घरता हूं फिर से मैं keyframe apply कर देता हू है तो हम सिंपल जो है मदलब अगर हमें backward जाना हो सेंग इस keyframe के उपर क्योंकि exact जाना जरूरी है ऐसा ना हो कि आप कहीं और पर डाल दें पिर दुबारा value अभी हम लोगों ने change नहीं किया बस keyframe हमने डाल दिया exactly वहां पर आपको पहुंच रहा हूं तो यह जो है ना यहा इसका सट कर देता हूं टीक से जुशन एड़ इसको थोड़ा सा यह बनीशिषिंग मैं अभी हां पी हमारे बास जो है एक एक एनिमेश्न और फिकरीट हो गया देख लेजरम एके perfect animation हमारा create हो गया तो हमने basically क्या किया यहां पर हमने यहां पर बता दिया कि okay 0 second पर इसकी scale and position के value यह होगी 2 second पर position और scale के value यह होगी अब आते हैं हम लोग आ गए यहां पर अब मैं चाहता हूँ कि यह जो है basically मेरी 12 second दर्भा 11 second की यह वीडियो है तो मैं चाहता हूं कि यहां से यहां तक यह बिल्कुल ऐसे ही रहे जूम फॉर्मिट में रहे जूम ही रहे मतलब यही रहे तो सेम वैल्यों के लिए सिंपल हम लोग क्या करेंगे यहां पे की फ्रेम और कोई भी चेंजिस नहीं करेंगे अब यहां से यहां तक हमारी सेम वैल्यों है यहां पर भी सेम वैल्यों है यहां पर क्या हो रहे है अब हम लोग क्या चाहते हैं कि जैसे यहां पर आया था ना वापस तो देख लेते हैं, यहाँ पर बेटर यह होगा कि आप सिंपल जो है, इसकी फिर यह को कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, लेकिन ठीक है, सो ओके चलेगा, ओके, सो यह हो गया हमारा, अब यह हो गया, तो अब हमारे पास देख लिजे क्या अनिमेशन है, यह इस तरीके से जोम ह हुआ, और फिर यह इतने दूर तक इसी तरीके से रहेगा, क्योंकि सेम वैल्यू है, इसकी और इसकी वैल्यू सेम है, और फिर यह हमारा अनिमेशन हो जाएगा, तो यह था हमारा बेसिक अनिमेशन, अब चलिए फिलाल मैं इसको डिलीट करता हूँ, I hope कि आप कुछे वह स मैं डिलीट करता हूँ इसको, for example, मेरे पास यह एक सर्कल है, यह मेरे पास एक सर्कल है, अचलि यहां पर मैं करता हूँ, इफेक्ट्स लाबरेडी में आ जाते हैं, मैं यहां से मीडिया पूल को आफ करता हूँ, और यहां पर मेरे पास एक ऑप्शन है, जिनरेटर्स का, तो यहां पर काफी कुछ मैं जाते हैं, जिससे आपको बैक्राउंड में ग्रेडियंस डालना हो, या फिर कुछ इस तरह की अब देख लिए पास यह पी एजी इमेज है, यूकि ट्रांस्पारेंट इमेज है, और यहां पर जनेरेटर्स के अंदर मैं इसका कलर चेंज कर लेता हूँ, बाक्राउंड के लिए, अगें, यहां से यह पालट यूज कर लेता हूँ, अब देख लिए जो मेरे पास यह प इमेज है, यूकि ट्रांस्पारेंट इमेज है, और यह इस तरह का जो है, यह सरकल है, अब मुझे बिसिकली क्या करना है, एक सिंपल सा अनिमेशन कर रहा है, यह सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, इसको फिट कर देता हूँ, और मैं वीडिया फूल में आ जाता हूँ, सबसे पहले तो मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, तो मेरे पास यहां पर यह सकेल है, यहां से भी हम लोग कर सकते हैं, और इसको पोजिशन है, वो मैं सेट कर लेता हूँ, यहां पर और मैं छोटा इसको कर लेता हूँ, अब मुझे एक सिंपल सा अनिमेशन क्या create करना है कि यह हमारा जो duration है कितने second का है यह I think यह 5 second क्या 5 second है मैं चाहता हूँ कि 5 second में यह एक circle complete कर ले circle innocence कि यह जो हमारे पास यह circle है basically यह जो design है यह जो image है यह animate करता हुआ ऐसे आया है यहां पर आया है यहां से ऐसे ऐसे और फिर यही पर आजाए same इसी जगा पर जो है वो आजाए तो बिल्कुल ऐसे हमें एक animation create करना है तो इसमें हमारे कौन सा चीज यूज़ होगा सिर्फ और सिर्फ position यूज़ होगा क्योंकि हम लोग यहां पर भी scale वगरा नहीं करेंगे simple देख लीज़े मैं क्या animation जाता हूँ मैं ही चाहता हूँ कि जब video start हो यह इस तरीके से animate करता हुआ यहां पर आए और फिर यह नीचे आए और फिर यह इधर की तरफ जाए ऐसे और फिर यह अपनी पोजिशन पर आपनी पोजिशन पर आउच चाहे तो यह animation बिसिकली हमें जो है वो create करना है फिलाल इन सारी values को so position मैं यहां पर actually simple इस चीज को use कर लेता हूँ easily okay तो अभी यहां पर आजाते हैं first second पर हमारी video यहां से start होगी simple हमें क्या करना है position को यह करना है position के मैंने keyframe apply कर दिया मेरा playhead यहां पर है यह clip हमारा selected है तो position के उपर मैंने apply कर दिया और यहां पर देख लिए मैं इसको on कर देता हूँ यह diamond shape है तो एक keyframe यहां पर ही apply हो गया अब एक second में मैं चाहता हूँ क्या एक second में यह यहां से यहां आजाए मैंने playhead यहां पर दाल दिया और value में हम लोग change करेंगे automatically keyframe apply हो जाएगा और यहां पर आप exact part भी देख सकते हैं उस animation का क्यों क्योंकि यहां यह transform जो है वो on है आप simple drag भी कर सकते हैं इस तरीके से जरूरी नहीं कि यहां से आप on screen drag भी कर सकते हैं लेकिन हाँ यह on होनी चाहिए आपका यहां से transform है वो on होनी चाहिए चलो मैंने यह डाल दिया यहां पर यह हमारे पास keyframe add हो गया अब फिर से हम लोग एक सेकंड पर आते हैं दो सेकंड पर और इसको मैं यहां से ट्रैक करके आप यहां से प्लाइए करता हूं और उसके बाद इसको ट्रैक करके मैं यहां पर नीचे लिए यहां से अगर आप करेंगे तो आपका जो अलाइनमेंट है वो बिल्कुल सही रहेगा तो यह हो गया हमारा यहां पर फिर इग्जाक्ट हमें जो है चार्ट सेकंड पर इसे सीव उसी जगा पहुंचा देना है तो यहां पर एक और चीज हम लोग कर सकते हैं और वो यह है कि सिंपल जैसे इसके उपर मैंने क्लिक किया और यहां पर मेरा प्ले है मैंने क्लिक किया इसके उपर सेम इग्जाक्ट यह वैल्यू मिझे चाहिए मैं यहां पर प्रेस करता हूं कंट्रोल सी और उसके बाद मैं यहां पर कर लेता हूं कंट्रोल वी और सेम की फ्रेम जो हैं यहां पर apply हो गया, same value के साथ, आप देख लिजए हमारे पास क्या animation है, ओके, यह same animation हो गया, हम यहां पर और भी कुछ कर सकते हैं, जिससे कि, for example, सबसे पहले तो मैं यहां आ जादा हूँ, इसको थोड़ा सा मैं adjust कर लेता हूँ, अगे, sorry, okay, सही है, तो यह हमारे animation है, simple body, basic animation, यहां पर अगर आप देखें, इस position में, तो यहां पर काफी सारी चीज़े जो है, वो change हो रही है, permanently इसकी value जो है, वो change हो रही है, है न, position के value वो change हो रही है, तो यह हमने एक basics animation की create कर लिया, अब यहां पर हम लोग एक और चीज़ क्या करेंगे, मैं चाहता हूँ कि यह rotate करता हुआ है, यहां से यहां तक ऐसे rotate करता हुआ है, तो first position पर आ जाते हैं, और rotation के ओपर भी एक keyframe अपलाए कर लोटेशन, तो भी rotation की value के आ रहे है, by default यह रहेगा, अब हम लोग आ जाते हैं, बिल्हों last keyframe के ओपर और यहां पर इसका rotation हम लोग बढ़ा जाते हैं, जिस तरह से, okay, so अब यह रेख लिए, इस तरीके से यह नाचता हुआ आएगा, okay, तो यह हो गया हमारा basic animation, तो जो भी properties है, उन सारी चीजों को आप जो है, वो animate कर सकते हैं, बस ऐसा ही मैं आपको दिखाऊं, जैसे for example, यहां पे जो यह batch है, for example, okay, चलो, यह फिर यह, चलो, यह ले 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 दे, keyframe मैंने यहां पे अप्लाए कर दिया, बीच में आते हैं, for example, यहां पे, मैं चाहता हूँ कि, okay, patch में मैंने अप्लाएं किया था, ना, okay, तो आप देख लिएचे हमारे पास क्या animation है, overall बात यह है कि आप किसी भी properties को अपने quaring animate कर सकते हैं, बस यह totally आपको अपर डिबन करता है कि किस तरीके सा आप इसको animate करना चाहते हैं, for example, मैं फिर से इसको delete करता हूँ, okay, actually, मैं करता हूँ, मैं इसको delete कर देता हूँ, okay, और मैं आप जाता हूँ, effects library में और media pool को मैं off कर देता हूँ, यहां पे हमारे पास are generators, और यहां से मैं ले लेता हूँ, यह texture background, मैं इसको track करके अपने time frame में टाल देता हूँ, okay, और इसकी बाद मैं, okay, मैं गरे यहां से सहीं है, मेरे पास यह background है, symbol इसा background मैं रे लिया उसकी बाद मैं यहां से, titles में आ जाता हूँ, और यह हमारे पास text तो basic text मैं ले ले लीडा हूँ, simple श्वाआं करे मैं इसको just. उबढलता हूँ, okay, यह हमारे पास basic text है, और उसके बाद हम लोग आ जाते हैं यहां पे टाइटल में इसको मैंने स्लेक्ट किया यह हमारा टेक्स्ट है बेसिक टाइटल मैं यहां पर इसको चेंज कर देता हूँ फॉर एक्जम्पल तौसिफ खालिद यहां से मैं चाहूं तो फॉर्ड चेंज कर सकता हूँ जो भी है आप अपने कॉर्डिंग यहां पर चूस कर सकते हैं तो फॉर एक्जम्पल यह मैं ले देता हूँ उसके बाद रागुलर कलर आप यहां से चेंज कर सकते हैं कलर रहने देता हूं साइज मैं थोड़ा सा इसका बढ़ा देता हूं और बाकी दूजरी इंफॉर्मिशन है यह मेरा एक टेक्स्सौन है नो सिम्हल सा एक और टेक्श्ट मैं यहां पर ले देता हूं उसको भी मैं ब्रटल यहां सबसे इसको वेर के पोजूट्यों को मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूं तो सेटिंग्स सेटिंग उए तो सो उनिल वाली कॉ अटना है एंड इसी सेटिंग्स धितल में आ जाते हैं और में यहां पर आ देता हूं अ के अधिन यहां से में फॉंट इसका थोड़ा सा चेंज कर देता हूं और इसका साइज में शुट हम और इस का धूझ कर देता हूं अब यहाँ पर हमारे पास simple सा जो है एक टाइटर है लेकिन इसमें किसी भी तरह का animation नहीं है तो अब मुझे क्या गणा है इसमें एक animation जो है वो मुझे डालना है तो किस तरीकी से हम लोग डाल सकते अब जो भी आप आपको सोचना है कि आप किस तरीकी से इसको animate करना चाहते ह तो मैं सबसे पहले तो क्या चाहता हूं यहां पर for example मैं चाहता हूं कि तौसीफ खालिद इधर से ऐसे आये यहां पर आया यह जो founder of billy for you है वो इधर से आये या फिर इसका जो पोजिशन है ना founder of billy for you का मैं उसका पोजिशन चेंज कर लेता हूं ठीक है अब मैं चाहता हू कि यह founder of billy for you ओके इधर से आये founder of billy for you इधर से आये तौसीफ खालिद इधर से आये दोनों बीच में दो तीन सेकेंड तक रहे हैं और उसके बाद ठीक opposite side में वो चला जाए जैसे यह इधर की तरफ चला जाए और यह जो है इधर की तरफ चला जाए तो यह हमारे पास दो लेयर है background layer को मैं lock कर देता हूँ यहां से है ना ताकि उसके पर कोई effect ना हो उसके बाद यह हमारे पास तौसीफ खालिद और यह है founder of billy for you बैंग चाहे तो यहां से इसका color change कर सकता हूँ तो for example मैं कर देता हूँ okay so founder of billy for you इस color में है तो मैंने इसका यह color कर दिया और यह हमारा basically यह है तो इसका भी मैं change करके for example थोड़ा सा ठीक है तो अभी हमारे पास founder of billy for you तो उसकी खालिद है मैं क्या चाहता हूँ कि एक second में यह दोनों यहां पे रहे तो मैं सबसे पहले ए यहां पर चाहिए तो मैंने एक second पर अपना playhead डाल दिया और मुझे सिर्फ और सिर्फ पोजिशन में change करना है तो position के ऊपर मैं keyframe apply कर देता हूँ दोनों को select करके यहां से मैं इसको on कर देता हूँ keyframe को ताकि आप देख पाएं दोनों में मैंने यहां पे देख लेज़े keyframe apply कर दिया है अब हम लोग आ जाते हैं starting में बिल्कुल है start में आ गए है और starting में यह दोनों frame में नहीं रहेगा frame से बाहर रहेगा तो यह रहेगा basically इधर की तरफ और यह रहेगा इधर की तरफ तो मैं अब क्या करूँगा और पॉजिशन पे आ गया मेरा play head यह आँ पे है और मैं इसको frame से बाहर कर दूँगा तो यह इधर की तरफ से आएगा okay तो मैं इसको frame से बाहर निकाल देता हूँ okay यह मैंने बाहर निकाल दिया फिर इसको select करते हैं तौसीव खालिद को और इसको मैं इधर की तरफ ले जाता हूँ okay अब देख लिए हमारे पास क्या animation है यह दोनों इस तरीकी से आएगा और बस ऐसी रहेगा लेकिन मुझे क्या करना है यहां पर out animation भी create करना है तो अब यहां से यहां तक यह fix रहेगा for example यहां तक यह fix रहेगा इसमें किसी भी तरह का कोई भी change नहीं होगा या फिर हम थोड़ा से scale animation भी लगा सकते हैं फिलहाल के लिए अभी कोई भी change नहीं होगा तो मैं यहां पर इसको select करता हूँ और मैंने position को यहां पर keyframe apply कर दिया कोई भी change नहीं करेंगे simple bus keyframe हमने apply कर दिया तो यहां से यहां तक इसमें कोई भी change नहीं होगा अब फिर last में आ जाते हैं और out animation create कर लेते हैं last में वैंने अपना lay hit डाल दिया और इसके बाद इसको ठीक opposite side में हम लोग ले जाएंगे तो यह चला जाएगा इधर और यह sorry इसको change नहीं करना है इसको select कर लेते हैं और यह चला जाएगा इस चला जाएगा इधर ठीक opposite side में तो अब देख लिए जो हमारे पास क्या animation है यह हो गया हमारे पास एक perfect सा जो है वह animation बस बहुत ही simple सी चीज थी तो अब यहां पर एक और चीज है जो कि आप यहां पर कर सकते हैं यहां पर यह जो है graph editor है तो यहां पर आप जो है exactly अपने animation का जो है वह graph देख सकते हैं और उसको आप जो है वह बिसिकली थोड़ा सा और smooth animation होगे जो है वह बना सकते हैं जो कि फिलहाल अभी हम लोग cover नहीं करेंगे बाद में हो सकते हैं तो मैं इसके उपर ज्यादा details में जो है वो videos बनाओं तो इस तरीके से आप जो है keyframe का use करेंगे तो जिसके सामने भी यहां पर diamond shape है basically उस property को आप जो है यहां पर animate कर सकते है आप जिसे for example मैं यहां पी चाहता हूं ओके सो मैं इसके उपर कुछ और भी effect डालता हूं for example मैं आ जाता हूं यहां पर effects के अंदर और इसको सबसे पहले तो मैं एक adjustment layer ले लेता हूं और इसका size में थोड़ा सा कम कर देता हूं यहां से थोड़ा सा बीच में हमें glitch effect दिखाना है इसके जस्ट उपर मैंने डाल दिया मैं यहां पर थोड़ा से space क्रिएट कर लेता हूंके तो यह बीच में हमारे पास यह मैंने adjustment clip डाल दिया और उसके उपर में glitch effect जो है वो मैं डाल दिया और यहां पर हमारे पास थोड़ा से जो है वो glitch effect आ रहा है actually काफी सारे layers है और यह जो effect है यह काफी heavy है लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं तो इसका duration मैं थोड़ा सा कम कर देता हूं ठीक है तो इदर से मैं इसको थोड़ा सा ओके इस effects की वैसे मेरे system की थोड़ी सी बचने लगी तो यह effects है हमारे पास इतनी दूर में अब यहां पर हमारे पास सारी properties हैं जिसे हम यहां पर जो है basically modify कर सकते हैं तो फिलहाल बैं इसको play करके दिखाने के आपको कोशिश करता हूं शायर यह play हो जाए ओकी सो basically यहां पर आगर के जो है यह attack जा रहा है तो हम इसे के अगर सकते हैं simple export करके देख सकते हैं तो मैं फिलहाल तो इस project को save कर देता हूं सेफ प्रोजेक्ट और इसके बाद मैं यहां पर आजाता हूं delivery में simple quick मैं यहां पर export करूँगा मैं यहां से ब्राउस करके जो destination folder है इसका नाम मैं रख देता हूं for example demo सिर्फ प्रिव्यू करने के लिए हमें देखना है और मैं आ जाता हूं like courses के अंदर save and add to render queue and render all ओके सो जहां पर मैंने glitch effect डाला है वहां पर आगर के system की जो है वो थोड़ी सी बच जा रही है फिर भी देखते हैं इसको export होने देते हैं और इसको हम लोग देख लेते हैं तो यह हमारे पास demo और मैं प्ले करके देख लेता हूं और हम लोग उने glitch effect डाला था अब यहां पर अगर audio का combination अच्छा हो तो काफी अच्छा इफेक्ट जो है हमारे पास यहां पर आ सकते हैं तो इस तरीके से आप जो है animation के जरीए की फ्रेम के जरी जो है animation वगरा create कर सकते हैं तो यह था कि किस तरीके से हम लोग जो है वो दविंची रिजॉल्ब का एक advanced option है और अगर आप दविंची रिजॉल्ब में advanced video editing करना चाहते हैं motion graphics वगरा create करना चाहते हैं तो fusion को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि इसके बिगेर आप advanced level की video editing नहीं कर सकते हैं आप अच्छे से color correction नहीं कर सकते हैं आप जो है motion graphics वगरा जो है वो create नहीं कर सकते हैं तो मैं हूँ अभी fusion work space के अंदर तो हम लोग उने edits को देख लिया था हम लोग उने cuts को देख लिया था हम लोग मीडिया को भी वह देख लिया था तो फिर हम लोग अब यहां से आगे basically बढ़ते हैं तो सबसे पहले चीज़ सब लोग आ जाते है अब यहां पे जिसके उपर भी आपको कोई काम करना है जैसे for example यह हमारे पास यह footage है यह हमारे पास जिस्ट एक वीडियो है और मुझे अब क्या करना है इसमें कुछ blood effect डालना है इसमें हमें जो है कुछ color correction वगरा करना है कुछ masking वगरा करना है यह सारे task मुझे एक साथ इ अब इसके लिए जाएंगे fusion में तो सबसे पहली चाहिज आप जो है यहां पर अपने footage को timeline में लाकर करके पूरी दरीके से edit कर लिए जो भी आपको करना है उसके बाद हम क्या करेंगे उसको select करेंगे और next हम लोग जाएंगे fusion में तो fusion में automatically हमारे पास दो notes जो है वो create हो जा वो same footage आपका यहां पर fusion के अंदर जो है वो आ जाएगा अगर आप यहां पर multiple footage लेते हैं for example आपके पास multiple footage है आपने editing की है for example यह भी footage है आपने कुछ editing की अब इन सब के उपर आपको कुछ करना है है तो हम क्या करेंगे for example यहां से मैं इसका size छोड़ा कर देता हूं okay तो यह मैरे कर दिया अब इन सभी के उपर आपको fusion का use करना है इन सभी के उपर आपको manipulation करना है कुछ tracking masking कुछ blood effect या फिर कुछ भी ऐसा करना है तो हम क्या करेंगे इस case में इन सभी को select करेंगे final edit करने के बाद और उसके बाद हम यहां पर right click करेंगे और यह हमारे पास new fusion clip इसके उपर जैसे हम click करेंगे यह हमारा single clip में जो है वो convert हो जाएगा और next हम लोग जाएंगे यहां पे fusion में तो fusion में हमारे पास देख लिए एक अलग तरह का interface है और यहां पे हमारे पास यह output है तो यह हो गया basically हमारा fusion का यह फिलहाल अभी इसको complicated नहीं बनाते हैं मैं यहा करता हूँ और यहां पर मैं fusion में आ जाता हूँ अब थोड़ा सा fusion work space को समझते हैं तो बहुत ही simple सी चीज है यहां पर हमारे पास media pool है nightly हम यहां से भी fusion में कोई भी चीज ले सकते हैं तो media pool को on off करना हो आप यहां से on off कर सकते हैं हमारे पास effects library है सारे effects हम लोग use कर सकते हैं दो के आदर नोड़िकस यहां पर हमारे पास clips है जो भी हमारे टाइम लाइन में clips हूँए वो सारी यहां पर one by one कर के जो है वो आजाएंगे तो जिसे भी हमें select करना हो वो हम हम यहां से select कर सकते हैं उसके पास सबसे implac gült हूट है जो कि permanent on हैगा यह क्या है यहां पर हमारे पास यह दो नोट्स हैं, मीडिया इन और मीडिया आउट और यह एक दूसरे से connected है, basically यह मीडिया इन है और यह connected है output से और हमारे पास यह result जो है, वो basically आ रहा है, यह थोड़ा जो confusing लग रहा होगा सुनने में, लेकिन अभी थोड़ी तेरे में समझ में आ जाएगा, तो यह सबसे important option है, जो कि permanently मुझे लगता है कि highlighted रहेगा, next ही हमारे पास spline है, keyframe है, metadata है, और inspector है, मतलब जो भी properties होंगी, चाहे कोई भी effects हम यह आपे apply करेंगे, उन सारे चीज़ों की properties हमारे inspector में होंगी, तो यह सबसे important panel है, यहाँ पर, next ही हमारे पास जो है, कुछ tools है और यह हमारे पास basically दो monitor, यह monitor है और यह monitor है, normally edit में हमारे पास क्या होता है, source monitor होता है, और timeline monitor होता है, source monitor और यह हमारे program monitor, timeline monitor जो भी आपको कहाना है, वो आप कह सकते हैं, तो इसमें हम लोग अपने source footage को देखते हैं, और यहाँ पर हम लोग timeline की footage को देखें, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर simple हमारे पास दो monitor है, जिसमें हम लोग जो है, अपने according जैसा भी output हमें देखना हो, वो हम देख सकते हैं, जो कि आगे अभी हम लोग देखेंगे, यहाँ पर आप single view करना चाहते हैं, तो यह हमारे पास single view के भी options हैं, और यह सारी properties है, यहाँ पर हमारे पास एक option है, टॉप में shrink करने का तो अगर यह जो panel है, इसको आप shrink करना चाहते हैं और यह जो notes है, इसको expand करना चाहते हैं, पूरा full यहाँ तक, तो वो चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं, तो normally मैं आपको suggest करेंगा, कि आप ऐसे use करें, इस तरह का जादा clear view मुझे लगता है, तो यहाँ पर आपकी सारी properties होंगे, और यह पूरा full space है, आपके पास notes का, तो काफी अच्छे से यहाँ पर आप work कर पाएंगे, अब थोड़ा सा यहाँ पर हम लोग notes को समझते हैं, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर two screen view में आ जाता हूं, यह भी blank है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, अब सबसे यहाँ पर क्या होता है, कि हम लोग layers use करते हैं, एक layer है हमारा for example, कोई footage है, उसके उपर एक layer हम लोग डालते है, current correction का, एक brightness के लिए डालते हैं, एक हम लोग masking का layer डालते हैं, और फिर इस तरीके से हमारा जो output होता है, वो निकल के आता है, तो यहाँ पर क्या है, media in, मतलब basically हमारी media इस हो करके जाएगे, और यह ऐसे हो करके, यहाँ पर हमारा final result जो है, यह जो media out है, यह final result है, और यह हमारा सबसे पहला basically initial footage जो है, वो है, अब इस बीच में हम लोग क्या कर सकते हैं, जो भी effects हमें apply करना हो, वो हम nodes की help से apply कर सकते हैं, चाहिए effects apply करना हो, या कुछ और manipulation करना हो, हमें masking बगर करने हो, वो सारी चीज़े हम लोग यहाँ पर करेंगे, और यह है basically connection line, हमें इस line के जरी जो है, वो connect कर रहा है, क्यों, क्योंकि यह दोनों connected नहीं है, media in separately है, media out separately है, media out से कुछ भी connected नहीं है, इस लिए यहाँ पर कोई भी result नहीं show कर रहा है, और यहाँ पर अगर हम लोग back भी आते हैं, तो यहाँ पर भी देख लिजए, यहाँ पर यह और इसको हम लोग link कर देंगे इससे, yellow arrow जो है, simple, अगर यहाँ पर लाके हम छोड़ेंगे तो यह automatically correct हो जाएगा, और यह अब क्या हो गया, media in और यह out, basically यहाँ पर हम media डालेंगे और यहाँ से हमारा output निकलेगा, अब बीच में हमें जो भी करना हो वो चीज हम करेंगे यहाँ पर, अगर यहाँ पर timeline में हम आते हैं, यहाँ पर आप footage को देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास output आ रहा है, तो यहीं है basically fusion का concept, उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखें कुछ चीज़ें, तो यह जो चीज़ें हैं, यह हमेशा out होता है, इसके उपर जैसे आप mouse ले जाएंगे तो आपको देख जाएगा, यह है output, है ना, media in, output, तो यहाँ से हम लोग output को निकालेंगे और इसके input से connect कर देंगे, यह देख लिए यह low है, यह input, तो इसके output को हम इसके input से connect कर देंगे, तो यह हमारा basically output देगा, अब यहाँ पर यह जो है, यह blue color का है, यह basically हमारे पास, यह mask है, जो कि अभी आगे हम लोग थोड़ा देख करें, यहाँ पर एक और चीज़ है, अगर यहाँ पर आप इसके उपर click करते हैं, तो देख लिए यह दो dots है, एक जो है, अभी white है, और यह black है, basically इसका मतलब है, यह active है, और यह अभी inactive है, तो इसका मतलब क्या है, यह है 1 और यह है 2, यहाँ पर देख रहे है, यह एक preview है और यह एक preview है, तो यह है 1 preview, मतलब preview number 1, basically, या फिर आप कहलें कि monitor, monitor 1 और यह है monitor 2, तो अभी यह कौन सा highlight है, monitor 2, अगर हमें monitor 1 करना हो, मतलब इस चीज़ को, इसके output को, अगर हमें monitor 1 में देखना हो, तो हम क्या करेंगे, इसके उपर click कर देंगे, तो देख लिए, अभी क्य इसके लिए दोनों में show कर रहा है, क्यों कि दोनों highlighted है, हम यहां से इसको off भी कर सकते है, तो अब क्या है, यह जो output है हमारा, यह जो notes है, basically, यह हमारा एक तरीके से जो है monitor में, एक number के monitor में, जो हो show कर रहा है, वैसे ही, मुझे for example, इसको दो number के monitor में show करना हो, और हमारे जो input है, उसको मुझे एक number के monitor में show करना हूँ, तो हम यहां भी क्या करेंगे, one के उपर tap कर देंगे, आप simple इसको select करके, है न, और one और two अगर आप press करेंगे, तो automatically आपका यह काम करेगा, तो जैसे मैंने इसको क्या किया, यहां से बैने disable कर दिया, अब मुझे इसको जो है, one मे नहीं चलेगा, लेकिन जैसे इसके उपर हम work start करेंगे, हमें पता चल जाएगा कि exactly क्या हो रहा है, वैसे यहां पर हमारे पास play and watch वगरा की जो है, वो option है, तो अब चलिए, इसके उपर हम लोग walk start करते है, तो बहुत ही एक simple सा walk करते है, हम लोग color correction का, तो सबसे पहले तो म अगर आप right click करते हैं यहां पर तो आपके पास यह है add tools, इन सारे options को आप as a node या फिर as a input, as a output जो है, वो use कर सकते हैं, यहां पर काफी कुछ है जिसका आप use कर सकते हैं, कुछ को हम लोग explore भी करेंगे, basically आपको समझ में आ जाएगा, तो आप खुद से भी जो है, इन सारे जरी हम लोग colors वगरा change कर सकते हैं, फिर यहां पर हमारे पास fast noise है, noise वगरा आपको मिल जाएंगे, text आपको add करना हो, तो यह nodes हम add करेंगे, यहां पर अकर कुछ आपको paint करना हो, तो यह करेंगे, यहां पर यह सारे हमारे पास color corrections के लिए हैं, फिर यह हमारे पास कुछ और option है, जो कि आगे हम लोग देखेंगे अभी, यहां पर हमारे पास masking वगरा के जो है, वो options है, और भी कुछ अलग options है, तो सबसे पहली चीज़ मैं यहां पर क्या करता हूँ, एक nodes add करता हूँ, color correction के लिए, तो यह हमारे पास यह वाला जो node है, basically, यह color है, तो इसको हम लोग क् add करके और ला करके यहां पर छोड़ देंगे, अब देख लिजे, यह हमारे पास color correction का एक node जो है, वो add हो गया, और यहां पर inspector panel में हमारे पास जो है, वो काफी सारे option जो है, वो आ गए color correction के, लेकिन अभी हमारे footage के उपर कोई भी effect नहीं आया, क्यों, क्योंकि देख लिजे media in हमने किया हुआ है, एक number monitor में, यह दिख रहा है हमारा, और media out हमारा, इसमें दिख रहा है, कोई difference नहीं यह दोनों पे, बिल्कुल same है, क्यों, क्योंकि हमने अभी इसको connect नहीं किया है, तो हमें सबसे पहले क्या करना है, इसे connect करना है, तभी हम output देख पाएंगे, यहां यहां पर भी हमारे पास दो option है, किस monitor में आपको इसको देखना है, तो कहीं पर भी किसी भी effect को, किसी भी चीज़ को अगर आपको separately देखना होगी, यहां पर exactly हमारा क्या effect हो रहा है, तो वो चीज़ आप देख सकते हैं, तो अब यहां पर हमें connect करना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको disconnect करेंगे यहां से, तो last में आ जाईए आप, last वाले position में, और यहां पर यह जब यह blue line आ जाता है, इसके उपर आप click कर देजे, और यह disconnect हो गया, अभी भी हमारा media one का input show कर रहा है, अगर हम media के output में अगर आप यहां पर देखें, तो यहां पर output में कु का basically, हमने यह decide किया, कि यह जो हमारी media file है, इस पे हम color correction का processing करेंगे, और फिर वो आगे जो है, ऐसे input forward करेगा, है न, media out को देगा, है न, यह क्या है, यह इसका output है, और यह इसका input है, तो हम लोग सबसे पहले, इसके output को connect करेंगी, किस से, color correction के input से, तो यह हमारे पास input, यह connect हो गया, अभी भी हमारे पास कोई result नहीं, हाँ, अगर हम यहाँ पे, दो number के monitor में इसको देखना चाहें, तो हम देख सकते हैं, देख लेजे, जैसे मैं यहाँ पे two press करूँगा, मैंने इसको select क्या हुआ है, तो हमारे पास input, basically, यहाँ पे हमारे पास result शो कर रहा है, लेकिन यह हमारा अभी कोई result नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अभी हमने कुछ भी नहीं किया है, तो अब हम क्या करेंगे, इसके output को हम इससे connect कर देंगे, तो basically हमने यहाँ पे एक instruction दे दिया, कि okay, so मैं यहाँ पे इसका preview on कर देता हूँ, okay, so यहाँ पे हमने एक media डाला, उस पे मैंन मिर्च मसाला यहाँ पे लगाया, और उसको हमने यहाँ पे भेज दिया, क्योंकि अब show करो final हमारा, अभी यहाँ पे यह जो color correction वाला node है, इसके उपर जो भी हम color correction करेंगे, वो हमारे output के उपर effect करेगा, तो हमने input लिया, यहाँ से input लिया, हमने उस पे color correction apply किया, और उसको म हमारा show करेगा, अब यहाँ पे देख लिए हमें color correction करना है, तो for example, मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे simple सी चीजे, मैं यहाँ पे saturation बढ़ाता हूँ थोड़ा, मैंने saturation बढ़ाया, और मैं यहाँ पे lift को थोड़ा सा कम करता हूँ, okay, and brightness मैं थोड़ा सा बढ़ाता हूँ, gain को भी मैं थोड़ा सा कम करता हूँ, okay, तो यह हमने जो है, यहाँ पे देख लिए, यह कर दिया, अब यह हमारा final output है, input हमारा यह था, input हमने यह दिया, और हमने बीच में color correction का एक node use किया, एक processing use किया, और हमने output क्या दिया, हमारा जो output आ गया, वो यह आ गया, अब यहाँ पे अग selecting हमें करनी हो, हम simple यहाँ पे आएंगे, color correction में, मतलब यहाँ पे इसको select करेंगे, और यह हमारे पास सारे options हैं, और यहाँ से हम लोग जो है, इसको basically manipulate जो है, वो कर पाएंगे, तो यहाँ पे काफी सारे option ही, यह depend करता है कि कौन सा option जो है, वो आप चूस करते हैं, और फिर क और अब यहाँ पे आप इसको पूरी तरीके से कहीं पे भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप अपने हिसाब से अरेंज कर सकते हैं, अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एक blur effect डालता हूँ, for example, मुझे इस butterfly को blur करना है, तो वो चीज मैं कैसे करूँग मैंने इसको drag किया और इसको मैंने यहाँ पे लाकर के छोड़ दिया, लेकिन अभी यह work नहीं करेगा, क्यों नहीं work करेगा, क्योंकि यहाँ पे अभी यह connected नहीं है, तो अब यह blood effect है, simple हमें क्या करना है, यहाँ पे इसे connect करना है, तो हम किस तरीके से इसको connect करेंगे, तो स सबसे पहले चीज़, मैं यहाँ पे simple एक series में लेके चलना चाहता हूं, तो मेरा होगा, सबसे पहला process होगा, कि मैंने एक media लिया, उसके उपर मैंने color correction अपलाई किया, और उसके उपर मैं क्या करना चाहता हूं, मैं उसके उपर blurred effect जो है, वो मैं apply करना चाहता हूं, तो simple मैं इसलिए यहाँ पे कुछ blood amount जो है, वो नहीं शो कर रहा है, मैं यहाँ पे यह अगर दो हूं, इसका blurness में बढ़ा देता हूं, तो अब मेरे पास क्या result आया, simple मैं series में लेके चलना हूं, हम यहाँ पे panel में भी ले सकते हैं, बहुत सारी चीज़ और बहुत ही advanced चीज़ आई यह एक तरीके से, है ना, अभी हम बहुत ही simple में लेके चलना है, तो हमने क्या किया यहाँ पे, हमने एक media file लिया, उसके उपर color correction हमने apply किया, उसके बाद हमने उसके उपर blood apply किया, और यह हमारा output आगया, बिसिकली blood apply कर दिया, हमारा output हो गया, तो simple से चीज़ आप इसको apply कर सकते हैं, तो simple, अगर आप इसको select करके रखेंगे, और यह हमारे पास option है, अगर आप इसके उपर, किसी के उपर भी click करेंगे, तो और हमारे के लिए mask इसकी साथ, वो connect हो जाएगा, इसको मैंने select करके रखा हुआ है, और for example, मैं यहाँ पे circle mask लेना चाहता हूँ, यह हम control है हमारे पास, तो यह हमने क्या कर दिया, mask apply कर दिया, blood के उपर हमने mask apply कर दिया, blood को basically हमने mask कर दिया, तो यह जो है, यह इसके लिए काम कर रहा है, इस blood के लिए काम कर रहा है, तो हमने यहाँ से लेया, input और यह color correction हमने किया, उसके उपर blood effect apply कर दिया, blood के उपर हमने mask लग दिखान है हम इसको invert भी कर सकते हैं जैसे अभी क्या है यह स्लेक्टिर है है ना यह सारे option शो कर रहा है हम चाहे तो इसको ठीक उल्टा भी कर सकते हैं यहां पर invert अब क्या है यह सिर्फ इतनी रूर में और यहां पर हम soft age कर सकते हैं तो किसी चीज़ के उपर आपको फोकस करना हो देख लिए तो यह हमारा इसके ओपर यहां पर फोकस हो गया और यहां से हम लोग इसको प्लेगर के भी देख सकते हैं तो यह बिल्कुल सा concept है हमारा fusion का और nodes का देख लिए हमारे पास यह result है तो इस तरीके से हम लोग जो है वो fusion का यूज़ करते हैं अब चलिए इसको थोड़ा सा और practically हम लोग देखते हैं यहां पर मेरे पास यह footage है मैं इसको क्यों करता है मैं इसको ले आता हूं टाइंब्लाइन में घ्रिटाइम्लाइन तो ओसके बाद दे और फ्यूजन में आ जाते हैं अब यह देख लिए बिल्कुल फ्रेश सिर्फ औसर्फ इस वीडिया इस हमारे तो सबसे पहली चीज़ मैं यहां पर क्या करूंगा तो सबसे पहली चीज़ क्या करूंगा तो मैं यहां पर right click करूँगा और ads में जाओंगा और यहां पर हमारे पास काफी सारे tools हैं इसके अंदर हमारे पास यह है mat और mat के अंदर इस तरह के walk के लिए मतलब जिसने green screen आपको remove करना हो तो उसके walk के लिए काफी सारे tools है तो मैं यहां पर for example यूज करूँगा delta gear जो कि आप यूज कर सकते हैं अपने green background को remove करने के लिए मैंने इसके उपर separate section नहीं बनाया है मैंने सोचा था कि मैं इसको notes के अंदर ही fusion के अंदर ही cover कर लूँगा तो delta gear है अगर आप इतना अंदर नहीं आना चाहते हैं और आपको exactly पता है कि कौन सा tool आपको use करना है तो आप simple shift और space key press कीजिए और यह आपके पास select tool आ जाएगा और यहां पर आप exactly search कर सकते हैं for example यह हमारे पास delta gear है ना तो मैंने इसको drag करके और यहां से लेते हैं for example यहां से अगर हम लोग लेते हैं तो यह हमारे पास delta key जो है वो आ गया अब हमें क्या करना है simple सा पहले जो हमने किया था यहां से सबसे पहले इसको disconnect करेंगे इसके output को इसके input से connect करेंगे बिसिकली हम एक media file लेंगे और उसमें delta key का जो process है processing है वो हम apply करेंगे और हम यहां से output दे देंगे लेकिंगे यहां पर अभी कुछ भी नहीं हुआ क्योंकि हमने यहां पर अभी कुछ भी नहीं किया है यह हो गया हमारे पास सिंपल सा output है डेल्टा कियर मैं यहां से लूँगा background color picker ओके तो यह पिक विप है और अब अगर यहां पर आते हैं सिंपल सा अब यहां पर अगर हम लोग आते हैं edit में यहां पर देख लिए background हमारा remove हो चुका है और इसके पीछे अगर हम कोई भी background लगाते हैं तो वो जो है वो perfectly कहीं न कहीं visible होगा तो for example मैं जैसे यह लगा देता हूं okay so मैं इसको क्या करता हूं इसको जस्ट मैं थोड़ा पर डाल देता हूं okay so अब यह background जो है हमारा यहां भी पीछे perfectly जो है वो visible हो गया तो हमें background को नीचे वाले layer पर रखना है और जो हमारा main वीडियो है उसको हमें ऊपर रखना है ताकि हमारा background visible हो सकते हैं यहां पर और बहुत कुछ करने की जरूत है हम लोग क्रोफ अगरा जो है वो कर सकते हैं त इसलिए यहां पर मास्क में हम लोग आते हैं तो for example add और एक कलर यहां पर हम लोग आड कर देते हैं for example okay source or soft color and for example black मैं यहां पर आड कर देता हूं अगे फिलाल इसको इग्नोर कीजिए क्योंकि यह सिस्टम के ओपर थोड़ा सा डिपेंड करता है यहां पर अप्डेट होने का तो फिलाल मैं इसको इग्नोर कर देता हूं और यह आचली यहां पर यहां पर आपको करना हो वह आप कर सकते यहां पर अपर पूरी तरीके से इसको पर वियू है हमारे पास यहां पर स्थेतेश वियू और फाइनल है कि यह बहुत ही जाधा इंपोर्टन को रिमूफ करना चाहते हैं तो matte view में आपका बिल्कुल ये matte view शो करेगा तो जो black area है मतलब वो fully transparent है जो white area है वो आपका fully visible area है और जिसमें हलका-hलका grey है वो मतलब transparent area है तो आपको क्या करना है जो आपका visible रहेगा उसको fully white करना है और जो आपका transparent रहेगा मतलब जहाँ पे कुछ भी रही शो करना है उसको आपको fully black करना है जैसे ये सारी चीज़ें इसको आपको remove करना है वैसे ही हमारे पास दूसरा जो view है जो कि important है वो है status view अब यह क्या है जहाँ पे भी grey शो करना है उसका मतलब है कि वहाँ पे transparency है जहाँ पे भी white शो करना है उसका मतलब है कि यहाँ पे कोई भी transparency नहीं है मतलब fully visible है और जो black है मतलब वो fully transparent है तो यहाँ पे हमें क्या करना है यह जो grey area है इसे हमें remove करना है हमें पूरी तरह से black and white रखना है हर case में, mat की case में भी हमें black and white रखना है और status के case में भी हमें black and white रखना है यहाँ पर task हमा रही है कि हमें grey part को पूरी move करना है तो best यह होगा कि आप जो है normally grey, sorry status में ही रहें और उसके बाद जो आपके पास यह सारे options हैं आपका task की है कि आपको maximum grey रिमूव करना है बहुत ही carefully आपको यह सारी चीज़े करनी है आपको कुछ प्यासा नहीं करना है बीच बीच में आप जो है अपना final result जरूर देख लें final result जितना clear होगा उतना ज्यादा जो है वो अच्छा होगा यहाँ पर एक और चीज़ हम यहाँ पर पता है क्या अगर सकते हैं और वो यह है कि हम यहाँ पर actually background जो है वो हम add कर सकते हैं यहीं पर same इसी जगह पर तो देख लीजे वो हम कैसे करेंगे और उसी के साथ साथ हम लोग एक और टूल जो है यहाँ पर merge जो की बहुत ही ज़ादा important है उसके बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ यहाँ से मैं इसको disconnect कर देता हूँ और यह हमारे पास clear जिस पर basically green background को remove करने का जो है वो process है अब यहाँ पर एक option है हमारे पास merge करने का अगर आप multiple process को एक साथ merge करना चाहते हैं या फिर parallel में use करना चाहते हैं तो आप उसके लिए merge option का जो है वो use करेंगे तो चलिए मैं merge को यहाँ पर drag कर के लिए आता हूँ अब यह हमारे पास merge है इसमें भी एक output है यहाँ पर हमारे पास mask है और इसमें दो option है यह है हमारे पास background और यह हमारे पास foreground तो इसे हमें जो हैं basically यहाँ पर connect करना है तो अब हमें यहाँ पर किस तरीके से connect करना है कि हमारा perfect result आ सकें सबसे पहले मैं यह पर ग्राउंड ले ले दाँ भी background के लिए मैं footage ले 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 दाँ इसको एसे बाक्राउंड मैं यूज करने को तो इसको ड्रैक करके मैं यहां पे लिए आता हूँ यह हमरे फुटेज ले लिए ज्यादा कन्फ्यूज होने की जरूबत नहीं अभी आपको समझ में आ चाहेगा अब मुझे क्या चाहिए exactly मुझे चाहिए कि मुझे basically क्या चाहिए यहां पे मैं एक मेडिया फाइल लूँगा मैं उसके उपर डिल्टा कियर अप्लाई करूँगा जो की बैसिकली बैक्राउंड को रिमूफ कर देगा उसके बाद मैं उसके नीचे बैक्राउंड एड करना जाता हूँ तो बैक्राउंड के लिए मुझे मर्ज लेना पड़ेगा जो दो पैरलल लेयर को जो है वो basically मर्ज करेगा और एक फाइनल आउट्पुट देगा तो अब देख लेजे यहां पे सबसे पहले तो मैं इसको आफ कर देता हूं यहां पे यह है हमारा इन्पुट ओके सो यह इन हम सेरीज में नहीं यूज कर सकने जैसे for example मैं इसको भी मर्ज को हटा देता हूं यह हमारे पास मीडिया फाइल होगे यह मीडिया फाइल है देख लीजे मैं इसको एक नंबर इसमें दिखाता हूं यह हमारे पास यह मीडिया फाइल है तो मुझे क्या करना है यहां पे मैं इसको आफ करता हूं, इसको हमे क्या करना है, इस से connect करना है, अगर मैं इस से connect करता हूं, तो क्या होता है, अगर simple series में हम लेकि चलता है, इसको मैंने इस से connect किया, और इसको मैंने इस से connect किया, और यह देख लेजिए हमारे पास क्या input आता है, कुछ इस थरीके से यह mask हो गया तो ये भी काफी अच्छा सा effect है बड़ ये mask हो गया तो ये सही तरीका नहीं है कि हम किस तरीके से जो है नॉमली यहां पर background को use करते हैं तो इसी जगा पे हमारा merge option होता है कि हम एक तरफ से background लेंगे एक तरफ से foreground लेंगे और उसको फिर हम as a output देंगे तो अब यहां पर यह जो option है यह हमारा क्या यह हमारे background के लिए और यह हमारे foreground के लिए तो हम लोग क्या करेंगे यहां पे सबसे पहले यह जो हमारे पास foreground है इसको हम लोग four ground से connect कर देंगे यह फोग ग्राउंड से connect हो گیا यह अपने आप change हो जाता है मतलब arrange करने के लिए तो यह blue वाला अब यह हमारा background है तो हम यहां से यह जो हमारे पास media file है इसके output को हम यहां से connect कर देंगे और यह automatically arrange हो गया अब यहां पर हम लोग जो है वह output देंगे और हमारे पास यहां पर यह background आ गया I know कि अभी के लिए तोड़ा सा confusing होगा लेकिन आपको tension नहीं लेना है बस आपको मैं यह समझाने की कोशिश कर रहा था कि merge का किस तरीके से use करेंगे और parallel और series में अगर हम लोग notes use करते हैं तो उ लोग mask apply कर सकते हैं तो यह हमारे पास mask के सारे option मैंने इसको select किया और उसके बाद आप select नहीं भी करें फिर भी mask से आप connect कर सकते है vegan select कर के रखते और apply करते तो automatically apply हो जाता है. मैने इसको select gekya और lexут की ओपर मैंने apply अगर आपको Photoshop वगरा आता है तो आपको पता होगा कि किस तरीकिसे हम लोग जो है वो जो है वो जो करते हैं सिंपल यहां पर अभी मैं क्लिक कर रहा हूं और मैं इसको क्या करता हूं गलोज कर देता हूं तब ही हमारा full mask यहां पर अपलाई हो पाएगा और मैं फिर से यहां पर आकर किस जो मैं यहां से invert को off कर देता हूं और अब मेरे पास यहां पर यह फूटेज आगे है लेकिन यहां पर यह ब्लाक शो कर रहा हूं और आइधि एड में यह एड हो जा रहा है सब्स्ट्राक्ट मैं कर देता हूं अब यह हमारे पास जो है पॉफिक्ट एक आउट्पुट आ गया अब जो भी कलर करेक्शन वगरा करना है जो भी यहां पे की ऐसे अफें नोड में और इसको डाल करना है इसके साथ लिए शिफ्ट प्रेस करेंगे और यहां पर आट्मेटी विक आपनाई आपईक कर दीए तो यहां पर इसके उठीन करेंगे और यहां पर नॉट्पानेग्ट हो जाएगा तो आप बीच में मैंने कृटर करेक्शन अ बाग्राउंड के ऊपर भी एफेक्ट करेगा तो मैं यहां से फिलाल इसको हटा देता हूँ और इस बीच में मैं अपलाए करता हूँ shift-press करके हमारे पास जो है वो फाइनल आउटपुट है आप हर स्टेप में देख सकते हैं कि कहां पर क्या रिजल्ट हुआ हमारा जैसे देख लिए यह था हमारे पास पहला यह हमारे पास फॉस्ट इंपुट था जिस पे हम लोग उने मास्किंग अपलाई किया था उसके बाद यह पहले और यह करेक्शन अप्लाई करने के बाद यह हो गया हमारे पास नेक्स हमने क्या किया एक मर्ज टूल लिया और उसमें बाग्डाउंड में मैंने जो है एक इमेज लिया बिसकली एक वीडियो लिया और फोर्ग्राउंड में हमने लिया यह सारे प्रॉसस को और उ जो है यहां पर fusion का जो है वो यूज कर सकते हैं बहुत ही simple है बहुत ज्यादा कुछ यहां पर complicated नहीं है तो I hope कि आप कुछ fusion का concept समझ में आ गया होगा इस चीज को जब आप practically करेंगे तो ही आप कुछ है वो समझ में आएगा मैं यहां पर फिर से एक छोड़ा से एक्जांपल ले लेता हूं और फिर से आपको सारी चीजी रिवाइस करा देता हूं और मैं यहां पर इस टाइम में जो है वो कुछ शोग के लिए ही ले लेते हैं यह footage मैंने लिया और for example अब इन सारे इन सब्सक्राइब करेंगे राइट क्लिक क्या निउ फ्यूजन क्लिप और अब यह एक सिंगल क्लिप में जो है इसके उपर अगर हम double click करते हैं या फिर हम लोग इसको open in timeline करते हैं तो यह देख लिए हम लोग क्या कर सकते हैं इनके separate इसमें हम लोग जा सकते हैं इसके अंदर basically हम लोग जो है वो जा सकते हैं लेकिन जैसे हम लोग timeline में आते हैं तो वहाँ पर यह single clip होगा अगर इसके और चीज़ है जो कि मैंने आपको नहीं बताया वो है compound clip अगर आप multiple clips को मिला करके एक clip में convert करना चाहते हैं मतलब उसके ऊपर कोई आपको क्या कहते हैं fusion वगरा नहीं यूज करना है बस एक clip में आपको convert करना है उसको एक folder में basically डालना है तो उसके लिए हम लोग new compound clip यूज करते हैं final cut pro में इसका काफी जादा यूज होता है अगर आप premiere pro की बात करें तो basically यह हो गया हमारा pre sequence यह पर sequence वहाँ पर ऐसा कुछ होता नहीं लेकिन अगर आपने after effects यूज किया तो after effects में pre composition होता है तो वैसे यहाँ पर हमारे पास new compound clip है तो यहाँ पर compound clip का नाम डाल open in timeline में जा सकते हैं फिर यहां पर open in timeline तो आप छोड़ी छोड़ी चीजों को जो है एक साथ आप एक single clip में convert कर सकते हैं और फिर आप चाहें जब भी आपको ज़रूरत पड़े उसके अंदर जा करके आप जो है वो editing कर सकते हैं है ना तो यह आपके काम को आपके timeline को जो है व open in timeline और इसको मैं select करता हूँ है ना आ जाता हूँ मैं fusion के अज़र आपके सो यह हमारे पास जो है बिसिकली यह है अब simple से चीज़ है यह हमारे पास media input है जो भी बीच में करना हो बनाना हो पकाना हो वो सारी चीज़े हम भी इस बीच में करेंगे और यह हमारा basically output होगा यहां यह जो option था यह हमारा सबसे important था merge का option तो जैसे देख लिचे for example मुझे यहां पर क्या करना हो इसके ऊपर मुझे text शो करना है तो हम वहां पर क्या करेंगे जैसे देख लिचे यहां पर यह पर यह वीजबल नहीं हो रहा है मैं इसको visible कर लेता हूँ for example दो नमबर के screen में और यह जो output है मेरा इसको मैं एक नमबर के screen में यह तौसिफ खालिद यह अभी किसी से connected नहीं है लेकिन अगर मैं इसको simple जो है series में connect कर दूं मतरब series में क्या इसके बाद यह इसके बाद यह तो क्या होगा हमारा output basically क्या होगा वह आप देख लीज़े यह देख लेज़े सिर्फ और सिर्फ तौसिफ इसको basically duck दिया यह इस तरीके से कुछ काम कर रहा है इसके उपर यह इसके उपर यह जो सबसे उपर होता है वही visible होता है तो अब यहां पे हम लोग क्या करेंगे यहां पे basically हम लोग यूज करते हैं यह जो है हमारे पास merge option उसका तो यहां पे मैं इसको disconnect कर देता हूं और यह होगा हमारा जो main यह था जो input है basically यह है यह हमारा होगा तो इसके हम लोग output को connect कर देंगे इससे यहां से हमने connect कर दिया अभी हमारे पास यह है यहां से मैं merge के output को मैं इसके input से connect कर देता हूं और यहां पर मैं कर देता हूं इसको for example यहां पर output शो करेगा तो यह हमारा एक output शो कर रहा है लेकिन यह text अभी हमारा आजाद है किसी के साथ connect नहीं है तो अब हम लोग क्या करेंगे text के output को यहां से हम लोग जो है merge के foreground में जो है वह हम लोग connect कर देंगे तो अब देख लिए तौसीफ खाली यहां पर यहां पर शो करने लगा मैं यहां से color इसका change कर देता हूं कि यह हमारा क्या हो बिसिकली यह जो है blood हो जाए हमारा में जो हमारा media है वह blood हो जाए और इसके उपर तौसीफ खाली लिखा हुआ हमें visible हो जाए तो बहुत ही simple है blood को हम लोग क्या करेंगे directly इसके series में add कर देंगे है ना इसके साथ तो यह क्या करेगा इस footage को लेगा उसको पास करेगा मर्च के साथ connect होगा मर्च के ओपर हमने टेक्स डाल दिया है और फिर यह output आगे पास करेगा तो simple shift मैंने प्रस किया और यह हमने इसको blood कर दिया blood amount मैं बढ़ा देता हूं यहां पर अब यहां पर क्या है इन सारी चीजों को हम लोग जो है वो animate भी कर सकते हैं ज साइज ट्राकिंग एंड रवांस कंट्रोल लेओ ट्रांसफॉर्म यह हमारे पास ट्रांसफॉर्म पता नहीं कुछ इशू आ रहा है यहां पर यह हमारे वॉक नहीं कर रहा है किसी वजह से मैंने आपको कहा कि मैं जो software यहां पर यूस कर रहा हूं वह अभी क्या कहते हैं ब का था सिंप में मैं यहान पर इसको ब्ला कर देता हूँ यहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं एक और फ्रोपर्टे लगा सकते हैं कि क्लिक करता हूं या प stabbed हूं और transformation है ना तो यह हमारे पास transform है तो मैं transform xf add करता हूँ मैं इसको और उसके साथ ही मैं इसको यहाँ से disconnect करता हूँ मैं इसको इससे connect करता हूँ और इसको इसके output को मैं इसके साथ connect कर दे रहा हूँ अब यह हमारे पास transform है तो यह transform किसके उपर है text के उपर है तो हम क्या घर सकते हैं यहां से देख्ज को पूरी तरीका से जो हो control कर सकते हैं आप यहां हम फर्स्ट पॉजिशन पर आ जाते हैं एक animations कर लेते हैं ऑप Excel जैसे की यह कैसे आएगा चाहिए को साइज के ओपर चलो मैं चाहता हूं कि यह फॉर्स्ट पोजिशन पर इसका जो साइज बिल्कुल जीरो हो जीरो और यह आ जाए कि फॉर एक्जएंपल यह आ जाए ओके ओड़ फ्रेम बोड़ि फ्रेम पर इसका जो साइज है वह जाएगे अब यह हमारे पास एक लिuiten होगे है स्पाइनल यहां यहाँ पर यह यहां पर आनिमेशन जाएप इसके लिए आप बिशो कर रहे ट्रांसफॉर्म का जो भी आपको जितना भी इसका duration बढ़ाना हो गटाना हो आप बढ़ा गटा सकते हैं खैर ऐसे यह जो है देखने में थोड़ा complicated लग रहा है और इसके बारे में बात भी नहीं करूंगा क्योंकि यह फिर बहुत सपोर्ट में आप चाट में भी आप हमसे contact कर सकते हैं अगर आपको professionally इस software को पूरी तरीके से सीखना है तो तो खैर यह हमने जो है animation create कर दिया तो यह है basically हमारा fusion यह हमारा notes का concept और अब यहीं जो notes का concept है यह हमारा एक तरीके से जो है आपको उपर नीचे जाना हो जितना भी आपको इस पेश है आप यहाँ पर कर सकते हैं और कोई फर्क नहीं पड़ता है किसी को भी आप ट्रैक करते हैं तो यहाँ पर multiple इसको यह करके आप एक group भी बना सकते हैं जिसे for example आपको इतने ग्रूप बना लेना हो तो आप यहाँ पर इन सबी को select करके और यहाँ पर इसको group बना सकते हैं अब क्या है यह एक single list में आ गया इसके अंदर आपको आना हो तो फिर यह आप इसके अंदर आ सकते हैं और इसको आप जो है वो rename वगरा भी यहाँ पर कर सकते हैं तो यह है हमारा fusion जो कि starting में बहुत ही ज़्यादा confusing लगता है येकिन है एक बहुत ही simple सी चीज़ के वहने कुछ यहाँ पर गरबड़ी किया है खैर तो यह था fusion guys DaVinci Resolve color grading के लिए जाना जाता है तो अगर आपको बहुत ही simple दरीके से advanced level की color grading करनी है color correction करना है तो DaVinci Resolve से बहतर software और कोई नहीं होगा यहाँ भी हमारे पास separate workspace है color का जिसके अंदर मैं फिलहाल अभी हूँ और खुछ सकता है यह आपको थोड़ा से complicated लग रहा होगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं बहुत ही simple है और आपको पता है कि मैं आपके लिए यह जो workspace है इसको मैं simplify कर दूँँगा ताकि आप जो है simple तरीके से इसे use कर सकें मेरे यहाँ पर कुछ preparation भी की है आपको समझाने के लिए basic जो terms है उनको जैसे hue saturation क्या होता है mid tone highlights and shadows वगरा क्या होता है और किस तरीकी से यह सारी चीज़े work करती है और किस तरीकी से यह सारी चीज़े हमारे footage के उपर effect करती है हमारे colors के उपर जो हो effect करती है अग आप चाहें तो कुछ पार्ट को आप skip कर सकते हैं क्योंकि इसमें हम लोग जो है simple hue saturation, mid tone highlights वगरा के उपर बात करेंगे simple दरीके से simple अंदाज में next हम लोग यहाँ पे notes वगरा को भी फिर से explore करेंगे हमारे पास notes का भी option है इसके जरीए हम लोग अपने color grading के walk को काफी आसान बना सकते हैं और उसके साथ ही आप हमारे पास काफी सारे tools हैं जिनके जरीए हम लोग जो है वो color grading कर सकते हैं साथी एक और चीज में आपको बता दूँ कि अगर आपका screen size बड़ा है for example आप 4K screen size यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे और भी कुछ options होंगे है ना जैसे यह तो आपके शो करी रहोगा यहाँ पर यह शो कर रहोगा बीच में हो सकता है तो आपके पास graph शो कर रहोगा इनकी अगर आपका screen बड़ा है तो यहाँ पर इस तरीके का graph जो है आपको यहाँ पर शो कर रहोगा है इस तरीके का तो आपको टेंशन नहीं लेना है simple आपको यहाँ में डाल लीज़े हैं तो यहां पर मेरे पास ही कुछ फुटेज है जिसको वेरे टाइम लाइन में डाल लिया है और अगर आपको जो है मतलब मुल्टिपल फुटेज है उसके उपर आपने एडिटिंग मगेरा की है और इन सभी को एक साथ करना है तो आप उसको जो है जाना है और वो चीज यहां पर आजाएगा अब यहां पर थोड़े से इंटर्फेस को समझ लेते हैं तो यहां पर हमारे पास यह गैलरी तो अभी फिलाल कुछ भी नहीं है इसमें और इसके बाद यहां पर हमारे पास काफी सारे लोग लट्स के बारे में बात करते हैं कराते हैं है ना तो मुझे नहीं लगता कि वो स्थाई है क्यों कि हर फुटिज के लिए लट्स अलग लट्स में क्या होता है बैसिकली करण की इनफॉर्मिशन होती है क्योंकि इसकी वैल्य इतनी होगी तो वो एक्जैक्ली वैसे वर्क नहीं करेगा तो आप अगर यह सोच प्रफिशन है कितना हाइलाइट से कितना शैडव है यह तोटली आपके फुटिच के उपर डिपेंड करता है जरूरी नहीं कि सेम लट्स आपके उपर सेम तरीके से काम करेगा तो खेर यहां पर काफी सारे लट्स है जिने आप अप्लाइ कर सकते हैं और आप देख भी सकते ह मैं इस वीडियो को सेलेक्ट करता हूं यहां पर और यहां पर हमारे पास यह है तो सिंपल आप स्क्रॉब करेंगे तो आपको जहें एफेक्ट्स दिख जाएगा उसके बाद आप चाहें तो इसे डाइकली डबल क्लिक करके आप अप्लाइ कर सकते हैं यह आपके पास यहां कंट्रोल जी कर देता हूं तो काफी सारे लविद्स आपको मिल चाते हैं यह आप जो है यह कर सकते हैं और दूस्री चीज़ यहां पर आपके पास अलग लग कामरा प्रेक्शन के अग्र और ने नहीं है तो आपको आपको मैं पूटेज आपको फुटेज आपको टाल दीजे और उसके बाद यहां से सारी चीज़ों को off कर दीजे तो मैंने इसको off कर दिया पूरी तरीके से यहां पर जो भी option है अब यहां पर हमारे बार पास option है time line तो आपको Time line यहां पर शो करना हो तो आप Task stop कर सकते हैं आपका पर प्लिपको डारेकली यहां सेसे लटों कर करें वो यहां पर करेंगिस के लिए आ जाएगा तो मैं नरमल को अब लुक्त और klips को ब entrance select कर लेता हूं और अगर space कम हो तो मैं इसको भी disable कर देता हूं next यहां पर हमारे पास notes है तो यह है notes इसके बारे में भी जानेंगे next यहां पर हमारे पास open effects है तो काफी सारे effects आपको मिल जाते हैं जिने आप directly जो है वो apply कर सकते हैं जैसे for example आपको blood effect जो है notes जो है वो work करता है तो फिलहाल मैं इसको command-z, control-z कर देता हूं मुझे फिलहाल कोई effect जो है वो नहीं चाहिए ओके यह open effects मैं यहां से इसको reset कर देता हूं reset इसको पर right click करके reset मुझे कोई भी यहां पर effect नहीं चाहिए तो यह है notes का area और यह हमारे पास panel है जहां पर हमारे पास सारे tools हैं तो काफी सारे tools हैं इन में से जो सबसे important है वो मैं आपको बता देता हूं यह हमारे पास colored wheels and उसके बाद जो है हमारे पास यह है curves and next यहां पर हमारे पास a qualifier and अगर आपको masking बगएर करनी हो तो उसके लिए हमारे पास यहां पर option है tracking करनी हो tracking कर सकते हैं blur यह फिर शार्प वगरा करना हो तो उसके लिए हमारे पास option है अगर आपका screen बढ़ा है तो यह जो है आपको क्या करना है यहां पर scope को on कर लेना है scope यह हमारे पास यह scope है और by default हम लोग यूज करेंगे यह हमारे पास color wheel और यहां से आप scope को on कर लिजे और scope के अंदर हमारे पास कफी सारे option है तो इसमें से तीन important option है प्रेड है न यहां पर हम separately color की values देख सकते हैं red कितना है green कितना blue कितना RGB और उसके बाद waveform है waveform हम देख सकते हैं इस चीज़ को समझेंगे कि यहां पर exactly value क्या है और क्यूं है यहां पर हमारे पास vector scope है तो यह आप on कर लिजे और यह हमारे पास color wheel है और इस चीज़ से हम लोग basically यहां पर color correction करेंगे तो यह था simple सा introduction अब सबसे पहले यहां प clips को highlight sorry off कर देता हूं अब यहां पर अगर आप देखें तो यह image है मेरे पास यह है color wheel है यह हमारे पास color wheel है बीच वाला center वाला जो circle है यह color wheel है तो इसको और इन सारी चीज़ों को अगर आप देखेंगे तो यह similar type जो है वो दिख रहा है है ना मतलब red है yellow है उसके पास green है इधर हमारे पास blue है magenta है यहां पर हमारे पास स्यान है है तो यह हमारे पास color wheel है तो एक तरीके से यह हो गया हमारा RGB color wheel मतलब सारी information है अब यहां पर आप देखें तो यहां पर खाना खाना type से बना हुआ है और color जैसे जैसे ऊपर जा रहा है तो वहीं पर हमारा tom हाता है saturation तो अब saturation क्या हुआ वो saturation की value जितनी ज्यादा होगी हमारा जो color है वो उतना ज्यादा एक तरीके से colorful जो है वो दिखेगा जैसे देख लिजे कि हमने यहां पर red को लिया है example के दौर पर यह वाली चीज़ तो यहां पर क्या है basically यह saturation 0 है और य बढ़ा देंगी जैसे देख लिजे मैं आपको दिखाता हूं यहां पर clips में आ जाते हैं और for example यह image है इसमें मुझे color थोड़ा सा कम लग रहा है और यह हमारे पास saturation अभी 50 है मैं इसको बढ़ा देता हूं तो देख लिजे color काफी ज़्यादा बढ़ गया सारे colors बढ़ रह जहां पर जिसे अगर कोई चीज है यहां पर यह center में यह हमारे पास डॉट है अगर रेट की तरफ जाना हो तो हम इधर की तरफ जाएंगे है और जितना आगे जाएंगे उतना जादा एक तरीकी से hard और saturated color जो हमें देखनी को मिलेगा तो saturation मतलब zero saturation मतलब एकदम बिल्कुल flat image होगा black and white image होगा जिसे कि अगर मेरे पास यही है मैं यहां से saturation इसका zero कर देता हूँ आप खुद देख लो क्या होता है saturation मैंने zero कर दिया यह बिल्कुल black and white image हो गया तो black and white image अगर आपको करनी हो simple आपको क्या करना है saturation कहीं पर भी हो किसी भी software में हो saturation आपको zero कर दे रहा है यह हो गया हमारा saturation अगर हम 100% saturation कर देंगे तो देख लिए काफी saturated हो जो कि अच्छा नहीं लग रहा है हर color अपने maximum level पर है एक तरीके से हैं तो यह हो गया हमारा simple saturation अब यहां पर एक और टर्म आता है saturation के साथ ही वह होता है hue hue saturation काफी जगा पे same way में रहता है तो hue क्या होता है basically यह color को change करता है जिससे अगर आप hue को change करोगे तो color change होगा जैसे देख लो अभी मैं क्या अगरता हूँ सबसे पहले saturation देख लिए मैंने इसी image को select करके रखा हूँ है saturation में 0 कर देता हूँ यह image हमारा black and white हो गया saturation में 100% कर देता हूँ बिलकुल यह हमारा colorful हो गया काफी colorful हो और मैं default कर देता हूँ अब यहाँ पर मेरे पास यह है hue hue को अगर मैं change करूँगा तो basically क्या होगा यह change होगा एक दूसरे में यह change हो जाएगा basically यहाँ पर color की value change हो जाएगी देख रहे हैं यहाँ पर आईकॉन देख रहे हैं तो देख लिए जिए क्या हो रहा है अलग-अल पर रहे हैं देख रहे हैं एक color दूसरे color से basically replace हो रहा है तो यह हो गया हमारा हूँ तो simple से चीज़ है मैं फिलाल इसको reset कर देता हूँ के सारी चीज़ों को मैं reset कर देता हूँ सारे images को अगे तो यह हो गया हमारा saturation और यह हो गया hue आप समझ गया है next हमारे पास आता है जो कि बहुत ही जादा कहीं लगए important है highlight, mid tone and shadow तो highlight वह पार्ट होता है जहां पर lights सबसे जादा होती है basically lights का effect जो है वह सबसे जादा होता है तो यहां पर अगर इस image के हिसाब से अगर हम बात करें तो यह वाला जो area है face वाला जो area है यह हमारे यह अरिया काफी ज्यादा highlighted area है तो यह हो गया हमारा highlights अब इस image में सबसे darkest कॉन सा है यह वाला area हमारा, है ना skin के हिसाब से यह वाला है तो यह हो गया हमारा shadow और जो shadow और highlights के भीच का area होता है वह basically होता है mid tone यह अब जैसे देख लिजए यह image है हमारे पास और यहाँ पर हमारे पास basically यह क्या है यह है हमारे पास primaries, wheel है basically lift and gamma and gain यह जो lift है यह basically हमारा हो गया shadow है ना नीचे वाला shadow और यह जो gamma है मतलब यह wheel basically जो भी है यहाँ पर अगर यहाँ पर हम कुछ भी करेंगे तो इसका जो effect है न हमारा mid-tone इस पर जो भी कुछ करेंगे उसका effect जो हमारे mid-tone के उपर बढ़ेगा और यह जो gain है यहाँ पर हम कुछ भी करेंगे तो इसका जो effect है वो highlights के उपर बढ़ेगा अब देख लिए क्या होता है मैं यहां से highlights को बढ़ाता हूं यह हमारे पास highlights को मैं बढ़ा रहा हूं तो क्या हो रहा है किस के उपर जाधा effect पर रहा है देखेए यह नहीं कि सिर्फ और सिफ highlights के उपर ही फट पड़ेगा वो सारे के उपर फट़ पड़ेगा गरा थेहाँ को ध्यानसे देखें तो highlights के उपर है उस लिफ्ट की बात करते हैं यह क्या है यह बिसिकली शैडो के लिए जो है वह काम करता है तो अगर इसको हम लोग कुछ भी करेंगे तो वो शैडो के उपर जो है वो एफेक्ट करेगा तो for example मैं यहाँ पर घटाता हूँ और शैडो मतलब डाकेस्ट एडिया उसको हम लोग शैडो करते हैं वैसे टॉम से भी जो है वो सिंपल तरीके से समझ में आ रहा है अब आ जाते हैं फाइनली हम लोग जो है वह कलर्स के उपर RGB के उपर किस तरीके से हम लोग एनलाइस करेंगे कि किस चीज का मतलब कहां पर ज आसी चीज है जो कि कम हैं तो सबसे पहले इस image में हमें दिख राए कि यहां पर सबसे पहलजी चीज यहां पर yellowobject tone थोड़ा जाध़ आ रहा है मतलब क्या है यहां मोद पर warm यहां पर और बढ़ाने के जरूरत है तो इस तरीके से हमारा जो color है वो एक तरीके से perfect हो जाएगा तो अब यहां पर सबसे पहला task कि काफी ज़्यादा warm दिख रहा है तो इसको हमें cool करना है मतलब अगर आप दू जगा पे photos लेते हो एक लेते हो बहुती गर्मी वाले एलाके में रेग इस tone आएगा मतलब काफी ज़्यादा जो है वो एक तरीके से cool effect आएगा तो यहां पर मुझे लग रहा है क्योंकि हम cool down करेंगे और हमारी जो problem है वो आधी solve हो जाएगी अब यहां पर इस चीज़ को हम यहां पर scope के जरीए किस तरीके से analyze करेंगे तो इसके लिए हम लोग आ करना है इन सारे color की value जो है वो एक तरीके से इसका जो graph है वो similar type करना है मतलब exact नहीं जरूरी नहीं किसी में blue की जरूरत हो तो blue हमारा ज्यादा रहेगा कम रहेगा तो हमें यहां पर इसको match करने की कोशिश करने दूसी चीज़ यहां पर आप देखें तो यह value स्टार्ट हो है वो mid-down है मतलब अगर हम इसको उपर की तरफ ले जाएंगे basically है ना उपर की तरफ तो इसमें जो है highlights बढ़ेंगे और उसको अगर हम नीचे की तरफ ले जाएंगे तो इसका जो shadow है वो बढ़ेगा मतलब image dark होगा और beach वाला फिर उसी तरीके से walk करेगा तो यहां पर हमें क्या करना है किसी भी image में हमें value को 0 से और 1023 जो है यहां पे basically उनके बीच में रखना है हमें ऐसा नहीं करना है कि एकदम नीचे हो एकदम उपर हो या एकदम बीच में हो हमें इनके बीच में उस value को यहां पे जो भी graph है उसको stretch करके रखना है अब यहां पे क्या है इसको थ color balance कर पाएंगे वरना यहाँ पे आप सारी चीजों को tweak करते रहेंगे और आपको कुछ समझ में नहीं आएगा नेक्स सेम उसी तरीके से हमारे पास यहाँ पे waveform है waveform में भी सेम है आप एक साथ जो है सारे colors की value देख सकते हैं और वही चीज है यहाँ पे यह बिल्कुल dark area है एक तरीके से और यह बिल्कुल highlight बिल्कुल एक तरीके से white area है मतलब highlighted area है तो नीचे की दरफ ले जाएंगे तो हमारा perfect dark होगा उबर की दरफ ले जाएंगे perfect light होगा तो अगर किसी भी colors में अगर हमें lights add करने हो जैसे क्या था यहाँ पे अगर आप देखें इस image को highlights का मतलब यह नहीं समझना है कि बिल्कुल pure light white वो नहीं समझना है अगर हमें for example इस color को यहाँ पे यह जो color है इसको हमें और जादा light करना हो तो हम उसको क्या करेंगे बिसकली यहाँ पे value को बिल्कुल zero में भी नहीं रखना है बिल्कुल उपर भी नहीं रखना है बिल्कुल बीच में भी नहीं रखना है पूरी तरीकी से value को stretch करके इन सभी के बीच में जो है वो रखना है उसके बाद यहाँ पे हमारे पास vector scope है है ना blue काफी नीचे जा रहा है है ना इसकी value अगर आप देखें तो 640 से 0 से ले करके 640 तक है हमें इसको क्या करना है 1000 से 0 के बीच में रखना है तो हम क्या करेंगे इसको बढ़ाएंगे अब इसको बढ़ाने के लिए हमारे पास काफी सारे option है एक ही image की same तरह का लोक काफी सारे तरीके से ला सकते है काफी सारे tools है हमारे पास यहाँ पर color wheel है इसके जरीख हम लेकर सकते है यहाँ पर हермरे पास temperature tint and saturation and hue यह सारी चीज़ औरे हैं मतलब एक और छीज़ यहाँ पर यहाँ तो हमारे पास यह कुछ और भी options है, अगर यहाँ पर drop down menu में आएंगे तो यह basically तीन option है, आप यहाँ से भी जा सकते हैं किसी में भी जाना हो, आप यहाँ से जा सकते हैं यहाँ से भी जा सकते हैं वैसे ही अगर curves के अंदर आते हैं, तो curves के अंदर इंदर यहीं कुछ wheels हैं, चार wheels हैं, तो यह है हमारा shadow, यह हमारा यहां पर मैं इसको ले आता हूँ, यह हमारा shadow, जो की darkest part के उपर effect करता है, यह हमारा gamma जो की mid tone के उपर effect करता है, और यह हमारा gain जो की highlights के उपर effect करता है, अब मैं आ जाता हूँ फिर से इस image में और मैं आपको practically करी दिखा देता हूं ये है lift जो की darkest part के उपर effect करता है basically नीचे वाला जो area हो गया ये हो गया हमारा shadow beach वाला area जो हो गया हमारा middle और उपर वाला जो area है वो हो गया हमारा highlights तो अब यहाँ पर आप मत देखिए आप यहाँ पर देखिए और मैं यहाँ पर इसको मैं change करता हूँ तो यह है हमारे पास slider इसके जरीए मैं इसको बढ़ा सकता हूँ गटा सकता हूँ तो मैं इसको क्या कर रहा हूँ मैं इसको बढ़ा रहा हूँ shadow को मैं बढ़ा रहा हूँ अगर आप आप शैडव बढ़ातेह हैं तो ये ऊपर की तरफ जाएगा आग़र आपको कम करना हो ध्यूश्स नीचे की तरफ लाना हो तो यहां से घरकी क कम आरा रहें तो यहां से अगर यहां आप यूश्वyen ध्यूश ग्लेस लेक्त 3 नहीं आ रहा है ऊपर में कोई ज़्यादा एक आपको डेखने को अरगला तो हम्याइब किसी भी इमेज में क्या करेंगे के नर्मली इतना रखेंगे इस तरीके से यहाँ पर के नेरवाई में उसके बाद यहाँ पर हम लुग आते हैं हाईलाइट में इसे हमारा इमेज जो है वो भी थोड़ा सा हाइलाइट हो रहा है तो हमने यहां तक कर दिया फॉर एक्जेंपल है ना इतना मुझे बहुत ज़्यादा उपर नहीं जाना है पिर देख लिए जो क्या होगा है ना यह हमारा हाइलाइट के उपर जो है वो कर सकते हैं अब यहां पर अगर आप देखें तो यह एक स्लाइडर है हमारे पास इसके उपर आपको colors वगरा भी जो है वो दिया गया है तो colors क्या है बिसिकली RGB अगर आपको किसी इंडिवीज्वाल कलर के मितलब hight reality को बढ़ाना घट आना हो तो वह चीज आप यहां से कर से हैं जैसे मुझ सिर्फ और सुर्फ ग्रीन के highlights को बढ़ाना है तो हम हिआ से क्या करेंगे जो green है इसकी value को हम बढ़ाएंगे तो अब यह जो effect हो रहा है यह सिर्फ और सिर्फ green के उपर हो रहा है और यह देख लिजे हमारा color एक तरीके से correct हो चुका है कहीं नहीं मतलब perfectly नहीं बट कहीं नहीं हमारा यह हो चुका है मैं आपको before and after दिखाता हूँ सिंपल यह जो हमारे पास notes है यह जो number one लिखा हुआ है इसके उपर जैसे आप click करेंगे तो यह enable disable हो जाएगा पहले यह था अब हमारा यह हो गया है है ना तो अगर आपको single color के उपर walk करना हो तो आप जो है वो यहां से कर सकते हैं है ना मतलब किसी एक color के अगर आपको highlights को बढ़ाना हो यह shadow को बढ़ाना गटाना हो तो वह चीज़ आप यहां से कर सकते हैं next हमारे पास यहां पर offset क्या करता है basically all colors के उपर एक साथ work करता है है ना सभी के highlights को बढ़ाएगा गटाएगा highlights shadows and जो mid tone है उन सभी को बढ़ाएगा गटाएगा लेख लिए जो मैं यहां से सारी values को reset कर देता हूं हमारी यह normal footage हो गई अभी हां पर मैं इसको offset को बढ़ा रहा हूं तो यह क्या कर रहा है basically सभी को पूरी तरीके से यह बढ़ा किसी एक color को आपको उपर नीचे करणा हूं तो वो चीज़ आप जो है वो यहां से कर सकते हैं यहां पर कुछ auto color करने की option है जैसे कि यहां पर देख लिजे यह हमारे पास lift है तो इसमें हमारे पास black color select करने का option है और gain में जो की highlights है उसमें हमें white color select करने का option है मतलब हम simple white select कर करता हूं और यह आगे हमारे पास for example यह flower है यह white रहेगा मैंने इसके उपर click किया और एक तरीके से हमारा आधा काम क्या आधा से ज्यादा काम जो है वो कहीं न कहीं हो गया और यहां पर भी आप देख सकते हैं यह perfectly हमारा जो है कहीं न कहीं balance हो गया तो यह जो यहां पर हमा लगते रहेगा और आपको कोई अंदाजा नहीं मिलेगा कि exactly आपको करना किया है फिर से मैं इसको reset करता हूं ओके और अब बात करते हैं यहां पर कुछ option जो है temperature यह हमारे पास tint है saturation है contrast है और hue है यह और भी बहुत सारी option है लेकिन उन सारी चीज़ों के उपर मैं बात नहीं करना है इसे है ना तो हम क्या करेंगे इसका temperature कम कर देंगे तो temperature जैसे देख लिए मैं कम कर रहा हूं और यह हमारा image perfectly balance हो रहा है आप यहां पर भी देख सकते हैं कि यह red and green जो है यह कम हो गया blue थोड़ा सा उपड हो गया और यहां पर रिजल्ट में भी देख सकते हैं कि हमा ब्लू बिल्कुल हमारा डाउन हो गया यहां पर ग्रीन थोड़ा सा और रेड काफी ज्यादा आ गया तो आपको पूरी दरीगे से बैलेंस वे में यूज करें तो सबसे पहला काम आप कर सकते हैं अगर आपके इसमें थोड़ा सा ब्लू टून ज्यादा है या फिर येलो ट बढ़ाता है रेड एंड ग्रीन की तरफ जो है वो बिसीकली ले जाएगा बहुत ज्यादा इससे फर्क नहीं पड़ता है तो यह हमारे पास टेंट नेक्स है कॉंट्रास्ट अगर आपको किसी भी चीज की वैल्यू थोड़ी ज्यादा शार्प करनी हो एक तरी किसे हमारे पास आता है saturation मैंने आपको पहले ही बता है कि saturation से आप चाहें तो ब्लाक और वाइट कर सकते हैं तो यहां पर थोड़ा सा saturation हम बढ़ा सकते हैं तो यहां पर हमें हूँ की जरूरत नहीं है वैसे देख लिए यू का क्या effect पड़ेगा जो color है वो बिसीकली दूसरे color में change हो जाता है यह हो गया हूँ simple में command z control z मैं कर देता हूँ और यह saturation मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ तो हमारा कहीं न कहीं जो है यह balance हो गया थोड़ा सा blue जादा आ गया है मैं blue को थोड़ा सा कम करता हूँ कि मैं temperature से control कर रहा हूँ मैं यहां से भी जो है वो control कर सकता हूँ तो यह हो गया basically हमारा basic color correction कहीं न कहीं आप कहा सकते हैं कि इसी से आपका जो है वो आधा काम जो है वो कहीं न कहीं हो जाएगा है ना basic color correction यह हमारा हो गया अब इसी में क्या है आप जो है यहां पे next option में आते है तो color bars है आपके पास यह जो हमारे पास primaries है मतलब basically color wheels है color wheels and bars जो है color bar जो है यह सेम तरीके से काम करते है बस सेम चीज है visual अलग-अलग है मतलब यहाँ पे हमारे पास यह color wheel दिया गया है और यहाँ पे हमारे पास color bar है लेकिन सेम तरीवे से काम करता है अब यहाँ पर किसी भी चीज में आपको for example color को बढ़ाना हो गटाना हो तो वो चीज आप कर सकते हैं जैसे यहाँ पर color की लिए अगर हम देखें अगर हमें for example highlights में थोड़ा सा रेड टोन बढ़ाना हो तो हम बढ़ा सकते हैं यह चीजें ज्यादा इफेक्ट जो है वो highlights के ऊपर ही करेंगी है ना वैसे इनका इफेक्स चाड़ों तरफ दिखेगा लेकिन यहाँ पर देख लिए कि मैं रेट को बढ़ा रहा हूं तो किदर किदर बढ़ रहा है वो highlights की तरफ है ना तो यह है हमारे पास मैं इसको फिलाल reset कर देता हूं तो यह हो गया हमारे पास color correction यहां फिलाल अभी आप जो है इसको skip कीजिए मैं बहुत साथा details में नहीं जाओंगा next अब इसी में आ जाता है हमारे पास यह है option कर्व का कर्व बहुत ही जादा important है कर्व में आप यह समझ लिजे यह हमारे पास कर्व है बिसके लिए यह जो है यह RGB कर्व है है ना सभी link है अगर हम किसी को भी अभी change करते हैं तो वो सभी बढ़ेगा घटेगा अगर हमें separately किस ब्लू के ओपर effect करेगा जैसे कि मैं यहां पर आ जाता हूं और मैं इसको research कर देता हूं पहले जैसा कर लेते हैं और कर्व की जरीए जो है इसको हम लोग color correct करते हैं तो by default यह link होता है यह जो link का icon है इसके उपर जैसे आप click करेंगे लिंक हो जाएगा अलिंक हो जाएगा त highlights है मतलब अगर आपको lights पढ़ानी हूं तो आप उपर की तरफ जाएंगे और अगर आपको lights घटानी हूं तो आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहां पे अगर हम देखें इसको color correct करने की अगर हम लोग कोशिश करें तो simply हम लोग क्या करेंगे blue को पकड़ेंगे सिर्फ औ ब्लू को और उसके highlights को थोड़ा सा बढ़ाएंगे और बीच में जो हमारे पास mid tone है होगया हमारे पास highlights यह होगया हमारे पास highlights यह होगया shadow और यह हमारे पास mid tone है ना एक और विक तरिके से समझ लिए अभी हाँ पर सिंपल हम क्या गर सकते हैं इसको उठाएंगे इसको चान रहे हो और यह हमारे एक तरीके से काम हो गया अगर prove को और Palm आशाथे हों नीचे के तरफ लिए होगे कि हम यहां से भी कर सकते हैं हमारे जो शैड़ है उसके भी ब्लू को हमिकर सकते जोड़सर कर सकते आई वैससे बेमकुफी होगी तो highlights को हम लोग यह कर देंगे Shadows and Mid Tone सभी के उपर जो हो एफेक्ट करेगा उपर की तरफ किया अब देख लिए जो है उपर की तरफ जा रहे है तो Highlights के उपर एफेक्ट कर रहा है नीचे की तरफ जा रहा है तो यह शैडो की तरफ जा रहा है बेसिकली है ना और बीच में हमारा Mid Tone तो पॉफेक्ली जो है इसको थोड़ा सा अके है कि आए है खर शाही नहीं है तो यहाँ पर बैसिकली हमस्माब सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यहां से भी जो है वो यह कर सकते हैं बेस्ट यहोगा कि अगर आप यहां से इस इसको जो है वो आप यह करना चाहते हैं तो सिंपल आप इस तरीके से जो है वो यहां भी करते हैं तो यह है हमारा कस्टम कर्व यहां पर यह कस्टम कर्व है simple link करना हो सभी को आप यहां से लिंक कर सकते हैं next यहां पर अगर आप आते हैं तो यहां पर आपके पास बहुत सारे जो है वो patterns मिल जाते हैं basically versus जो है वो मिल जाते हैं जिसे की hue versus hue है यहां पर क्या है जिसे for example यह मैंने red select किया okay hue से क्या होता है color change होता है तो अगर हमें red को किसी दूसरे color tone में change करना हो तो हम लोग इसका use करेंगे तो यहां पर मैंने क्या किया यहां पर मैं इसको reset करता हूँ कि हम लोग है second option hue versus hue में यहां पर मैं यह हमारा already highlighted यह जो हमारे पास यह है यह qualifier बिसकिर यह permanently on रहता है color grading की case में यहां से मैं इस color को pick कर लेता हूँ और यह देख लिए वो चीज़ यहां पर आ गया तो basically क्या है यह range शो कर रहा है फिर से मैं यहां पर इसको reset करता हूँ और मैं यहां से select करता हूँ green को अब देख लिए यह point है यह exact यह color है अब यहां से आप color range basically decide कर सकते हैं जैसे कि for example कितना green को आपको cover करना है है ना जितना close होगा यह point उतना ज्यादा कम range cover होगा जितना दूर रहेगा उतना ज्यादा यह होगा तो यह हमारा basically points है अब यहां पर अगर हम लोग green को बढ़ाएंगे तो green का जो hue है वो बढ़ेगा hue में क्या होता है hue में basically color change होता है तो वही चीज हमारा जो है वो यहां पर होगा देख लिए hue मैं बढ़ाता हूँ और उसका color green का color अगर आप देखें यहां पर ध्यान से तो वो जो है वो कहीं न कहीं change हो रहा है यहां पर perfectly यह चीज नहीं दिख रहा होगा लेकिन मैं आपको फिर से मैं फिलाल इसको reset करता हूँ मैं यहां पर आजाता हूँ मैं यहां से color choose करता हूँ for example green green color मैंने चूज किया अब यहां पर यह greens भी है उनके उपर भी effect आएगा तो अब क्या होगा जो भी चीज मैं करूँगा सिर्फ और सिर्फ उसी green के ऊपर basically walk करेगा यह area है अब देख लीज़े change हो रहा है सिर्फ और सिर्फ green है ना यह हो गया हमारा hue versus hue मतलब किसी भी एक color को हम select करेंगे और उसके बाद उसको basically हम लोग दूसरे color में convert करनेगे तो कोई ऐसे image है जिसमें आपको changes करने हो जिससे कि मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और मुझे यह color है for example इसको मैंने select किया और इसका जो range है यह है मैं इसको उपर बढ़ाता हूँ यह one click में हमारे lips का color जो है तो यहाँ पर simple बहुत जादा यह नहीं करना है आपको देख लिए हमारे पास यह कुछ effect है तो हमने one click पर basically यहाँ पर मैंने change कर दिया और lips के color को फिलाल मैं इसको reset कर देता हूँ next यहाँ पर हमारे पास option है hue versus saturation अब hue versus saturation क्या है यहाँ पर किसी भी एक color को hue मतलब color आप समझ रिजे color को जिस color को मैं select करूँगा यह उसके saturation को बढ़ाएगा घटाएगा saturation मतलब क्या होता है आपको पता है saturation zero है मतलब बिल्कुल flat image होगा black and white होगा saturation 100% है मतलब बिल्कुल vibrant color होगा तो for example यहाँ पर मैं इस color को for example hue क्या है यह hue versus saturation तो मैंने hue के for example मैंने इस color को मैंने select कर लिया for example यह हमारे पास कौन सा blue color इसको मैंने select कर लिया और यह range आ गया अब मैं यहाँ पर जैसे इसको बढ़ाऊँगा इसका saturation बढ़ेगा और घटाऊंगा इसका saturation घटेगा तो देख लिए जी ब्लैक हो गया है ना तो यह है hue versus saturation मतलब किसी भी एक color के उपर आपको walk करना अब जैसे देख लिए जैसका example मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ मैंने इस color को select किया मैं यहाँ से select करता हूँ देख लेजे यह black हो गया यह हमारा काफी जादा saturated हो गया यह हो गया हमारा hue versus saturation तो फिलाल मैं इसको reset कर देता हूँ next हमारे पास यहाँ पर है hue versus laminance तो यह basically क्या है lights को बढ़ाएगा और घटाएगा मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ यह color मैंने select किया और यहाँ से बढ़ाते हैं इसको और यह घटाते हैं यह हमारा और dark हो रहा है तो इस तरीके से यह हमारा वाप करता है next हमारा हो गया यहाँ पर luminance versus saturation तो जो यहाँ पर area है मतलब highlighted area है जो light color है न basically जहाँ पर lights जितना है उसके ऊपर effect करेगा यह सारी का मतलब समझ रहे हैं hue versus hue hue को हम select करेंगे मतलब किसी एक color को select करेंगे और उसके color को हम change करेंगे hue versus saturation हम को एक color select करेंगे और उसके बाद उसके saturation को हम बढ़ाएंगे घटाएंगे यहाँ पर hue versus luminance किसी एक color को select करेंगे उसके lights को बढ़ाएंगे घटाएंगे किसी एक light range को हम लोग choose करेंगे और उसके बाद उसके saturation को बढ़ाएंगे घटाएंगे जैसे for example मैंने ये select किया light का range जो है वो ये है मैं इसके saturation को बढ़ाता हूं और घटाता हूं देख रहा हूं क्या effect पढ़ रहा है तो यहां पर basically यह तीन जो है यह कहीं ज़्यादा important है उसके बाद यह हमारे लिए बहुत ज़्यादा important नहीं है उसके बाद फिर same है saturation versus saturation किसी भी एक color को मैं यहां पर आखर इसको reset कर देता हूं किसी भी एक इसको हम लोग select करेंगे saturation को और ज़्यादा saturate करेंगे और ज़्यादा saturate सिर्फ और सिर्फ red के उपर ही effect कर रहा है चुकि इन सभी चीज़ों में red का tone है तो इसलिए सारी के उपर जो है वो effect कर रहा है for example मैं यहां से green select करते हूं और यह उसके उपर actually यहां पर lights है saturation and उसके बाद जो है यहां पर हमारे पास saturation versus luminance है किसी भी एक color को saturation level को हम select करेंगे और उसके बाद उसका जो है lights हम बढ़ाएंगे घटाएंगे तो यहां पर जो सबसे important है हमारे पास वो यह है custom उसके बाद जो है hue versus hue and hue versus saturation and luminance hue versus luminance basically यह तीन जो है यह सबसे important है तो इसके जरीए जो है आप काफी कुछ कर सकते हैं आपने examples जो है वो यहां पर देख लिए तो यह हो गया हमारा curve और basic color correction एक तरीके से तो चलिए बहाएं यहां पर जो है इसको मैंने select किया मैं आ गया color में मैं यहां से select करता हूँ और इसके बाद यहां पर मुझे थोड़ा से इसका blue बढ़ाने की जरूरत है और इसके बाद यह काफी जादा ऊपर है तो मुझे इसमें shadow जो है वो कटाने की जरूरत है और अगर आप image में देखेंगे तो हमारा आधा काम एक तरीके से हो चुका है है ना आधा काम हमारा हो चुका है अब यहां से थोड़ा सा blue को हम बढ़ा देंगे तो blue को highlights की तरफ हमें बढ़ाना है तो हम यहां से भी बढ़ा सकते हैं बहुत जादह नहीं करना है वैसे खाफीजादा ब्लू होता जा रहा है तो आपको बहुत जादह नहीं करना है इमेज के ओपर खेशाओ दे रहा है नॉर्मली हमारा यह मेथिड काम गरते हैं तो यह कहीं तरफ हो गया और यह हमारा कहीं न कहीं जो है एक तरीके से high-light की तरफ हो गया रिया हमारा काम हो सकती हम गगिया हूर थे हम यहां पे थोड़ा भढ़ा देंगे उस color correct हो गया काफी simple है अब आज आते हैं थोड़ा सा बात करते हैं notes के बारे में कि यहां पर किस तरीके से हम लोग जो है वो notes का use करते हैं तो मैं फिलाल इसको क्या करता हूँ यहां से मैं reset कर देता हूँ है अब यह हमारे पास notes यह input है और यह output है और बीच में हमारे पास notes है तो notes का concept आपको पता है कि inputs से बीच में जो भी processing करनी होती वो करते हैं और यह हमारा output आ जाता है अब यहां पर यह हमारे पास by default एक notes जो है अब next आता है यहां पर दो तरह का notes आप add कर सकते हैं एक है series और एक है parallel इसके उपर जैसे right click करते हैं तो देख लिजए यहां पर हमारे पास है add notes and serial basically serial मतलब series में और यह है basically आगे अगर आपको add करना हो मतलब यह जो note है इसके आगे add करना हो तो add serial या फिर add serial before इसके पहले अगर add करना हो तो before and parallel वाकि और भी दूसरे option है फिलाल कर यह वो जादा important नहीं है तो अब क्या है यहां पर आप जो है वो जब भी color correction करें जो भी नई चीज़ आप करें उसके उपर आप जो है उसके लिए आप जो है new serial add कर दे है या फिर कहीं पर ज़रूद पढ़े parallel की तो parallel आप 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 कर दें तो simple add serial इसके उपर मैंने click कर दिया अब क्या है information यहां से input है यहांसे जाएगा यहांपर process होगा यहांपर process होगा और यहांसे यहांपर आ जाएगा अब हम लोग क्या गर्जकते हैं इसको मैंने select किया अब यहां पर जो भी स्ट्रेंगर这 मैं होँग और जो भी information होगी वह इस नोड़ वह स्ट्रेंश के उपर होगी तो देख बढ़ा देना है तो आप यहां पे थम्नेल में भी डिफ्रेंस देख सकते हैं कि क्या दिफ्रेंस जो है, वो, यहां पे आ रहा है हमारे पस कि यह आप अगर इसको देखें, for example मैं क्यादा हूँ, इसको मैं डिसेबल क्यrickता हूँ, तो यहां पे जो नमबर है, इसके उपर क्लिक करें और आप इसको डिसेबल कर सकते हैं इनेबल डिसेबल तो इस तरीके से आप जितने चाहें उतने प्रोसेस की जैसे आप फॉर इग्जेंबल कहीं पर आपको जो है वो एक से लिएरेटिंग कर जाएं तो यहां पर इनपरमेशन यहां से पास होगी और एक information यहां से पास होगी और यह basically क्या है हमारा merge वाला जो हमने fusion में देखा था merge यह हमारा merge mixer है basically यह mix करके and then output को भीज देगा अब for example मैं क्यों करता हूँ यहां से मैं आ जाता हूँ qualifier में इसके उपर मैं click करता हूँ और qualifier में आने के बाद मैं for example okay चलो मैं यहीं पर रहता हूँ and मैं select करता हूँ एक color को okay for example यह जो हमारे पास yellow है मैं इसको select करता हूँ और अब मैं क्या करना चाहता हूँ मैं सिर्फ और सिर्फ yellow को जो है actually मैं क्या करता हूँ मैं यहां से 3D mode में आ जाता हूँ 3D है ना इसी के अंदर qualifier के अंदर 3D तो यहां पर हम लोग multiple colors को जो है basically select कर पाएंगे तो यहां से मैं इसके उपर click करता हूँ और यह मैं selection बना रहा हूँ ठीक है यह हमारे पास colors जो है वो add हो रहा है ठीक है यह कुछ color मैंने select कर लिया basically red and yellow के उपर यह ज्यादा effect करेगा और यहां पर हमारे पास minus का भी option है तो कुछ ऐसा select हो जाता है तो उसको हम लोग minus भी कर सकते हैं तो यह मैंने minus कर दिया अब मैं यहां पर क्या करता हूँ sorry मैं यहां पर इसको सबसे पहले show parts जो है इसको मैं off कर देता हूँ अब मैंने जो यहां पर color select किया है मैं उसी के ऊपर जो है वो सिर्फ work कर सकता हूँ जैसे मुझे थोड़ा सा highlights बढ़ाने हो या फिर थोड़ा बह देखेंगे यहां पर अगे sorry मैं यहां से इसको on करता हूँ यहां से मैं बाहर आ जाता हूँ तो अब जो result है आप देखें तो यहां पर क्या हो रहा है मैंने इसको on किया था highlights को मैंने off कर दिया तो अब यहां पर सिर्फ और सिर्फ उसी color के उपर यहां पर green के उपर effect नहीं कर रहा है सिर्फ और सिर्फ रेड के उपर जो है sorry yellow और जो pink है उसके उपर वो हमारा saturation effect कर रहा है या फिर अगर मैं यहां से hue को change करूँ तो देख लिए आप सिर्फ और सिर्फ उसी color के उपर जो है वो effect कर रहा है इसका एक और example मैं आपको दिखाता हूँ मैं यहाँ पर एक दूसरा clip मैं select कर लेता हूँ for example यह clip है मेरे पास और मैं क्या घरता हूँ यह मेरा perfectly color corrected है okay मैं इसमें parallel add करता हूँ okay parallel अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा सिंपल मैं qualifier में आऊंगा 3D और यह हमारे पास टूल for selection के लिए मैं इसके उपर click करता हूँ और मैं इस color को add कर देता हूँ के और इसके बाद यहाँ से मैं highlights को on कर लेता हूँ sorry अब यहाँ पर मुझे selection बनाना है कि exactly जो lips का color है वो सिर्फ selected हो है ना बहुत जादा इधर उदर नहीं जाना है मुझे कहीं न कहीं स्लेक्टेट होगा इसे मुझे माइनस करना है माइनस हैं इसको मैंने माइनस कर दिया तो अब जो area है जिसके उपर हमें walk करना वही हमारा selected है और अब यहाँ पर जो भी कुछ हम करेंगे वो सिर्फ औस इसी area के उपर effect करेगा और यह लिए हमारा selected है यहाँ से मैं आ जाता हूं इसमें और इसके बाद मैं यहाँ से for example इसक अब यह हमारा जो है यह कहीं नहीं change हो गया वैसे ही for example मुझे यहाँ पर क्या करना है for example मैं क्या करता हूं मैं यहां से इसको normal करता हूं यह हमारा selection है मैं इसके saturation को उपर वाले saturation को मैं बिल्कुल zero कर देता हूं इसके saturation को मैं यहां से बढ़ा देता हूं अब यह हमारे पास यह लोग जो है वो आ गया है यहां पर confused होनी की जरुवत नहीं है parallel में क्या होता है parallel में एक information यहां से जाती है और एक information यहां से जाती है दोनों में एक सुकर क्या output में आता है और series में simple आपको पता ही है अगर हम color grading actually बहुत कुछ और इस पे हैं जिससे कि यहां पर हमारे पास mask है हम masking वगएरा कर सकते हैं कई बेकुछ भी selection आपको बनाना हो वो चीज़ आप कर सकते हैं यहां पर आपके पास tracker है आप जो है किसी भी color को या पिर sorry किसी भी shape को जो है वो track कर सकते है और उसके उपर effects वगए अप्लाई कर सकते हैं वैसे ही आपको जो है थोड़ा बहुत sharp करना हो या फिर ब्लॉड वगएरा करना हो वो चीज़ आप कर सकते हैं खुझ से आप जो है वो और बहुत ज़्यादा लबी हो जाएगे हाँ ये चीज़े आपको और ज़्यादा details में मेरे premium paid courses में जो है वो मिल जाएगी तो ये था कि किस तरीके से हम लोग जो है वो अपने footage का color correction जो है वो कर सकते हैं और काफी easy तरीके से यहाँ पर आपको जो है color correction के सारे tools जो है वो म आपने कर लिया है जो भी color correction करना था वो आपने कर लिया है जो भी motion graphics animation वगले करना था वो सारी चीज़े आपने कर लिया फाइनली आपकी वीडियो पूरी तरीके से ready है अभी हाँ पे आपको जो है इससे export करना है तो यह मेरा final timeline है जिससे मैं export करना चाहता हूं और यहाँ प है तो हम लोग क्या करेंगे हम लोग आएंगे यहां पर अंदर इसके ओपर क्लिक करेंगे इस नास्ट option है बमारे पास अब यहाँ अपर export कर सकते हैं अपने सिस्टम में यहाप डिर्क निया आप यूटुब के लिए विन्यो ट्विटर के लिए यह ऋप्लोड गर सकते हैं यहाप घ्र मुझे क्या करना है custom export करना है कि सिस्टम में सेटने सेटम में तो मैं यहाप इसका झाल दूँ for example YouTube course Youtube course और next आपको browse कर लेना है कि कहां पर इसको save करना चाहते हैं तो for example मैं इसको राद़ता हूं कि also मैं इसे राद़ता हूं courses के अंदर save and next यहां पर हमारे पास अलग-अलग option है वीडियो से रिलेटेड, audio से रिलेटेर and file से रिलेटेड आपको बहुत जादा कुछ यहां पर नहीं करना है, simple video में आपको format देख लेना है, format किस format में आप वो save करना चाहते हैं, तो quick time best format है, इसी format में आपको अपनी वीडियो को export करना है, h.264 यही format रहेगा, उसके बाद use hardware acceleration if available, अगर आपके system में ग्राफिक कार्ड है, तो उसका आप use करना चाहते हैं, तो इस option को अपमाग कर देचे, नेक्स यहाप है हमारे पास resolution है, किस resolution में आप इसे export करना चाहते हैं, तो काफी सारे resolution आपको मिल जाएंगे, आप उसके recording जो है वो आप इसे export कर सकते हैं, normally HD हम लोग use करते हैं, लेकिन 4K वगरा के editing आपने की है, तो आप अलग-अलग option जो है वो choose कर सकते हैं, नेक्स quality है, automatic है, आप अपने जरी के से optimize करना चाहते हैं, तो आप कर सकते हैं, वैसे यह basic settings है, इसके उपर आपको जो है, वो जादा कुश्च करने की ज़रोगत नहीं है, simply आप अपने project की setting जो है, वो आप अपने recording कर लें, जैसे आपको कितना spectre share हो गयरा रखना है, वो सारी settings है, तो क्या चाहते हैं, कौन सा format codec यूज करना चाहते हैं, उसके बाद जो है, depth and stereo, आप जो है 32 bit and stereo आप यूज कर सकते हैं, उसके बाद file है, nothing important and finally आपको क्या करना है, add to render queue, इसके पर click कर देना है, और यहाँ पर यह render queue में जो है, वो add हो गया, job 1 और इस तरीके से multiple file को भ इसे render करना है, तो render all के उपर आप click कर देजे, अगर आपके पास multiple timeline है, multiple clips है, जिन्हें आप करना चाहते हैं, render करना चाहते हैं, तो आप सभी को render queue में add कर देजे, और उसके बाद render all के उपर आपको click करना है, और आपका render का process है, वो start हो जाएगा, अब यह totally depend करता है, कि आप आपका project कितना complicated है, उसका length क्या था, उसकी quality क्या थी, उसी हिसाब से यहाँ पर time लगेगा, तो मेरा यह 15 second का था, और यह हमारा जो है, वो finally render हो गया, आप यहाँ पर simple script के उपर right click करके, reveal in finder, या फिर explorer होगा, अगर आप windows यूज़ कर रहे हैं, तो आप explore कर सकते हैं, इसको ready हो जाए तो, okay guys, तो बजबीद है कि आपके लिए ये वीडियो helpful लाओगा, अगर अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप एक बहुत ही अच्छे, बहुत ही amazing student है, और आप हमें comment section में जरूर बताइए, कि आपने इस वीडियो को last तक देखा है, क्योंकि ये चैनल के उपर और भी courses है, अगर आपको और भी knowledge चाहिए, तो आप हमारी दूसरी videos देख सकते हैं, आप अपना feedback जरूर दीजिए, इस वीडियो को like and share जरूर कीजिए, अगर आप हमारे चैनल के उपर नए हैं, तो इस चैनल को subscribe कर लिजिए, मिलते हैं हम लोग next वीडियो म Allah अपीज, जय हिन